Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to social school. इस वीडियो में class 9th geography का एक चैप्टर पढ़ने वाले हैं हम, जो है climate. climate चैप्टर का नाम सुनते से मुझे पता है आप सभी के चेहरों पे मुस्कान आ गई होगी। कारण, कारण यह है कि एक वन शॉट रिवीजन है, तो जो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये जो चैप्टर इस कॉम्पैक्ट, इस पूरे कॉम्प्रिहेंसिव चैप्टर को एक कॉम्पैक्ट पैकेज में बना के इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। क्या है चैप्टर, कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, सारी चीजें मिलके आज इस वन शॉट रिवीजन में climate चैप्टर से हम पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो here we go, शुरुआत करते हैं, शंखनाद करते हैं इस पाठ के लिए। देखो चैप्टर जो है ना climate, climate चैप्टर एक ऐसा चैप्टर है जिसे अगर हम पढ़ने बैठे हैं तो 6 घंटे, 10 घंटे, 12 घंटे भी पढ़ सकते हैं। जी हाँ, बिलीव मी जब मैं कहता हूं, क्योंकि इस चैप्टर में इतना कुछ है बताने को, इतना कुछ है बताने को कि हम 12 घंटे भी इस चैप्टर पे बात कर सकते हैं। लेकिन ठीक है, लेकिन सर एग्जाम देने जाना है कल, तो अब देखो क्या है, एग्जाम के पर्सपेक्टिव से मैं आपको एक रैपिड रिवीजन करवाने वाला हूं। Rapid revision in the sense कि आपको बता दूँगा चैप्टर में देखो क्या-क्या था, क्या-क्या है, आपको किस तरह से पढ़ना है, क्या-क्या सवाल आ सकता है। और ठीक है, प्लस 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 में क्या है कि वो जो इंसाइट चाहिए रहती है ना कि हाँ यहां शायद आप फंस रहे होंगे, यहां आपको डाउट होगा, तो वो सारी चीजें हम क्या करने वाले हैं एक साथ इस वीडियो में समेटने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं चैप्टर को। ठीक है, उससे पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। ठीक है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो जहां पर आपको आगे आने वाले जो भी लेक्चर्स हैं, नोट्स हैं, ये सारी चीजें मिल जाएँगी, तो आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कीजिएगा। ठीक है, इस ऐप पर आपको स्पेशल क्लासेस मिलती है, रियल टाइम इंटरेक्शन होता है जहां पर हम डाउट सॉल्व कर लेते हैं, क्विज होते हैं, क्विज के साथ में आप देखोगे लीडर बोर्ड वगैरह रहता है, स्कॉलरशिप टेस्ट होते हैं। ये सारी चीजें, ये एक्साइटिंग फीचर जो है आप एक्सप्लोर कर सकते हैं using the code D I G R A J. ठीक है, इस कोड के इस्तेमाल से आप इन सारी चीजों को एक्सप्लोर कर सकते हैं। फाइन, अब अगर हम climate चैप्टर की बात करते हैं तो अभी तक क्या कहानी रही है class 9th geography की, रिकॉल कीजिए थोड़ा सा। Class 9th geography की अगर आप बात करोगे तो जैसे आपने चैप्टर 1 में क्या पढ़ा था, basic India size and location को पढ़ा था। तो इंडिया साइज एंड लोकेशन को पढ़ने पे आपने क्या सीखा कि किस तरह से हमारी कंट्री है, उसका लॉन्गिट्यूडनल, लैटिट्यूडनल एक्सटेंट और कुछ इश्यूज, मतलब और कुछ एस्पेक्ट्स भी देखे थे वर्ल्ड से एसोसिएटेड, नेबर्स से एसोसिएटेड। तो इंडिया साइज और लोकेशन में आपने ये सारी चीजें समझी, ठीक है, साइज एंड लोकेशन। फिर क्या पढ़ा आपने, ठीक है, तो मैं उम्मीद कर रहा हूं आपने पढ़ा था टर्म 1 में। अब फिर अगर आप चैप्टर 2 की बात करते हैं तो चैप्टर 2 में आपने फिजिकल फीचर्स ऑफ इंडिया, ठीक है, तो फिजिकल फीचर्स ऑफ इंडिया जो चैप्टर पढ़ा, ठीक है, तो इस फिजिकल फीचर्स वाले चैप्टर में आपने क्या देखा कि किस तरह से अलग-अलग फिजिकल फीचर्स जो है हमारी कंट्री में, physical features of specifically India पढ़ा, तो आपने इंडिया कैसे बना है।
वो सारा सब कुछ आपने इस चैप्टर में पढ़ लिया था। ड्रेनेज अगर आपने पढ़ा हो, ठीक है, पता नहीं पढ़ा कि नहीं पढ़ा, लेकिन मैप के पर्सपेक्टिव से तो आना ही आना है, मैंने पढ़ाया भी है, अगर आपने, आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप क्या है, ड्रेनेज चैप्टर को जब पढ़ते हैं तो आपको क्या समझ में आता है, ड्रेनेज चैप्टर को पढ़ने पे आपको नदी नालों के बारे में जानकारी मिलती है, नालों तक के बारे में तो नहीं, लेकिन जो मेजर रिवर सिस्टम्स हैं उनके बारे में एक आइडिया मिल जाता है, एक इंसाइट मिल जाती है। अब ये जो चैप्टर उठ के आया ना climate, तो इस चैप्टर का जो क्रक्स है तो वो समझना चाहिए। इस चैप्टर का क्रक्स जो है, इस चैप्टर की एसेंस जो है, जिस चीज को अपन रस कहते हैं ना, रस यह है कि ये जो भी आप देख रहे हैं ना, इंडिया का फिजिकल फीचर, इंडिया का, इंडिया में जैसे, अ, रिवर्स हैं तो रिवर्स में अगर पानी है तो पानी कहां से आ रहा है, क्योंकि क्लाइमेटिक कंडीशन ऐसी कि हमारे यहाँ बारिश हो रही है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ज्योग्राफी में हर चीज इंफ्लुएंस होती है climate से, ठीक। अ, फिजिकल फीचर climate को इन्फ्लुएंस करते हैं, वो भी हम सीखेंगे चैप्टर में। तो सारा सब कुछ इंटरलिंक्ड है, ठीक, सारा सब कुछ क्या हुआ है, उलझा हुआ है। ये जो उलझने हैं इनको आसान करने की कोशिश करेंगे चैप्टर में। तो बेसिकली चैप्टर जो है climate चैप्टर जो है, तो climate आपको जलवायु के बारे में बताएगा। अब climate जो है ना, तो अभी तक हम हाँ climate मतलब वातावरण ऐसे लेके चलते थे, लेकिन अब जब आप चैप्टर पढ़ोगे, डाइव करोगे चैप्टर के अंदर, तो आपको छोटी छोटी माइन्यूट चीजें पता चलेगी। और पहला क्वेश्चन जो बनता है इस चैप्टर से वो यही बनता है कि climate और वेदर, ये दोनों चीजों में क्या डिफरेंस है, whether there is difference between the climate और वेदर और नॉट. फाइन, तो climate और वेदर में क्या डिफरेंस है, यह चीज आप इस वीडियो में सीखोगे, ठीक। तो अब देखो सबसे पहली चीज क्या है कि climate जो होता है ना, climate ब्रॉड कंसेप्ट होता है, वेदर जो होता है वेदर एक नैरो कंसेप्ट होता है। climate ब्रॉड कंसेप्ट कैसे होता है, तो climate में क्या आ गया, sum total of weather conditions and variations over large area for a long period of time, ठीक है। जैसे हम क्या कह रहे हैं यहाँ पे, आप, अ, क्या कर रहे हैं कि हर दिन के वेदर को आप जोड़ दे रहे हैं, या फिर sum total of all weather conditions, जिस तरह का भी मौसम, जैसे बोलते हैं ना मौसम बदलना, तो वो मौसम वेदर हो गया, ठीक है। और जलवायु जो होता है वो होता है climate, जो एक प्रोलॉन्ग्ड पीरियड तक किसी जगह को, किसी जगह की कैरेक्टरिस्टिक होती है वो वेदर कहलाता है। और डे टू डे जो चेंज हो रहा होता है, ठीक है, ओवर द पीरियड मतलब दो महीने में, चार महीने में जो चेंज हो रहा होता है वो होता है वेदर। तो इस तरह से वेदर और climate दो अलग-अलग क्या होते हैं, एस्पेक्ट्स है। तो अगर climate की बात करें तो sum total of weather conditions and variations over a large area for a long period of time, और वो लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम क्या है, weather conditions more than thirty years, तीस सालों से ज्यादा कहीं पर अगर एक तरह का जलवायु रहता तो वो वहां की क्लाइमेटिक सिचुएशन बन जाती, क्लाइमेटिक कंडीशन बन जाती है। एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको, अफ्रीका में घूमने जाओगे तो हम क्या कहते हैं कि अफ्रीका का ट्रॉपिकल टाइप ऑफ climate है, जहां पे क्या है, ड्राई है, ठीक है, ज्यादा रेनफॉल नहीं होता है, तो arid type of dry type of climate है। फ-, समझ में आया? वैसे कोल्ड climate कहाँ की बात करते हैं हम, तो रशिया जाएंगे तो कोल्ड climate बोल रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये आइडेंटिफाइबल है कि रशिया, तो रशिया सुनते से हमें ठंड लगने लगती है,
अफ्रीका, अफ्रीका सुनते ही हमें मन ऐसा करता है कि क्या, कि बहुत ज्यादा गर्मी होगी, वहाँ पे धूप होगी, समझ में आ रहा है? तो ट्रॉपिकल अफ्रीका की बात कर रहे हैं। तो इस तरह से क्या होता है कि climate एक प्रोलॉन्ग्ड पीरियड वाली चीज हो गई और weather day to day phenomena हो गया। तो state of the atmosphere over an area at any point of time, किसी एक पॉइंट ऑफ टाइम पे जिस तरह की वहाँ पे स्थिति बन रही है, जैसे आज बोलते हैं ना आज मौसम बड़ा बेईमान है, कभी ऐसा सुना है? गाना लिखने वाले ने ऐसा क्यों नहीं लिखा कि आज जलवायु बड़ी बेईमान है? क्यों? क्योंकि जलवायु बेईमान नहीं होती है, जलवायु जो है वो स्थापित रहती है, ठीक। Climate is a fixed type of thing, लेकिन वेदर जो है ना वो बेईमान होता है, वो क्या करता रहता है, चेंज होता रहता है। तो वेदर की अगर हम बात करें तो weather is a state of atmosphere over an area at any point of time, day to day phenomenon, ठीक है। डे टू डे जो चीजें बदल रही होती है वो वेदर की कैटेगरी में आ जाता है। अब ये climate और वेदर में डिफरेंस समझ में आया। climate एक ब्रॉड कंसेप्ट है, weather is a day to day phenomena, और we can put it in this way कि वेदर जो है तो sum total of weather makes up the climate, समझ में आ गया, ठीक है, ये चीज रहती है। अब अगर हम एलिमेंट्स की बात करें तो climate में भी और वेदर में भी एलिमेंट वही रहते हैं। आप बोल रहे हैं ना वेदर जो है डे टू डे बदल रहा है, तो मौसम जो है डे टू डे अगर बदल रहा है तो वो कैसे पता लगता है आपको? टेम्परेचर से पता लगता है कि आज गर्मी आज ठंडी है, ठीक है। आप रह रहे हो इंडिया में, इंडिया में मानसून टाइप ऑफ climate है। अभी मानसून टाइप ऑफ climate में भी लेकिन क्या होता है, अलग-अलग वेदर सिचुएशंस होती है, सम टोटल ऑफ वेदर। तो in general monsoon type of climate रहेगा, लेकिन आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ गर्मी भी होती है, सर्दी भी होती है। तो गर्मी में टेम्परेचर बढ़ता भी है, सर्दी में घटता भी है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो रहता है तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी बढ़ता भी है, घटता भी है। समझ में आया? विंड हो गया, ह्यूमिडिटी हो गई, प्रेसिपिटेशन हो गए। So these are the elements, these are the elements which remain same throughout the year, ठीक है, मतलब थ्रू आउट द ईयर और चेंजेस, ठीक है। तो चेंज भी होते हैं, ऐसा नहीं है। अब जैसे आप देखेंगे तो climate के अंदर भी क्या होंगे, यही एलिमेंट्स होंगे, वेदर के अंदर भी यही एलिमेंट्स होंगे। And on the basis of generalised monthly atmospheric condition the year is divided into season such as winter, summer और रेनी सीजन। आगे समझ में? जनरलाइज्ड मंथली एटमॉस्फेरिक कंडीशन जो होती है कि हाँ एटमॉस्फेरिक कंडीशंस कैसी है, तो मान लो हम क्या कहते हैं कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये चार पाँच महीने जो, अक्टूबर तो छोड़ दो फिर भी नवंबर से, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, चार महीने क्या रहता है, एटमॉस्फेरिक कंडीशन कैसी रहती है, ठंडी रहती है, चिल्ड रहती है एकदम। तो हम क्या कह लेते हैं कि हाँ वो विंटर्स हो गया। फिर अब क्या है, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ये चार महीने गर्मी रहेगी, भीषण गर्मी रहेगी, तब
जाते हैं हम लोग, तो हम क्या कहते हैं कि समर्स आ गए, ठीक है। तो क्या हो रहा है, एक बार रिकॉल करो, वेदर climate दोनों चीजें आपने समझी। अब दोनों में ही क्या, जैसे अगर आप देखेंगे तो एलिमेंट्स जो रहते हैं, एलिमेंट्स रिमेन दी सेम। अब वो एलिमेंट्स जो सेम रहते हैं तो उसमें आप क्या देख रहे हैं, टेम्परेचर हो गया, एटमॉस्फेरिक प्रेशर हो गया, विंड हो गया, ह्यूमिडिटी हो गई, प्रेसिपिटेशन, प्रेसिपिटेशन हो गया, प्रेसिपिटेशन मतलब बारिश, ये क्या रहते हैं, ये सेम रहते हैं एलिमेंट।
अब जनरल एटमॉस्फेरिक कंडीशन के हिसाब से देखोगे तो आप क्या कर सकते हो, अलग-अलग महीने बना देते हो और उन महीनों के हिसाब, मतलब एक महीने की जनरल एटमॉस्फेरिक कंडीशन के हिसाब से अलग-अलग सीजन्स बना देते हो। ये कहानी समझ में आई यहां तक, ठीक है। यहां तक अगर कहानी समझ में आई तो अब आते हैं हम इंडिया के ऊपर। अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में क्या देखने को मिलेगा आपको, इंडिया में मानसून टाइप ऑफ climate देखने को मिलेगा। climate समझ रहे हो तो broad concept, sum total of all weather conditions, वो इंडिया में आपको क्या देखने को मिलता है, मानसून टाइप ऑफ climate देखने को मिलता है। एंड मानसून जो है, तो मानसून ये जो शब्द है ना, ये मानसून या फिर मौसम जो हम बोलते हैं, तो मानसून मौसम, देखो मौसम को climate से रिलेट मत करना, ठीक है। यहां पे जैसे अगर आप देखेंगे तो मानसून टाइप ऑफ climate मौसम शब्द से निकल के आता है, अरेबिक वर्ड से, ठीक है। तो यहां पे जैसे अगर आप देखेंगे मानसून का मतलब क्या है, अगर ऐसे समझा जाए कि मीनिंग क्या है मानसून को, आप क्या बोलते हो, मानसून क्यों कह रहे हैं हम, मानसून इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सीजनल रिवर्सल आपको देखने को मिलता है विंड डायरेक्शन में ड्यूरिंग अ ईयर। एक साल के अंदर आपको क्या देखने को मिल रहा है, seasonal reversal in the wind direction. अब मैं आपको एक जनरल एग्जांपल अभी दे रहा हूं, फिर आगे हम और अच्छे से पढ़ेंगे। तो क्या होता है, ईस्टर्लीज वेस्टर्लीज चलती है, ठीक है। तो आप जैसे देखेंगे तो अब क्या हो रहा है, ये विंड्स चल रही है यहाँ पे, ये विंड्स जो हमारी, आप ये प्रेशर सिस्टम आ गया, अभी अच्छे से और पढ़ेंगे हम। ये जो विंड्स चल रही है, तो जैसे अब क्या हो गया यहाँ पे, विंड्स के नामकरण का तरीका पता है आप लोगों को, मैंने सिखाया है डिटेल लेक्चर में, क्या कि पूंछ पकड़ लिया करो, पूंछ किस ब्रैकेट में आ रही है, नॉर्थ में आ रही है, नॉर्थ ईस्ट, तो नॉर्थ ईस्ट विंड चल रही है इधर, ठीक है। इस विंड का नाम क्या हो जाएगा, इसकी पूंछ पकड़ो, किस ब्रैकेट में आ रही है ये, साउथ ईस्ट में आ रही है। तो नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड्स और साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स जो है, तो ये क्या हो रही है, कन्वर्ज हो रही है इस तरह से, ठीक है। अब क्या हो गया, नॉर्मल पैटर्न ये है, नॉर्मल पैटर्न ऐसा है कि नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड चलना चाहिए, लेकिन क्या होता है, ये रिवर्स हो जाती है एक ही साल के अंदर अंदर। मतलब ये कैसे हो गया सर, तो ये पूरा फिनोमेना इंडियन मानसून को जब पढ़ेंगे तभी तो हमें समझ में आएगा कि मानसून टाइप ऑफ climate क्यों है, क्योंकि मानसून टाइप ऑफ climate में क्या कहा जा रहा है कि monsoon refers to the seasonal reversal in the wind direction during a year. तो जो इंडियन climate के ऊपर, मतलब इंडियन लैंडमास के ऊपर विंड चलना चाहिए, नॉर्थ ईस्ट चलना चाहिए, लेकिन वो सीजनली रिवर्स हो जाती है, ठीक है। रिवर्स हो जाती है मतलब क्या है कि वो साउथ वेस्ट विंड्स चलने लगती है, साउथ वेस्ट विंड्स चलने लगती है, ठीक है। तो इस तरह से सीजनल रिवर्सल जो है ना, इसे ही मानसून कहते हैं। और ये सीजनल रिवर्सल होता है इंडिया में, इसीलिए हम क्या कहते हैं, इंडिया, इंडिया को हम क्या कहते हैं, India is having a monsoon type of climate. समझ में आया, ठीक है। मानसून टाइप ऑफ climate क्या है, अब इसमें जैसे कुछ कुछ यहाँ पे वो दिए गए हैं कि मानसून टाइप ऑफ climate मतलब ये बेसिक डिटेल से समझते चलो। एक देखो, मैं आपको जहां जरूरत पड़ेगी वहां इन डिटेल समझाऊंगा, जहां जरूरत पड़ेगी वहां पासिंग रेफरेंस दूंगा। The objective is to prepare yourself from the perspective of exam. Detail में, बहुत डिटेल में छह घंटे का लेक्चर बनाया मैंने, ठीक है, I hope आपने देखा होगा, ठीक है। शॉर्टकट्स जो होते हैं तो शॉर्टकट्स अच्छे होते हैं कब, जब
काम हमें सामने दिख रहा हो कि हाँ फटाफट निपटाना है, फटाफट निपटाना इन द सेंस कि कल एग्जाम है तो अब हमें उसके हिसाब से एक ओवरव्यू चाहिए रहता है, ठीक है। बाकी डिटेल एक्सप्लेनेशन का कोई तोड़ नहीं होता है, ठीक है। This is the point to note. अब अगली चीज जो बता रहा हूं आपको, मानसून टाइप ऑफ climate जो होता है, तो monsoon type of climate is found in south and south east Asia, ठीक है। साउथ और साउथ ईस्ट एशिया क्या है, तो ये वाला जो पूरा पार्ट है ना, ये साउथ एशिया हो गया, ठीक है, और ये साउथ ईस्ट एशिया हो गया। तो इस पार्ट में ही क्या होता है, इस तरह का सीजनल रिवर्सल। विंड क्या है, पलटी कहां खाती है, साउथ और साउथ ईस्ट एरिया में ही खाती है। ऐसा क्या होता है यहाँ पे, तो यहाँ की ज्योग्राफी, यहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशंस रिस्पॉन्सिबल है उस चीज के लिए। जब आप आगे द इंडियन मानसून को पढ़ोगे ना, तब आपको समझ में आएगा कि कितने सारे फैक्टर्स एक साथ काम कर रहे होते हैं इस प्यारी सी प्रकृति में, जब जाके हमें पानी की बौछार मिलती है। जी हाँ, मतलब ऐसे देखो तो नॉर्मल है, पिछड़े पिछड़े पानी गिरा करता है, ठीक है, लेकिन अगर उसको ऑब्जर्व करोगे ना एक ज्योग्राफी के स्टूडेंट की तरह और एक ज्योग्राफी के स्टूडेंट के, अ, मतलब ज्योग्राफी के टीचर की नजरों से, तो आपको समझ में आएगा कि प्रकृति में कितने सारे फैक्टर्स एक साथ मिलके काम कर रहे होते हैं, जब जाके कहीं हमें क्या देखने को मिलता है, पानी की बौछार देखने को मिलती है, ठीक है। तो पढ़ेंगे आगे हम। तो अब जैसे मानसून टाइप ऑफ climate जो है साउथ और साउथ ईस्ट एशिया में देखने को मिलता है। तो despite an overall unity in general pattern there are precipitation variations in climatic conditions, ठीक है। तो एक ओवरऑल आपको क्या देखने को मिलेगा, यूनिफिकेशन देखने को मिलेगा कि इस पूरे के पूरे रीजन में जहां मानसून टाइप ऑफ climate आपको देखने को मिल रहा है साउथ और साउथ ईस्ट एशिया में, इस पूरे के पूरे रीजन में क्या हो रहा है, इस पूरे के पूरे रीजन में जैसे अगर आप देखेंगे तो एक ओवरऑल यूनिटी है, लेकिन उसके बावजूद भी आपको वेरिएशंस देखने को मिलेंगे, ठीक है, विजिबल वेरिएशन देखने को मिलेंगे इन क्लाइमेटिक कंडीशंस। अब क्लाइमेटिक कंडीशंस में वेरिएबल कैसे देखने को मिलते हैं, climate कहीं इंसान थोड़ी ना जो आपको जाते हुए दिख जाएगा कि हाँ इसके अंदर वेरिएशन है। आप ऑब्जर्व कर सकते हैं रेनफॉल के फॉर्म में, ठीक है, आप ऑब्जर्व कर सकते हैं टेम्परेचर के फॉर्म में, ध्यान रखना। तो एलिमेंट्स ऑफ क्लाइमेटिक कंडीशंस क्या क्या हो जाएंगे, एक रेनफॉल होता है, ठीक है, एक टेम्परेचर होता है। तो आप जैसे देखेंगे कि इंडिया में monsoon type of climatic, uh, climatic conditions है, मानसून टाइप ऑफ climate है, तो एक ओवरऑल पैटर्न तो आपने बोल दिया कि मानसून टाइप है, लेकिन उसके अलावा उसमें आपको वेरिएशंस देखने को मिल सकते हैं। क्या वेरिएशंस देखने को मिल सकते हैं, तो वो वेरिएशंस जो है वो रेनफॉल में देखने को मिलेंगे, वो टेम्परेचर में देखने को मिलेंगे। टेम्परेचर्स अगर बात करें तो हमारे पास जैसे आप देखोगे समर्स जो हैं, गर्मी के दिन राजस्थान में भी आते हैं, गर्मी के दिन कहां आते हैं, कश्मीर में भी आते हैं, लेकिन कश्मीर की गर्मी में 20 डिग्री सेल्सियस तक जाता है टेम्परेचर, यहाँ 50 डिग्री सेल्सियस तक चले जाता है, ठीक है, पानी सूख जाता है पूरा शरीर का। तो उसी तरह से क्या है, अब जैसे अगर आप देखेंगे ये टेम्परेचर, ये मैं आपको जो बता रहा हूं क्या कि ओवरऑल यूनिटी के बावजूद भी आपको क्या देखने को मिलेगा, वेरिएशन देखने को मिलेगी क्लाइमेटिक कंडीशन में। तो वन एग्जांपल इज एस एच कि समर्स जो है, summers in Kashmir are very much different from the summers in Rajasthan. यहाँ 20 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर जाता है तो यहाँ 50 डिग्री तक चले जाता है। वैसे अगर आप विंटर्स की बात करेंगे तो साउथ इंडिया में विंटर्स जो है तो वहां पे आपको डे और नाइट टेम्परेचर में ज्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन वही चीज अगर आप देखेंगे नॉर्थ इंडिया में, लैंडलॉक्ड एरिया में, दिल्ली में, तो दिल्ली में क्या है, जितनी भीषण गर्मी होती है उतनी ही भीषण ठंड भी होती है। समझ में आ रहा है? तो वेरिएशंस जो है, तो despite having an overall, uh, climatic, uh, Overall similar climatic type of condition which is monsoon type of climatic condition, there are there are visible differences in the climatic conditions. जैसे टेम्परेचर में मैंने आपको एक एग्जांपल दिया, वैसे अगर आप देखोगे तो क्या है, प्रेसिपिटेशन में भी होता है कि देश में कहीं बहुत ज्यादा पानी गिर रहा है, जैसे मैसनराम वगैरह में आपको पानी बहुत देखने को मिल जाएगा, लेकिन क्या है वही रेनफॉल का अगर हम देखें, प्रेसिपिटेशन का अगर हम अमाउंट देखें कहां पे, राजस्थान में या फिर लेह में, तो पानी बहुत कम है, ठीक है। तो वेरिएशंस हैं और वेरिएशंस के मल्टीपल रीजंस है, वो भी समझेंगे हम। तो there are multiple examples. Difference in temperature level मैंने आपको बताया, टेम्परेचर लेवल कहीं क्या बहुत ज्यादा, जैसे अब क्या है, अगर हम रात और दिन के ही टेम्परेचर की बात कर ले तो साउथ इंडिया में जैसे मैंने आपको बताया, कोई रात और दिन जो है केरला में बराबर बराबर इक्वल अमाउंट में आपको टेम्परेचर देखने को मिल जाएगा। लेकिन वही आप देखोगे राजस्थान में क्या होता है कि रात में टेम्परेचर 50 मतलब रात में टेम्परेचर माइनस में चले जाता है और दिन में टेम्परेचर 50 डिग्री सेल्सियस तक चले जाता है। तो डे और नाइट जो, ठीक है, जो ड्यूरिनल वेरिएशन है वो राजस्थान में बहुत ज्यादा है, वही ड्यूरिनल वेरिएशन क्या है केरला में बहुत कम है। कारण क्या है, देखो इसमें छोटे छोटे क्वेश्चन भी लिखे हैं आपकी बुक में, वो ब्लू बॉक्स में और पीछे की तरफ एक्सरसाइज में, तो हर चीज का कारण समझते चलना। क्या हो रहा है कि इस तरह का वेरिएशन राजस्थान में क्यों आता है पता है, क्योंकि राजस्थान में जैसे अगर आप देखोगे तो वहां का जो, वहां की जो टोपोग्राफी रिलीफ फीचर है, वहां क्या है, सैंड है, ठीक है। अब वो सॉइल जो है वहां की, तो वो क्या करती है, दिन में बहुत ज्यादा हीट को क्या कर लेती है, ट्रैप कर लेती है। इस कारण से क्या हो जाता है, जैसे गर्मी बहुत बढ़ जाती है और रात में उतनी जल्दी क्या कर देती है, वो हीट को रिलीज कर देती है, तो पूरी हीट रिलीज करने के बाद में वहां पे ठंडी भी हो जाती है। लेकिन वही ड्यूरिनल वेरिएशन आपको साउथ इंडिया में, केरला में, तमिलनाडु में क्यों देखने को नहीं मिलती पता है, क्योंकि यहां पे आप देखोगे पहली चीज तो इक्वेटर के पास है, दूसरी चीज जो है समुद्र जो है ना, तो समुद्र से क्या होता है, मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस चलती रहती है। आगे अभी, अभी हम क्लाइमेटिक कंट्रोल्स को पढ़ेंगे तब और समझ में आएगा। तो समुद्र से क्या होता है, क्लाइम मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस चलती रहती है, इसी कारण से ड्यूरेनल वेरिएशन जो है साउथ इंडिया में देखने को नहीं मिलेगा आपको, लेकिन नॉर्थ इंडिया में ड्यूरेनल वेरिएशन ज्यादा देखने को मिलेगा। दिन में भीषण गर्मी हो जाती है राजस्थान जैसी जगह पे, और रात में वही ठंड भी हो जाती है। समझ में आ रही है चीजें? तो difference in the temperature level, there are variations in the form and type of precipitation. तो जैसे हमने आपको बताया क्या कि, अ, रीजनल वेरिएशंस इन क्लाइमेटिक कंडीशन देखने को मिलती है, तो क्या है वो टेम्परेचर और रेनफॉल दोनों के फॉर्म में देखने को मिलती है। तो अगर प्रेसिपिटेशन की बात करें, प्रेसिपिटेशन मतलब गिरना, अब वो गिरना किसी भी चीज का हो सकता है, पानी का हो सकता है, बर्फ का हो सकता है। तो क्या हो रहा है, variation in the form and type of precipitation में, फॉर्म मतलब क्या, कहीं स्नोफॉल होता है, कहीं रेनफॉल होता है, कहीं हेलस्टॉर्म हो जाता है, और उसमें आपको वेरिएशन देखने को मिल जाएगा। फिर वही चीज है कि कोस्टल और इंटीरियर पार्ट्स जो है वहां पे भी वेरिएशन देखने को मिलेगा कि जो कोस्टल पार्ट है देश के, यहाँ क्या है, टेम्परेचर मॉडरेट रहता है, ज्यादा गर्मी नहीं है, ज्यादा ठंड नहीं है। लेकिन इंटीरियर पार्ट, जैसे दिल्ली का मैंने आपको एग्जांपल दिया कि मुंबई भी एक मेगा सिटी है, ठीक है, और दिल्ली भी एक मेगा सिटी है, लेकिन अगर आप देखोगे तो दिल्ली में क्या है, भीषण गर्मी, भीषण ठंड, लेकिन वहीं पे आप मुंबई में देखोगे तो मॉडरेट थ्रू आउट the year एक जैसा चिपचिपा सा एटमॉस्फेरिक कंडीशन climate आपको देखने को मिल जाएगा। कारण क्या है कि कोस्टल और इंटीरियर पार्ट्स में वेरिएशन देखने को मिल जाएगा, डिस्पाइट Despite the fact that India is having a monsoon type of climate. समझ में आ रहा है क्या हो रहा है फिर? There is decrease in rainfall generally from east to west in the northern plains. अब रेनफॉल प्रेसिपिटेशन की जो हम बात कर रहे हैं तो प्रेसिपिटेशन भी क्या होता है कि ईस्टर्न पार्ट में प्रेसिपिटेशन बहुत है, यहाँ पे ये प्रेसिपिटेशन बहुत है, लेकिन जैसे जैसे आप वेस्टर्न पार्ट में जाओगे, जैसे जैसे वेस्टर्न पार्ट में जाओगे प्रेसिपिटेशन क्या होता चली जाएगी, कम होती चली जाएगी, प्रेसिपिटेशन का अमाउंट जो है वो कम होते चले जाएगा। कारण अभी आपको समझ आएगा जब आप आगे इंडियन मानसून पढ़ोगे कि यहाँ आते आते जो मॉइस्चर लेडन विंड्स होती है ना वो एग्जॉस्ट हो जाती है। भैया पानी भी एक सीमित समय, मतलब एक कैपेसिटी ही रहेगी ना क्लाउड्स की, वो कैपेसिटी जैसे खत्म होगी तो पानी पूरा खत्म हो जाएगा, पानी पूरा खत्म हो जाएगा, प्रेसिपिटेशन खत्म। समझ में आ रही है मेरी चीजें? तो इस तरह से, इस तरह से मल्टीपल एस्पेक्ट जो हैं उन्हें आपको कंसिडर करना होता है, समझना होता है, ठीक है, किस चीज को पढ़ने के लिए, क्लाइमेटिक कंडीशन को, इस climate चैप्टर को पढ़ने के लिए, और वो हम एक एक करके बहुत अच्छी तरह से पढ़ते चलेंगे।
अब देखो क्या है, climate और वेदर में डिफरेंस पूछा जा सकता है, अभी तक हमने जितना पढ़ के आए climate और वेदर में डिफरेंस पूछा जा सकता है। फिर उसके बाद में एक सवाल आपका यहाँ पे ये बनेगा, what are the different climatic controls, ठीक है। तो there are 6 major controls of climate of any place, ठीक है। climate इन जनरल, इंडिया का नहीं पूछा इन्होंने, इन जनरल पूछा है, किसी भी जगह के climate को कौन कंट्रोल करता है, कैसे कंट्रोल होता है किसी भी जगह का climate. ये छह चीजों, छह चीजों को ध्यान रखना। स्पेसिफिक इस पे क्वेश्चन बन सकता है कि how the, uh, how the latitude, latitude of any place influences the climate of that region, ठीक है, ऑफ that area. तो लैटिट्यूड से climate कैसे इन्फ्लुएंस होता है, ठीक है, एल्टीट्यूड से कैसे होता है, प्रेशर एंड विंड सिस्टम से कैसे होता है। तो सवाल है, सवाल कैसे भी दागा जा सकता है, लेकिन अगर आपने जवाब, अ, मतलब जवाब को जी लिया है ना, सीख लिया है, तो फिर आपको चल-, डरने की चिंता ही नहीं, मतलब किसी प्रकार से कोई चिंता रखना ही नहीं है, डरने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो latitude, altitude, pressure and wind system, distance from the sea, ocean currents and relief features, ये जो आपके सामने छह मेजर कंट्रोल्स दिख रहे हैं, तो these 6 major controls are, uh, influencing the climate, और we can say these are the 6 climatic controls, ठीक है, these are the 6 factors which controls the climate. Climate को कंट्रोल करने वाले ये 6 फैक्टर है। अब इन्हें हम एक एक करके पढ़ते देखो। तो क्लाइमेटिक कंट्रोल्स में जैसे लैटिट्यूड की बात करते हैं, लैटिट्यूड क्या होता है, लेटा हुआ, लैटिट्यूड, लॉन्ग लॉन्ग लॉन्गिट्यूड, ध्यान आया कुछ चैप्टर 1 में पढ़ा था हमने, ठीक है। तो लैटिट्यूड की अगर हम बात करें ना, तो लैटिट्यूड मतलब क्या हो गया कि जैसे हमारा ये प्यारा सा अर्थ है, ठीक है, परफेक्ट सर्कल। अब ये प्यारे से अर्थ में जैसे अगर आप देखोगे तो क्या है कि एक 0 डिग्री लैटिट्यूड होता है, 0 डिग्री होता है, वैसे 1 2 3 4 5 6 कहां तक चले जाओगे, 90 डिग्री तक चले जाओगे। तो इस तरह से क्या है, 90 डिग्री लैटिट्यूड्स आपको देखने को मिल जाएंगे, 90 डिग्री लैटिट्यूड्स आपको देखने को मिल जाएंगे। वैसे क्या होते हैं, लॉन्गिट्यूड्स भी होते हैं, ठीक है, तो वैसे ही लॉन्गिट्यूड्स भी होते हैं। अब बात की जा रही है क्या कि लैटिट्यूड जो है ये किस चीज को इन्फ्लुएंस करता है, क्लाइमेटिक, मतलब एक क्लाइमेटिक कंट्रोल, जो क्लाइमेटिक कंट्रोल पढ़ रहे हैं हम, तो क्लाइमेटिक कंट्रोल में ये बताया जा रहा है कि लैटिट्यूड जो है climate को कंट्रोल कर रहा है, इन्फ्लुएंस कर रहा है। सवाल यह है कि कैसे कर रहा है, सवाल यह है कि कैसे कर रहा है। तो चलिए उस पर जरा नजर दौड़ाते हैं। अब हम मिट जाओ, ठीक है, उस पर जरा नजर दौड़ाते हैं। तो ये देखो, due to the curvature of the earth the amount of energy received varies according to latitude. मैं आपको चैप्टर स्टार्टिंग में ही, मतलब अभी हम चालू ही किया ना, एक स्टार्टिंग में ही हिंट दे दे रहा हूँ क्या कि सोलर इंसुलेशन जो है ना पूरा कार्यक्रम कंट्रोल करती है। मतलब पूरा climate जो आप पढ़ोगे उस पूरे climate में अगर बोलेंगे ना कि इस, इस मूवी का हीरो कौन, तो solar insulation is the hero of the movie. ठीक है, ध्यान रखना सोलर इंसुलेशन को हमेशा हर चीज पे, तो पूरा खेल ही सोलर इंसुलेशन से होना है। अब क्या होता है, सन तो सन है, ठीक है, सन तो फादर है, इस टाइप से कह लो आप, सन तो फादर है। तो सोलर इंसुलेशन जो अर्थ पे आ रही होती ना, तो अब अर्थ भी क्या, अर्थ भी सीधा नहीं है, टेढ़ा है, टिल्टेड है और कर्वेचर है, गोल है, घुमावदार है। तो due to the curvature of earth आप क्या देखेंगे कि जो अमाउंट ऑफ सोलर इंसुलेशन एकदम डायरेक्ट जा रही होगी किस लैटिट्यूड पे, लोअर लैटिट्यूड्स पे, जीरो डिग्री पे, जीरो डिग्री जब भी तो हम इक्वेटर कहते हैं, इक्वेटर को हम इक्वेटोरियल या फिर ट्रॉपिकल टाइप ऑफ climate क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट सनरेज जा रही है। समझ में आ रहा है, ये डायरेक्ट सनरेज जा रही है, तो डायरेक्ट सनरेज जाने के कारण यहाँ क्या रहेगा, एकदम ताता रहेगा, ताता समझते हैं, टेम्परेचर ज्यादा रहेगा, ठीक। और वैसे ही क्या होगा कि आप कर्वेचर के कारण आप जैसे जैसे आप ऊपर हायर लैटिट्यूड्स में जाओगे तो अर्थ क्या है, अर्थ स्फीयर है ना, तो कर्वेचर के कारण डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन नहीं पहुँच पाती हायर लैटिट्यूड्स तक, टिल्टेड भी है वो, तो डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन नहीं पहुँच पाती, तो यहाँ गर्मी क्या रहेगी, कम रहेगी, ठीक है। अब पूरा खेल गर्मी का मैंने बताया, तो अब पूरा खेल गर्मी का जैसे अब जब समझेंगे हम, तो लोअर लैटिट्यूड्स पे climate क्या रहेगा, गर्म रहेगा। तो अब देख लो आप अफ्रीका के जो इक्वेटोरियल पार्ट है, लोअर लैटिट्यूड पे क्या रहती है, गर्मी रहती है, खूब भीषण गर्मी रहती है। लेकिन जैसे जैसे हायर लैटिट्यूड में चले जाओगे, कनाडा पहुँच गए, रशिया पहुँच गए, ठंडा क्यों है वहाँ पे, क्योंकि वहाँ सोलर इंसुलेशन ही कम जा रही है, ठीक है। तो climate कंट्रोल्स में क्लाइमेटिक फैक्ट, मतलब जो फैक्टर्स हैं which are controlling the climate, तो उसमें एक हो गया आपका latitude, and how the latitude is controlling the climate, so you here is the answer, ठीक है। समझ में आया ना आंसर कि लैटिट्यूड कैसे climate को कंट्रोल करता है, तो due to the curvature of the earth the amount of solar energy received varies according to the latitude, and in this sense different latitudes have different climatic conditions. Is that clear? समझ में आई चीजें यहाँ तक, ठीक है। तो एक हो गया लैटिट्यूड, दूसरा होता है एल्टीट्यूड। अब लैटिट्यूड और एल्टीट्यूड में, ठीक है, आप कहीं कुछ भूल मत जाना। कैसे, तो लैटिट्यूड अलग चीज है, लैटिट्यूड मतलब क्या है, लेटा हुआ लैटिट्यूड, और वो लॉन्ग लॉन्ग लॉन्गिट्यूड होता है। लॉन्गिट्यूड और एल्टीट्यूड दोनों अलग अलग है, ठीक है, दोनों दूसरे दूसरे गाँव के लोग हैं, उनको मिक्स मत कर देना। एल्टीट्यूड जो पढ़ाया जा रहा है ना यहाँ पे, तो एल्टीट्यूड को क्या बताया जा रहा है, altitude is a distance measurement in vertical और अप डायरेक्शन। ऐसे समझो, इस इमेज से समझ में आएगा, ठीक है। डिस्टेंस मेजरमेंट इन वर्टिकल और अप डायरेक्शन, अप डायरेक्शन में जैसे अगर आप ऊपर जाओगे तो वो क्या होता है, एल्टीट्यूड कहलाता है। जैसे फॉर एग्जांपल क्या है कि एल्टीट्यूड ऑफ माउंट एवरेस्ट, तो हम क्या देखते हैं कितना ऊँचा है, कितने ऊपर तक है माउंट एवरेस्ट, तो वो एल्टीट्यूड कहलाता है, ठीक है। तो वो एल्टीट्यूड ये वाली चीज होती है। अब समझो यहाँ पे क्या है, तो altitude is the distance measurement in vertical और अप डायरेक्शन, ठीक है। The climate, the climate conditions at higher altitude varies from that of lower altitude. अब आपको यहाँ पे मैं एक एग्जांपल देता हूँ। घूमने गए हो, कहाँ गए हो घूमने,
हिल स्टेशन का नाम बताऊँ, हिल स्टेशन मान लो कि आप ऊटी गए हो, ठीक है, ऊटी तो ठीक है, फिर भी छलांग लगा के जा सकता है इंसान। मान लो कहीं हिल स्टेशन में आप ऐसे शिमला विमला चले गए, ठीक। तो अब फॉर एग्जांपल जैसे मैं आपको क्या बता दूं, फॉर एग्जांपल जैसे मैं आपको बता दूं, चलो शिमला छोड़ो, मैं पचमढ़ी लेके चलता हूं आपको, है ना। पचमढ़ी पता नहीं कितने लोग गए, मध्य प्रदेश में है। अब पचमढ़ी क्या है, पचमढ़ी जैसे अगर आप देखेंगे तो वही 23 डिग्री लैटिट्यूड के आसपास है, ठीक है। लैटिट्यूड की बात करें, एल्टीट्यूड नहीं, अभी लैटिट्यूड समझा रहा हूं मैं, लैटिट्यूड से कनेक्ट करवाऊंगा। लैटिट्यूड क्या है, 23 डिग्री है। यही 23 डिग्री पे क्या हो गया, यही 23 डिग्री पे जैसे आप देखोगे पचमढ़ी भी हो गया, यही 23 डिग्री पे आपको कच्छ वगैरह वाला रीजन है वो भी देखने को मिल जाएगा। लेकिन इसी 23 डिग्री पे क्या है, एक हिल स्टेशन है पचमढ़ी के नाम से, और यहाँ पे प्लेन एरिया है गुजरात का, ठीक है, गुजरात का प्लेन एरिया है। अब आप जैसे देखोगे ना तो ये पचमढ़ी की हिल्स पे जो टेम्परेचर रहेगा, ठीक है, और सेम लैटिट्यूड है, लैटिट्यूड सेम है, नो डाउट। हमने यहां क्या सीखा कि लैटिट्यूड जो है उससे टेम्परेचर इन्फ्लुएंस होता है, हायर लैटिट्यूड्स पे टेम्परेचर कम रहेगा, लोअर लैटिट्यूड्स पे टेम्परेचर ज्यादा रहेगा, क्लाइमेटिक कंडीशंस भी अलग अलग रहेगी। लेकिन अब यहां तो सर एक ही लैटिट्यूड है, एक ही लैटिट्यूड पे दो अलग अलग प्लेसेस है, लेकिन दोनों जगह अलग अलग क्लाइमेटिक कंडीशन होगी। क्यों? क्योंकि यहां पे एल्टीट्यूड जो है ना वो क्या कर रहा है, क्लाइमेटिक कंडीशंस को इन्फ्लुएंस कर रहा है। एल्टीट्यूड कैसे क्लाइमेटिक कंडीशंस को इन्फ्लुएंस करता है, देखिए तो एल्टीट्यूड मतलब क्या होता है, as we go up from the surface, ठीक है, ये अर्थ सरफेस है, अर्थ सरफेस से जैसे जैसे ऊपर जाओगे ना वैसे वैसे क्या होते चले जाता है, टेम्परेचर कम होते चले जाता है। उसके पीछे मल्टीपल रीजंस है, टेम्परेचर कम होते चले जाता है। अब टेम्परेचर जब कम होते चले जाता है तो सोलर मतलब यहाँ एल्टीट्यूड जैसे, इसी कारण से क्या होता है, आप देखो बड़े बड़े माउंट एवरेस्ट जैसे जो पीक्स हो गए तो वहां पे क्या है, बर्फ जमा हुआ है। हिमालयाज की जैसे अगर आप देखेंगे इनर मोस्ट रेंज को देखोगे तो पूरी बर्फ से ढकी हुई है। क्यों? क्योंकि क्लाइमेटिक कंडीशंस जो होता है ना, क्लाइमेटिक कंडीशंस वहां पे क्या होने लगती है, क्लाइमेटिक कंडीशंस वहां पे चेंज होने लगती है, कूल डाउन होने लगती है, और इसी कारण से ऊपर आपको क्या देखने को मिलता है, बर्फ देखने को मिलता है, ठंड देखने को मिलती है, ठीक। तो एल्टीट्यूड भी क्या कर रहा है, क्लाइमेटिक कंडीशंस को इन्फ्लुएंस कर रहा है। तो यहाँ पे दूसरा फैक्टर, ठीक है, दूसरा climate कंट्रोल क्या हो गया, एल्टीट्यूड। समझ में आया? तो the climatic conditions at higher altitude, higher altitude varies from the lower altitude. Altitude और लैटिट्यूड दो चीजें समझ में आई। तीसरी चीज क्या है, ठीक है, climate कंट्रोल्स में तीसरी चीज है pressure and wind system. Pressure and wind system. देखो दो चीजें इसमें, प्रेशर भी और विंड भी है, दोनों समझाता हूं मैं आपको। प्रेशर क्या होता है पता है, प्रेशर क्या होता है, अभी आपके ऊपर है प्रेशर, पेपर है, ठीक है, वो प्रेशर के अलावा भी जैसे अगर प्रेशर मतलब दबाव कुल मिला के किसी भी तरह का, ठीक है। तो यहां मैं आपको प्रेशर, मैंने क्या बताया, पिक्चर का हीरो कौन है ध्यान रखना, सनलाइट, सोलर इंसुलेशन। तो अब यहां पे मैं आपको एक कहानी समझाता हूं, ठीक है। ये हमारा बन गया सन,
ठीक है, नहीं इसको है ना सन को ऐसे नहीं बनाते, सन को ऐसे बनाती है, इधर ऊपर वाला सब देखते हैं ना क्योंकि, तो यहाँ पे अब ये है सूरज दादा। अब सूरज दादा जो है तो सोलर इंसुलेशन आ रही है, ठीक है, ये सोलर इंसुलेशन आ रही है, ठीक है, ये सोलर इंसुलेशन आ रही है यहाँ पे।
अब जहाँ सोलर इंसुलेशन आएगी तो वो जगह क्या हो जाएगी, ताता, ठीक है, मतलब क्या हो गई, गर्म हो गई ये जगह। अब जब जहाँ सोलर इंसुलेशन आएगी ये जगह गर्म हो जाएगी, तो गर्म होने पे क्या करेगी ये, गर्म होने पे ये जगह जो है, ठीक है, रेड कलर में निकालते हैं, ग्रीन कलर की जगह बनाते हैं, तो ये जगह है, ठीक है, ये जगह है। और अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आप देखेंगे सोलर इंसुलेशन आ रही है, तो सोलर इंसुलेशन आने के कारण क्या होगा, सोलर इंसुलेशन आने के कारण यहाँ से एयर मासेस ऊपर उठना चालू कर देगी। क्यों? क्योंकि जब सोलर इंसुलेशन आई तो जगह गर्म हो गई, तो यहाँ जो भी एयर मासेस थी ना, ये जो भी एयर पार्सल्स थे, ये एयर पार्सल्स कहाँ, एयर पार्सल्स कहाँ जाएँगे, ऊपर की तरफ जाएँगे, गए एयर पार्सल्स ऊपर की तरफ जाएँगे। तो यहाँ पे अब क्या होगा, यहाँ मतलब क्योंकि उठ के चले गए ना सब, अब कोई जब उठ के चले जाएँगे तो जगह खाली हो गई, खाली हो गई मतलब क्या है कि उस जगह के ऊपर वो बैठे हुए थे तो क्या था, दबाव बना हुआ था वहाँ, अब वो उठ गए तो दबाव खत्म हो गया, दबाव खत्म हो गया मतलब प्रेशर लो हो गया, सीख गए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे हो गया लो प्रेशर, समझ में आई, यहाँ हो गया लो प्रेशर। अब क्या होता है देखो, ये लो प्रेशर हो गया, तो जहाँ सोलर इंसुलेशन ज्यादा होती है वहाँ लो प्रेशर होता है। अब जरा फटाफट से आंसर दो, लो प्रेशर कहाँ होगा, तो जहाँ सोलर इंसुलेशन ज्यादा होगी। तो ये सूरज अगर है और ये अर्थ अगर है, तो सूरज की डायरेक्ट रेस कहाँ रहती है, इक्वेटर पे जीरो डिग्री, तो यहाँ क्या होगा, लो प्रेशर होगा, बोलो हाँ, ठीक है, यहाँ होगा लो प्रेशर, फाइन, यहाँ होगा लो प्रेशर। मैं आपको समझा रहा हूँ ऐसे। तो क्या हो रहा है, यहाँ लो प्रेशर होगा, फाइन। अब ये लो प्रेशर है तो अब ये सूरज की किरणें जो ऊपर उठी है, तो ऊपर उठ के सूरज के पास ही थोड़ी ना चले जाएगी, मतलब सूरज की किरणें नहीं होती है, सूरज की किरणों के कारण जो एयर मासेस ऊपर उठी है, तो अब ऐसा थोड़ी कि सूरज से जाके गले मिल जाएगी। वो एयर मासेस क्या होंगी, जब तक उनके अंदर हीट है तो वो ऊपर क्या करेगी, अब मतलब एक तरह से राइज करेगी। फिर क्या होगी, एक समय पे जब उनके, उनके अंदर की एनर्जी खत्म हो जाएगी तो वो क्या कर जाएँगी, और विंड सिस्टम भी ऊपर काम कर रहा होता है तो डाइवर्ज करती है, मुड़ जाती है। डाइवर्ज करने के बाद में क्या है, डाइवर्ज करने के बाद में पैरेलल वो अपर एयर सर्कुलेशन होता है। देखो एक एक शब्द जो बोल रहा हूं ना ध्यान रखते चलना, अपर एयर सर्कुलेशन मतलब हवाएँ सरफेस विंड्स तो चलती ही चलती है, जो सरफेस पे हवा चलेगी, उसके अलावा क्या होता है ऊपर हवा में अपर एयर सर्कुलेशन भी चलता है। अपर एयर सर्कुलेशन क्यों होता है, क्योंकि जो लो प्रेशर एरिया से एयर मासेस ऊपर उठती है, शब्द पकड़ते चलना, क्योंकि जो low pressure air, low pressure area से एयर मासेस ऊपर उठती है, तो ऊपर उठने के बाद में क्या होता है, जब उनके एनर्जी खत्म होगी तो वो क्या होती है, डाइवर्ज होती है, इस तरह से डाइवर्ज होगी, तो वो डाइवर्ज होकर एयर मासेस क्या करती है, फिर अपर एयर सर्कुलेशन, ठीक है, तो अलग अलग जेट स्ट्रीम वगैरह इनके पंगे में आ जाती है और फिर इनके साथ उड़ते हुए जाती है। अब क्या होता है कि कहीं लो प्रेशर है, कहीं लो प्रेशर से एयर मासेस उठी है, तो ये जो एयर मासेस ऊपर जा रही है ये कहीं बैठेंगे भी, और कहाँ बैठेंगी ये, तो जहाँ पे बैठने की जगह मिल जाएगी। जगह कहाँ मिलेगी, जहाँ टेम्परेचर कम होगा। क्यों? क्योंकि जहाँ कम टेम्परेचर होगा वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे एयर मासेस ऊपर नहीं उठ रही होगी, जब कोई ऊपर नहीं उठ रहा होगा तो वहाँ नीचे बैठ जाएँगे। समझ में आ गया? तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे एयर मासेस ये जो डाइवर्ज होती है, वो डाइवर्ज होने के बाद में क्या होती है, एक जगह पे सबसीड करती है, ठीक है। एयर मासेस सबसीड कर गई, सबसीड करने के बाद क्या, अब ऐसे गड्ढा खोद जमीन के अंदर थोड़ी ना घुस जाएँगी, अब वो क्या करती है, तो यहाँ पे ये जहाँ नीचे की तरफ सबसीड कर रही है, यहाँ क्या हो गया, मैं बता रहा हूँ बैठ रहे हैं, ये बैठ रहे हैं वापिस, ये एयर मासेस बैठेंगी तो क्या बनाएँगी, प्रेशर, ठीक है। अब ये एयर मासेस जब बैठी तो प्रेशर बना और यहाँ बन गया हाई प्रेशर। तो ये क्या होगा, ये आपने अभी कितना सीखा, बस प्रेशर सीखा है।
अभी आपने सिर्फ प्रेशर सीखा, अभी विंड सिस्टम नहीं सीखा है। इतना बोलो हाँ ठीक है, हाँ सर सीख गए प्रेशर। लो प्रेशर समझ में आया। Solar insolation, who is the hero of our picture? Solar insolation, ठीक है। तो सोलर इंसुलेशन के कारण एयर मासेस ऊपर उठती है, कन्वर्ज होती है। कन्वर्ज होने के बाद क्या होता है कि जहाँ उसे हाई प्रेशर एरिया मिलेगा, जहाँ टेम्परेचर ज्यादा नहीं रहेगा, वहाँ वो सबसीड करेंगी, बैठेंगी भी तो सही, ऐसे तो नहीं शक्तिमान घूमती रहेंगी। तो एयर मासेस क्या होती है, हाई प्रेशर एरिया में सबसीड हो जाती है। अब क्या होता है, ये प्रेशर समझ लिया, विंड सिस्टम क्या होता है। तो अब, अब हवाएँ चलेंगी किधर से किधर, तो अब देखो रास्ता साफ दिख रहा है हवा को। क्या रास्ता साफ दिख रहा है, कैसे रास्ता साफ दिख रहा है कि ये जगह खाली हो गई है नीचे की तरफ, क्यों? क्योंकि एयर मासेस सब ऊपर चले गई है, ठीक है। और यहाँ क्या है, ऊपर से सत्ती पड़ रही है, सत्ती पड़ रही है, सत्ती पड़ना समझते हो कि ऊपर से एक के ऊपर एक एयर मासेस यहाँ क्योंकि डाइवर्ज हो रही है ना, तो अब उनके बाद दो ही ऑप्शन, या तो गड्ढा खोद के नीचे घुस जाए, या फिर क्या है, या फिर वो क्या करना, सरफेस विंड की तरफ फ्लो करना स्टार्ट कर दे। तो ये एयर मासेस जो है हाई प्रेशर में, क्योंकि ऊपर से एयर मासेस क्या कर रही होती है, डाइवर्ज कर रही होती है, ऊपर से सबसीड कर रही होती है मासेस। तो अब क्या होता है, हमेशा विंड जो चलती है, गांठ बाँध लो इस बात की, हमेशा विंड जो चलती है वो किधर से किधर चलती है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड चलती है, ठीक है। हमेशा विंड हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलेगी, क्यों? क्योंकि लो प्रेशर में जो वैक्यूम रहता है वो हाई प्रेशर विंड्स को अट्रैक्ट करता है। मैं यहाँ पे इतना समय इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि आगे जब मानसून समझाऊँगा ना, तो मैं ये उम्मीद करूँगा कि आप यहाँ सीख के आए हो, मतलब इस पार्ट पे सीख के आए हो, तो मानसून में फटाफट कनेक्ट करते चलना। फिर मत बोलना कि सर हमारा साबुन स्लो था तो हम भूल गए, ठीक है। समझ में आ गया ना विंड कैसे मूव करती है, लो प्रेशर से, सॉरी विंड हाई प्रेशर से लो प्रेशर मूव करती है, और ये प्रेशर हो गया और ये विंड सिस्टम हो गया। अब देखो हम पढ़ क्या रहे थे, हम पढ़ रहे थे climate कंट्रोल्स। प्रेशर और विंड सिस्टम समझ में आया, विंड मतलब प्रेशर और विंड सिस्टम समझ में आया होगा तो अब आपको यह समझ में आ जाएगा कि जब भी हवाएँ कहीं से कहीं चलेंगी तो हवाएँ क्या होती है, हवाएँ मतलब कुछ उस तरह के दोस्त नहीं होते अपने जो अकेले जाना पसंद नहीं करते हैं, ठीक है। मम्मी ने बोला, उस दोस्त की मम्मी ने बोला कि जा बेटा दुकान पे से सामान लेके आ, तो वो आपके घर के सामने से निकलेगा तो आपके कॉलर में ऐसा हाथ डाल के आपको भी ले जाएगा, आपके साथ चल यार आते हैं, ठीक है। तो वैसे ही क्या होती है, वैसे ही आपकी ये विंड्स भी होती है हमेशा, ठीक है। सरफेस विंड्स क्या करती है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर तो चलती है चलती है, साथ ही साथ क्या है कि अब मान लो यहाँ पे कोई वाटर बॉडी थी तो अपने साथ क्या करेगी, मॉइस्चर उड़ा के ले जाएगी, मॉइस्चर उड़ा के ले जाएगी और लो प्रेशर एरिया पे क्या हो जाएगा, वो मॉइस्चर जो है तो मतलब अब ये जो विंड्स है मॉइस्चर लेडन है, वो क्या होती है धीरे धीरे कंडेंस होती, कंडेंस होकर प्रेसिपिटेट कर जाती है। तो इस तरह से प्रेशर और विंड सिस्टम climate को कैसे इन्फ्लुएंस करता है कि पहली बात तो हवाएँ चल रही है, ठीक है, वो अगर मॉइस्चर लेके आ रही तो बारिश करवाएगी जैसे इंडियन मानसून करता है। दूसरी चीज क्या है, मान लो अब जैसे क्या हो रहा है, पोलर विंड्स आ रही है, ठीक है, पोलर एरिया से, ठंडे एरिया से, वहाँ तो हाई प्रेशर रहेगा ही क्योंकि टेम्परेचर कम है, तो वहाँ से लो प्रेशर की तरफ 100% क्या करना है, हवाएँ चलना है, ठीक है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर, तो वो पोलर विंड्स आएँगी तो अपने साथ क्या लेके आएँगी, ठंड लेके आएगी, लो ठंड आ गई है। अब बताओ तो इस तरह से क्या होता है, ठंड आ गई मतलब climate इन्फ्लुएंस हुआ नहीं हुआ, तो climate कंट्रोल्स में प्रेशर और विंड सिस्टम भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। समझ में आ गया, प्रेशर एंड विंड सिस्टम भी क्या करता है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मुस्कुरा दो जरा, यहाँ तक चीजें समझ आ गई हो तो। अब देखो क्या है कहानी लो प्रेशर और हाई प्रेशर की, कैसी लगी कहानी, ठीक है, बताना जरूर कमेंट सेक्शन में। तो ये हमने देख लिया कि हाँ हाई प्रेशर और मतलब प्रेशर और विंड सिस्टम जो है ना, तो वो भी इन्फ्लुएंस करता है, किस चीज को इन्फ्लुएंस करता है, आ, वो इन्फ्लुएंस करता है climate को। अब आगे बढ़ते हैं किस चीज पे, मतलब अभी वही है, तो pressure and wind system depends upon the latitude and altitude of the place. Latitude altitude बहुत हद तक इन्फ्लुएंस करता है। जैसे एक अच्छी चीज बताता हूं मैं आपको, लैटिट्यूड कैसे इन्फ्लुएंस करता है। देखो तो मान लो क्या है, ये जीरो डिग्री है, जीरो डिग्री लैटिट्यूड है, तो जीरो डिग्री लैटिट्यूड पे क्या रहेगा, जीरो डिग्री लैटिट्यूड पे जैसे अगर हम देखेंगे तो जीरो डिग्री लैटिट्यूड पे सोलर इंसुलेशन कैसी रहेगी, सोलर इंसुलेशन पीली बना दो तब मजा आएगा। सोलर इंसुलेशन डायरेक्ट रहेगी, तो यहाँ डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन मतलब क्या बनेगा, यहाँ डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन मतलब यहाँ पे लो प्रेशर बनेगा, यहाँ पे क्या बनेगा इक्वेटर पे लो प्रेशर, ठीक है, मान जाओ मार्कर, ठीक है, तो यहाँ पे लो प्रेशर बनेगा, दिखती बात है। तो लैटिट्यूड क्या कर रहा है, लैटिट्यूड यहाँ पे जो पॉइंट लिखा है ना कि pressure and wind system depends upon the latitude and altitude of the place, तो लैटिट्यूड से इन्फ्लुएंस हो रहा है, लो प्रेशर बन रहा है। वहीं एल्टीट्यूड की अगर बात कर लें तो ऊपर हायर एल्टीट्यूड पे हमेशा हाई प्रेशर रहना है, ठीक है, क्यों, क्योंकि वहां पे जैसे अगर आप देखें, और एक चीज है एल्टीट्यूड जो है तो एल्टीट्यूड भी डिपेंड करता है। एल्टीट्यूड अगर मान लो कि इक्वेटर वाला एरिया है तो वहां पे हाई प्रेशर की जगह लो प्रेशर भी हो सकता है। अभी आगे आपको तिब्बतन प्लेट्यू में क्लैरिटी मिलेगी वहां पे, ठीक। तो जैसे मैं आपको बता रहा हूं, ये क्या हो गया कि लो प्रेशर रहेगा कहां पे, लोअर लैटिट्यूड्स पे, और वहीं पे अगर हायर लैटिट्यूड्स की बात करें, लेटा हुआ लैटिट्यूड्स, तो यहां क्या है, यहां स्वाभाविक है कि यहां क्या रहेगा, यहां पे हाई प्रेशर रहेगा। क्यों, क्योंकि यहां पे जो सोलर इंसुलेशन है वो रिलेटिवली क्या है, कम मिल रही है। यहाँ पे सोलर इंसुलेशन जो है वो रिलेटिवली कम जा रही है। तो अब दिखती बात है कि विंड्स किधर से किधर दौड़ लगाएगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर दौड़ लगाएगी, सीधी नहीं चलेगी, अभी मुड़ेगी, कोरियोलिस फोर्स इस पे काम करेगा। कोरियोलिस फोर्स फिर आगे बताऊंगा, समय समय पे सब चीज बताते चलूंगा, बस अभी सुनते चलो और मजा लेते चलो, समझ में आया। तो इस तरह से ये जो पॉइंट आपको बताया जा रहा है यहाँ पे क्या कि pressure and wind system depends upon latitude and altitude. Pressure and wind system depends upon latitude and altitude of the place. The low pressure and high pressure defines the direction of the wind. Direction of the wind तो आपको पता चली गया क्या है, ओ भाई, ठीक है, पलटाओ इसको। डायरेक्शन ऑफ विंड क्या रहता है हमेशा, डायरेक्शन ऑफ विंड रहता है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ, उल्टा लिख दियो, ठीक है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ, ये डायरेक्शन ऑफ विंड रहता है हमेशा, ठीक है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलती है। समझा दिया था कैसे, क्यों, क्योंकि लो प्रेशर पे जगह मिल गई खाली वैक्यूम है, चलो जिधर जगह मिलेगी उधर। ऐसा नहीं होता है कि मान लो क्या है कि आप एक, मतलब एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल, ऐसा होता नहीं है रियल लाइफ में, लेकिन मैं बता रहा हूं कि आप एक डेस्क पे बैठे हो इस तरह से, ठीक है, आपके ऊपर दो और लोग बैठने लगे, अब आपके बाजू में जगह है तो आप इधर ही खिसकोगे ऐसे, ठीक है, क्यों, क्योंकि ऊपर से और लोग बैठने आ रहे हैं आपके ऊपर, तो आप इधर खिसकते जाओगे। अब एक समय पे जब आप इधर गिरने की स्थिति में जाओगे तो आप ऊपर उठ जाओगे, तो वो ऐसा अपर एयर सर्कुलेशन जो है वो पूरा का पूरा सरफेस विंड और अपर एयर सर्कुलेशन चलता रहता है, ठीक है, इस तरह से साइकिल चलता है, लो प्रेशर ये हाई प्रेशर, ठीक है, तो ऐसी विंड्स ये सरफेस विंड पे इधर चलेगी हाई प्रेशर से लो प्रेशर, और अपर एयर सर्कुलेशन में लो प्रेशर से हाई प्रेशर की तरफ जाती है, और फिर हाई प्रेशर वाले एरिया पे जाके वो सबसीड हो जाती है।
समझ में आ गया? ठीक है, तो ये हो गया। तो pressure and wind influences the temperature and rainfall pattern. और यही प्रेशर और विंड जो होता है तो टेम्परेचर और रेनफॉल को इन्फ्लुएंस करता है। ये ठंडी हवाएं अगर आ रही है तो वो क्या कर रही है, अपने साथ ठंड लेके आ रही है, टेम्परेचर इन्फ्लुएंस कर देती है। रेनफॉल कैसे है, तो वही है कि वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड अगर जा रही है वाटर बॉडी के ऊपर से, इंडिया में यही तो होता है, बे ऑफ बंगाल से जो और अरेबियन सी से जो हवाएं आएंगी वो हवाएं अपने साथ बोलेगी जा रहे हैं, पानी भी ले जाते हैं और पानी गिरा देते हैं। तो इस तरह से ये जो प्रेशर और विंड सिस्टम होता है, ठीक है, ये क्या इन्फ्लुएंस करता है, ये आपका टेम्परेचर और रेनफॉल इन्फ्लुएंस करता है। समझ में आ गया? ठीक है, तो ये एक थोड़ा सा मतलब दिल के करीब वाला जीआईएफ है, तो ये बता देता है देखो अच्छी तरह से, ये हाई प्रेशर, ये लो प्रेशर, इस तरह से आप एटमॉस्फेयर में सर्कुलेशन चलता है। ठीक है, चलो अब क्या है, अब अगली चीज खत्म क्यों नहीं हो रहा यार ये, अब होगा climate कंट्रोल्स। climate कंट्रोल्स में आता है distance from the sea. Distance from the sea भी किस तरह से climate को इन्फ्लुएंस करता है वो सीखो, वो किस तरह से climate को कंट्रोल करता है। अब आपने बचपन में पढ़ा होगा, साइंस में पढ़ा होगा, क्या आपने सी ब्रीज और लैंड ब्रीज के बारे में पढ़ा होगा। क्या होता है ना, एक कैरेक्टरिस्टिक है वो मैं समझा देता हूं, ठीक है। एक दोस्त था जमीन, एक दोस्त था पानी, ठीक है। अब दोनों के ही अलग-अलग नेचर होते हैं। जैसे आपके दो दोस्त हैं ना, किसी को गुस्सा जल्दी आ जाता है, किसी को गुस्सा बहुत कम आता है, आता ही नहीं गुस्सा, उसको मारा करो गुस्सा ही नहीं आएगा उसे। इस तरह के अलग-अलग नेचर होते हैं ना लोगों के। तो दो दोस्त थे, एक जमीन था एक पानी था, ठीक है। तो जमीन जो है ना, जमीन जो था तो जमीन बहुत जल्दी गर्म भी होता था, बहुत जल्दी ठंडा भी होता था। और पानी है ना बड़ा गहरा होता है, शांत स्वभाव का होता है, तो वो बहुत जल्दी गुस्सा भी नहीं करता। मतलब गहरे और शांत स्वभाव के लोग ऐसे ही रहते हैं ना, बहुत जल्दी गर्म भी नहीं होते, बहुत जल्दी ठंडे भी नहीं होते, ठीक है। तो बस अब ऐसा ध्यान रख लेना। तो यहाँ पे क्या बताया गया है, डिस्टेंस फ्रॉम दी सी के बारे में बताया गया है। डिस्टेंस फ्रॉम दी सी क्या कहता है कि, आ, सी जो होता है वो मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस एग्जर्ट करता है किसके ऊपर, वहां के क्लाइमेटिक कंडीशन के ऊपर, जो कोस्टल एरिया रहता है। जैसे अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया क्या कि कोस्टल रीजन जो होगा, ठीक है, कोस्टल रीजन जो होगा तो कोस्टल रीजन का क्लाइमेटिक कंडीशंस अलग रहेगा when compared with the interior land. क्यों? क्योंकि कोस्ट पे क्या होता है, कोस्ट के आजू बाजू में यहाँ पे क्या है, समुद्र है ना, तो समुद्र से क्या होता है, समुद्र एक मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस जो है वो अपने कोस्टल एरिया पे करता है। लेकिन यही समुद्र की मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस इंटीरियर एरिया पे नहीं जा पाएगी, इंटीरियर एरिया पे नहीं जा पाएगी ना। तो वो चीज आपको ध्यान रखना है कि क्या हो रहा है यहाँ पे। यहाँ पे जैसे अगर आप समझोगे तो इन्फ्लुएंस हो रहा है किसका, पानी का, फाइन। तो as the distance from the sea increases, its moderating influence decreases and the people experience, uh, experience extreme weather condition. और इसे क्या कहा जाता है, कॉन्टिनेंटैलिटी कहा जाता है। कॉन्टिनेंटैलिटी को ध्यान रखना क्या कि जो एक्सट्रीम लोग मतलब कह सकते हैं कि जो, uh, सी वाटर का या फिर कह सकते हैं कि ओशियंस का क्या रहता है, मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस रहता है किसके ऊपर, uh, over the areas near to the ocean. मैं आपको समझाता हूं एक एग्जांपल से। जैसे हाँ एग्जांपल दिया तो था मुंबई और दिल्ली वाला। मुंबई पे क्या रहेगा कि मुंबई पे ना ज्यादा भीषण गर्मी है ना ज्यादा भीषण सर्दी है, एक तरह का हमेशा एक जैसा climate रहेगा। क्यों? क्योंकि मुंबई के पास में क्या है, मुंबई के पास में ओशियन है, मुंबई के पास ओशियन है और ओशियन से क्या होता रहता है, मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस जो है वो एग्जर्ट होती रहती है, ठीक है, वहां के लैंड मासेस के ऊपर। लेकिन वहीं पे अगर आप देखोगे तो Over the areas which are far from the sea, ठीक है, which are far from the oceans, moderating influence is decrease, ठीक है, मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस जो होता है बहुत कम हो जाती है, मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस बहुत कम हो जाती है। समझ में आई यहाँ तक कहानी? अगर यहाँ तक कहानी समझ में आई तो हम फिर आगे बढ़ते हैं। और इसी को सी ब्रिज लैंड ब्रिज भी कहा जाता है, ठीक है, जिस क्योंकि जमीन जल्दी गर्म हो जाती है तो क्या करती है वो लो प्रेशर बन जाता है दिन में, दिन में लो प्रेशर बन जाता है, पानी अभी भी ठंडा ही है, तो ऐसी क्या होता है ठंडी ठंडी हवाएं पानी से किधर चलती रहती है, जमीन की तरफ चलती रहती है। अब जब रात हो जाती है तो रात में क्या हो जाता है कि जमीन तो ठंडी हो जाती है फटाफट से, तो यहाँ हाई प्रेशर बन जाता है, ठीक है। अब लेकिन पानी जो दिन भर में धीरे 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 गर्म हुआ था, बोलता अब तो रात हो गई तो मैं तो गर्म ही रहूंगा, लेकिन तो फिर क्या होता है इधर हाई प्रेशर हो जाता है, इधर लो प्रेशर हो जाता है, पानी गर्म रहता है। आपने देखा है कभी सुबह चार बजे के समय नहाए हो नदी में, ठीक है, तो आपको गर्म गर्म पानी लगेगा, क्यों? क्योंकि वो दिन भर जो पिछले दिन तपा था पानी तो वो अभी भी लो प्रेशर है। तो इस तरह से फिर क्या होता है रात में आप जैसे देखोगे तो लैंड ब्रीज चलने लगती है, जमीन से पानी की तरफ हवाएं चलने लगती है, ऐसे लैंड ब्रीज सी ब्रीज चलती है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, डिस्टेंस फ्रॉम द सी जो है वो एक मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस एक्सर्ट करता है, वो क्लाइमेटिक कंडीशंस को चेंज कर देता है। समझ में आया ये? तो ये भी इस तरह का क्या हो गया, एक तरह का क्या हो गया, climate कंट्रोल हो गया। अब अगला climate कंट्रोल क्या है, movement of ocean currents. Movement of ocean currents ये क्या है? देखो
ओशियन करंट से ऐसा डरना नहीं कि ओशियन में कहीं करंट वरंट लग जाएगा आपको। ओशियन करंट का यहाँ पे तात्पर्य क्या है कि ओशियन जो रहता है ना, तो वहां पे क्या होता है, मूवमेंट होता है किस चीज का, पानी का। पानी का किस सेंस में मूवमेंट होता है सर? तो पानी का मूवमेंट यानी कि ओशियन जो है, तो ओशियंस के ऊपर जो, मतलब ओशियंस का कह सकते हैं कि डीप वाटर की बात नहीं कर रहे हैं, ओशियंस का जो कह सकते हैं, ओशियंस का जो सरफेस वाटर है ना, तो हवाएं जब चलती है, आपने कभी ऐसा ऑब्जर्व किया? देखना, ऐसा ऑब्जर्व करना, एक अभी कर लेना, ठीक है। एक क्या करना है, एक उसमें एक बड़ी सी प्लेट में या तो पानी डाल देना, या फिर एक बड़ा सा बकेट हो, टब हो, उसमें पानी डाल देना और अपने मुंह से इस तरह से ऐसे फूंक मारने की कोशिश करना, ठीक है। तो आपको समझ में आएगा कि आप हवा दे रहे हो, लेकिन उस हवा से क्या हो रहा है, पानी में मूवमेंट आता है, तरंगे उठती है, ठीक है। तो आपने देखा होगा ना कभी कभी ऐसे पानी भी नदी का, समुद्र का, कोस्ट, एक क्या होता है, वेव्स आना अलग चीज है, वेव्स आना अलग चीज है, उसी के साथ साथ में क्या है, पानी जो है वो मूव करता रहता है स्लोली स्लोली, ठीक है। ओशियन करंट जो है तो क्या है, huge amount of water flowing slowly and gradually over the oceans, वो ओशियन करंट होता है। तो इस तरह से क्या होता है कि ओशियन जो है ना, ओशियंस के अंदर इस तरह से कंटिन्यूसली क्या होता है, पानी एक साइक्लिक मैनर में घूमता रहता है, घूमता रहता है, पानी घूमता रहता है। तो अब पानी घूम रहा है तो ये पानी कैसे घूम रहा है कि इक्वेटर का पानी जो है, मतलब इक्वेटोरियल एरिया जो है, जो लोअर लैटिट्यूड्स है, लोअर लैटिट्यूड्स मतलब क्या है, पिक्चर का हीरो कौन, सोलर इंसुलेशन। तो लोअर लैटिट्यूड, लोअर लैटिट्यूड पे क्या रहेगा कि यहाँ पे ये पूरा का पूरा पानी गर्म रहेगा, तो यहाँ ओशियन करंट गर्म है। लेकिन अब क्या होता है, यही ओशियन करंट जब ये जैसे मूव करके गए, ठीक है, चलो अभी तो गर्म था, तो ये वार्म ओशियन करंट था। ये वार्म ओशियन करंट क्या करेगा कि अब ये इधर ऐसा थोड़ा ना कि अमेरिका को धक्का मार के आगे निकल जाएगा पानी, ठीक है। साउथ अमेरिका ब्राजील है तो ब्राजील का शोल्डर है और ब्राजील के फुटबॉलर्स का शोल्डर मजबूत है, तो अगर आप यहाँ देखोगे तो यहाँ से क्या होता है कि पानी नीचे की तरफ क्या हो गया, या फिर जो ओशियन करंट जो है तो वो नीचे की तरफ क्या हो जाता है, डाइवर्ज हो जाता है। अभी वो वार्म ही है क्योंकि वो इक्वेटोरियल करंट था, ठीक है, इक्वेटोरियल करंट था, अभी वार्म ही है, लेकिन अब वो जब नीचे पहुंचेगा, ठीक है, तो अर्जेंटीना में क्या है, बहुत कामली खेलने वाले प्लेयर्स हैं। मतलब कि जैसे अगर आप ये नीचे देखोगे अर्जेंटीना के कोस्ट के आसपास, तो यहाँ क्या है, टेम्परेचर कम हो जाता है, टेम्परेचर कम हो जाता है, पोलर एरिया नीचे अंटार्कटिका है, तो अब यहाँ जो करंट है ओशियन करंट, यहाँ से जो पानी बहेगा वो पानी कैसा बहेगा, ठंडा, ठीक है। तो ओशियन करंट यहाँ पे क्या हो गया, कोल्ड हो गया। अभी ओशियन करंट कोल्ड हो गया, फिर अब क्या होता है कि यहाँ से क्योंकि पानी पहले बह के चले गया था तो यहाँ पे एक स्लोप है, तो अब इधर से ये कोल्ड करंट अट्रैक्ट होकर वापस उस स्लोप, स्लोप को फिल करने के लिए आगे जाएगा। तो अब ये जो करंट जा रहा है तो वो जा जरूर इक्वेटर में रहा है, लेकिन किधर से जा रहा है, तो वो जा रहा है पोल, पोलर रीजन से। तो यहाँ से क्या लेके जाएगा, ठंडा पानी लेके जाएगा। ठंडा पानी लेके जाएगा मतलब क्या है, यहाँ पे, यहाँ पे आप जैसे देखोगे तो यहाँ पे ये करंट गया, ये कोल्ड करंट हो जाएगा। तो आपको ये समझना होगा मूवमेंट ऑफ ओशियन करंट मतलब क्या है कि जो ओशियन करंट है ना, ओशियन के अंदर इस तरह से जो मूवमेंट होता है वाटर का, वाटर मासेस का, ठीक है, तो ये क्या होता है, ये वार्म भी होता है, कोल्ड भी होता है। तो वार्म और कोल्ड ओशियन करंट जो होते हैं तो वो क्या कर रहे हैं, अब जैसा करंट बह रहा होगा उस तरह की वहाँ पे आपको कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलेगी। एक सवाल जो है, क्या है आपकी बुक में, वो जो डब्बे में बताया मैंने कि सवाल कहीं भी आ सकते हैं कि why most of the, uh, most of the deserts are located at the western margin of the continents. Example, example आप देखो यहाँ पे अटाकामा डेजर्ट वगैरह हो गया वेस्टर्न मार्जिन पे, यहाँ पे नमीबिया वगैरह हो गया, यहाँ पे सहारा हो गया, सब वेस्टर्न मार्जिन पे बता रहा हूँ मैं, देख लो आपको हो गया। फिर उसके बाद में क्या और इधर कैलिफोर्निया हो गया वेस्टर्न मार्जिन, फिर इधर थार डेजर्ट देख लो वेस्टर्न मार्जिन, ठीक है। फिर यहाँ पे जो ग्रेट डेजर्ट्स हैं ऑस्ट्रेलिया के, वो सारे कहाँ हैं, वेस्टर्न मार्जिन। अब देखो तो हर वेस्टर्न मार्जिन पे रेड कलर दिख रहा है ना, तो हर, हाँ दिख रहा है, तो हर, नहीं अभी नहीं दिख रहा अच्छे से, ये लो अब दिखेगा, येलो दिखा, हाँ तो येलो भी नहीं दिखा, ब्लू दिखाऊँगा मैं आपको रहूँ। तो हर वेस्टर्न मार्जिन पे जैसे अगर आप देखोगे तो हर वेस्टर्न मार्जिन पे, हम्म ठीक है, तो हर वेस्टर्न मार्जिन पे आपको क्या देखने को मिलते हैं, हर वेस्टर्न मार्जिन पे आपको डेजर्ट देखने को मिलते हैं। तो ऐसा क्यों, सवाल यही पूछा था। तो अब यहाँ पे आपको समझना होगा कि ये जो ओशियन करंट है ना, ये एक नेचर के होते हैं ओशियन करंट। कैसे नेचर के होते हैं ओशियन करंट, कहीं कोल्ड होते हैं तो कहीं वार्म होते हैं। तो वेस्टर्न मार्जिन पे अधिकतर आप जैसे देखोगे तो ये वेस्टर्न मार्जिन पे अधिकतर वार्म ओशियन करंट चल रहे होते हैं, देखो सॉरी कोल्ड ओशियन करंट चल रहे होते हैं। वेस्टर्न मार्जिन पे आप जैसे देखेंगे तो ये कोल्ड ओशियन करंट चल रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि वेस्टर्न मार्जिन पे जो करंट आ रहे हैं वो कहाँ से आ रहे हैं, पोलर एरिया से आ रहे हैं। ये पोलर एरिया से करंट आ रहे हैं तो कैसे होंगे, पोलर एरिया से आ रहे हैं तो ये कोल्ड होंगे। अब जब कोल्ड ओशियन करंट चलेंगे तो कोल्ड ओशियन करंट, अब बताओ पानी ठंडा है तो क्या इवोपरेशन होगा? होगा, लेकिन उसे गर्म करना पड़ेगा। अब ठंडा पानी है तो उसमें उतनी स्पीड से इवोपरेशन नहीं होगा। जब इवोपरेशन नहीं होगा तो क्लाउड फॉर्मेशन नहीं होगा, क्लाउड फॉर्मेशन नहीं होगा तो प्रेसिपिटेशन कहाँ से होगा? देखो बहुत गहरा, गहराई से मैं लेके चल रहा हूँ, आपको डूब मत जाना, मेरा हाथ पकड़ के रखना, ठीक है। मतलब मैं जहाँ जैसा टॉपिक लेके जा रहा है वैसे लेके चल रहा हूँ, लेकिन आपको कंसेप्ट सारे समझ में आएँगे कि किस तरह से
ओशियन करंट जो है, मूवमेंट ऑफ ओशियन करंट जो है वो climate को कंट्रोल करते हैं। तो हियर इज द आंसर, ठीक है। तो ocean currents have a characteristic in themselves. कैसी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है कि कुछ ओशियन करंट जो होते हैं, ओशियन करंट ही चलना बंद होगा, उन्होंने सर कब से नचा रहे हो, मैं बंद होते हैं, ठीक है। तो ओशियन करंट जो होते हैं, तो ओशियन करंट्स कुछ कोल्ड होते हैं, कुछ वार्म होते हैं। अब जैसे कोल्ड ओशियन करंट है तो कोल्ड ओशियन करंट की क्या कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगी कि कोल्ड ओशियन करंट अपने, आ, उस ओशियन के पूरे रीजन का पानी क्या कर देते, ठंडा कर देते, चिल्ड। तो ठंडा कर देते पानी, अब ठंडा पानी तो इवापोरेशन होगा क्या? नहीं होगा। इवापोरेशन नहीं होगा तो क्लाउड फॉर्मेशन, प्रेसिपिटेशन कुछ नहीं होगा। इसी कारण से, अ, तो वेस्ट, इसी कारण से क्या होगा कि वेस्टर्न मार्जिन जो भी होंगी, तो वेस्टर्न मार्जिन पे क्या देखने को मिलेगा, प्रेसिपिटेशन नहीं हो रहा तो क्या बनेगा, डेजर्ट बनेगा। तो करंट ने क्या कर दिया है, climate को कंट्रोल कर लिया है। समझ में आया, ओशियन करंट ने climate को कंट्रोल कर लिया है। I hope you are getting the idea, how wonderful concept is it, isn't it और नॉट, बताओ जल्दी से मुझे। तो इस तरह से क्या है कि चीजें जो होती हैं, चीजें बहुत कनेक्टेड होती है, बस हमें गहराई से पढ़ना होता है। समझ में आया? और हाथ पकड़ के जाना, गहराई में तो डूब जाओगे। समझ में आया? तो इस तरह से climate कंट्रोल्स में मूवमेंट ऑफ ओशियन करंट भी होते हैं इंपॉर्टेंट, जो क्या कर रहे हैं, जो कहीं ना कहीं climate को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। समझ में आ गई चीजें यहाँ तक? तो climate कंट्रोल में एक और बचा है, अब बचा है रिलीफ, ठीक है। रिलीफ और पढ़ो और अपने आप को रिलीफ दो। कैसे? रिलीफ का मतलब क्या होता है? रिलीफ मतलब कि टोपोग्राफी कैसी है, मतलब वहां पे पहाड़ है कि प्लेटू है कि प्लेन एरिया है, क्या है। अब मैंने अब जब ये बोला माउंटेन प्लेटू प्लेन, तो कोई ऐसा तो नहीं सर क्या होता है ये माउंटेन प्लेटू प्लेन, ठीक है। माउंटेन प्लेटू प्लेन में कंफ्यूज नहीं होना, हमने फिजिकल फीचर्स ऑफ इंडिया में सब पढ़ा है। अब अगर कंफ्यूज हो रहा हो तो अच्छे से पिटाई लगा दूंगा मैं, ठीक है। तो अब जैसे अगर हम यहां देखें व्हाट इज रिलीफ, तो व्हाट इज रिलीफ में relief refers to the topography, ठीक है। टोपोग्राफी, टोपोग्राफी की बात करें कि वहां पे किस तरह का फिजिकल फीचर आपको देखने को मिल रहा है। तो relief too plays a major role in determining the climate of a place. Relief से क्या होता है, किसी भी जगह के climate को आप डिटरमाइन कर सकते हो। कैसे climate को डिटरमाइन कर सकते हो? तो जैसे physical feature control the climate of an area, how? For example high mountains act as a barrier for cold और हॉट विंड्स। एक एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे बहुत अच्छा देता हूं, जैसे रिलीफ फीचर कैसे किसी भी जगह के climate को दिख रहा है, ठीक है, अरे बहुत अच्छा दिख रहा है, ठीक है, कि रिलीफ फीचर किसी भी त-, किसी भी जगह के climate को कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं, कैसे कंट्रोल करते हैं। तो फॉर एग्जांपल क्या है कि आप अगर हिमालयाज की बात करते हो तो हिमालयाज रिलीफ फीचर है, ठीक है, हिमालयाज रिलीफ फीचर है। अब हिमालयाज यहां पे है, इस कारण से क्या होता है कि जो ऊपर से चाइना में से हवा आती है ना, चाइना से या फिर कह लो क्या है कि जो कोल्ड, अ, विंड्स आती है कहां से, अ, टेम्परेट रीजन से, टेम्परेट रीजन से जो कोल्ड विंड्स आ रही हैं, तो वो कोल्ड विंड्स को हिमालयाज क्या है, हिमालयाज गार्ड की तरह ऐसे खड़े हुए हैं कि आने दो, और वो क्या कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं। इस कारण से कोल्ड विंड्स जो है इंडिया में एंटर नहीं करती है किस समय पे, विंटर्स के टाइम पीरियड में।
Though winters are cold in India, ठीक है, विंटर्स मतलब ऐसे कोल्ड भी नहीं होते, warm days and cold night होती है विंटर्स में इंडिया में, ठीक है। लेकिन अगर ये कोल्ड विंड्स घुस गई होती इंडिया में, ठीक है, जो पोलर विंड्स ऊपर से चल रही होती है वो अगर घुस गई होती इंडिया में ना, तो बर्फ के वो स्नोमैन बना रहे होते, खेल रहे होते आप, समझ में आया? और कुछ लोग बोल रहे वाह सर कितनी अच्छी बात होती, वाह वाह कुछ नहीं होता। यहाँ पे आप देखते हो इंडिया का पूरा का पूरा क्लाइमेटिक सिचुएशन बिगड़ जाता, बदल जाता, जैसे आज हम देख रहे हैं एग्रीरियन कंट्री में कुछ भी नहीं होता, ठीक है। तो माउंटेन्स ने क्या कर दिया इंडिया के लिए, इंडिया के लिए क्लाइमेटिक, अ, कह सकते हैं क्लाइमेटिक कंट्रोल का एक काम किया है। रिलीफ फीचर ने climate को कंट्रोल किया है इंडिया के, समझ में आया? और इसीलिए देखो अब लो, मतलब लोग लॉजिक नहीं समझते। हम क्या करते हैं, हमारे, हमारे कल्चर में हम क्या देखते हैं कि हमारे कल्चर में हम पेड़ों को पूछते हैं, पहाड़ों को पूछते हैं, तो कारण है उसके पीछे का। हिमालयाज नहीं होते तो things would have been very different, ठीक। तो इस तरह से Himalayas are acting as bodyguards for India, समझ में आया? बॉडीगार्ड है ज्योग्राफिकल सेंस में भी और स्ट्रेटेजिकल सेंस में भी। स्ट्रेटेजिकल सेंस में ऐसे अगर हिमालयाज नहीं होते तो कितने ही चाइनीज घुस गए होते इंडिया में, वो तो हिमालयाज है, इतने ऊपर चढ़ते चढ़ते बर्फ बन जाएगी उनकी, ठीक है। तो ये पॉइंट समझ में आया, ये पॉइंट ध्यान रहेगा। तो ये हो गया कि किस तरह से रिलीफ जो है, तो रिलीफ फीचर्स क्या करते हैं, रिलीफ फीचर्स क्लाइमेटिक कंट्रोल, मतलब climate को कंट्रोल कर रहे हैं। क्लियर हुआ? और देखो तो विंडवर्ड साइड कॉज प्रेसिपिटेशन। अब क्या होता है, जैसे माउंटेन्स की अगर बात करें तो माउंटेन्स बैरियर का काम करते हैं, उसी के साथ साथ क्या है कि अब ये वेस्टर्न घाट है, मान लो जैसे ये वेस्टर्न घाट है ना, ये वेस्टर्न घाट पड़ा फिजिकल फीचर्स में, तो वेस्टर्न घाट में क्या होता है, वेस्टर्न घाट में वेस्टर्न घाट का जो westward side, westward, western slope है या फिर जो विंडवर्ड साइड है, मतलब जिधर से हवा टकराएँगी तो इधर तो खूब बारिश होती है, ठीक है। तो विंडवर्ड साइड जो है तो कॉजेस प्रेसिपिटेशन रिलीफ के कारण ही हुआ, रिलीफ ने climate को कंट्रोल किया। वैसे अगर देखोगे लीवर्ड साइड जो है तो इधर सूखे ही बैठे हैं, पानी की तलाश में बेचारे बच्चे प्यासे ही बैठे हैं, ठीक है। तो लीवर्ड साइड जो है माउंटेन की वो, वो जो रहती है इट रिमेन्स रिलेटिवली ड्राई। तो फिर क्या हो गया, फिर रिलीफ फीचर ने क्या किया, climate को कंट्रोल किया है, इन्फ्लुएंस किया। तो इस तरह से आपको ये समझना होगा कि रिलीफ भी क्या हो जाता है, climate कंट्रोल का इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है। अब मैंने आपको क्लाइमेटिक कंट्रोल जो है या फिर climate कंट्रोल्स के जितने भी फैक्टर्स थे वो समझा दिए। जैसे आप इंडिया में देखोगे तो ये माउंटेन्स हैं, यहाँ पे Himalayas, Himalayas are acting as the bodyguard for our country. समझ में आ गया? चलो, तो ये हमने क्या देखा अभी तक, अभी तक जो हमने देखा वो climate कंट्रोल इन जनरल देखा कि, अ, climate कंट्रोल से इन जनरल में आपने देख लिया कि कौन-कौन से फैक्टर है, लैटिट्यूड है, एल्टीट्यूड है, प्रेशर एंड विंड सिस्टम है, रिलीफ फीचर को आपने देख लिया, आपने ओशियन करंट्स को देख लिया, तो ये सारा सब कुछ इन जनरल पढ़ा, इन जनरल, ठीक है। अब हम क्या पढ़ रहे हैं, factor affecting India's climate, India के climate, लैटिट्यूड नहीं सिर्फ इंडिया, ठीक है, इंडिया के climate को स्पेसिफिकली अगर हम बात करें कि इंडिया के climate को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पे दिया है latitude, altitude, pressure and winds. और प्रेशर एंड विंड्स में तीन सब हेडिंग दी है, क्या क्या दी है तीन सब हेडिंग, तो pressure and surface winds, upper air circulation, western cyclonic disturbances and tropical cyclone. तो मैं सारी चीजें समझाता हूं आपको। अब हम क्या पढ़ रहे हैं, देखो क्वेश्चन ध्यान रखना, क्वेश्चन आएगा what are the determinants of climate controls, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट्स ऑफ climate कंट्रोल में आप वो पूरे छह के छह लिख दोगे, उन छह में से कोई एक भी उठा के पूछ लिया जाए अगर आपसे, से फॉर एग्जांपल आपसे यही पूछ लिया कि how the
Pressure and wind system influences और controls the climate of any area. तो आप बताएँगे कि क्या होता है कि प्रेशर और विंड सिस्टम के अकॉर्डिंग क्या होता है, winds move from high pressure to low pressure, ठीक है, और वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर से क्या होता है कि it influences the rainfall and the amount of temperature, uh, temperature and the amount of rainfall. तो वो हर चीज की अंडरस्टैंडिंग देते चल रहा हूँ मैं आपको, वही कह रहा हूँ वन शॉट रिवीजन में आपको ऐसा नहीं होगा कि आप दौड़ा दिया बस, ठीक है, कॉम्प्रिहेंसिव में आपको पिक्चर समझाते चलूँगा, तो बस समझते चलना मेरे साथ। समझ में आ गया वहाँ क्या क्वेश्चन बनेंगे, सब टॉपिक से भी बन सकते हैं, बड़ा क्वेश्चन भी बन सकता है। क्लियर हुआ? अब आगे अगर बढ़ते हैं हम तो फैक्टर्स अफेक्टिंग इंडियाज climate, ठीक है, इंडिया के climate को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट कर रहे हैं किस तरह से। तो अगर लैटिट्यूड की बात करें तो India's climate depend on its latitudinal extent. India का लैटिट्यूडनल एक्सटेंट याद करो चैप्टर 1 जरा, 37 से 8 डिग्री 4 मिनट्स तक है, ठीक है, इतना लंबा लैटिट्यूडनल एक्सटेंट है हमारा, ठीक। अब इतने लंबे लैटिट्यूडनल एक्सटेंट में जैसे आप देखोगे तो इंडिया को आप लगभग लगभग बीच में से दो पार्ट में बांट सकते हो, इक्वल हाफ्स में, टू इक्वल हाफ्स में। कौन बांटता है इंडिया को टू इक्वल हाफ्स में? मन में आंसर आना चाहिए फटाफट, ठीक है। Which latitude is dividing India into almost two equal halves, तो यहाँ पे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आंसर आता है। अभी जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे जैसे हम क्या देखते हैं इंडिया में ट्रॉपिकल टाइप ऑफ climate है, और इंडिया से मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर देखोगे तो सब ट्रॉपिकल टाइप ऑफ climate है। तो इस तरह से अगर सवाल बनता है आपको क्या कि what are the factors affecting India's climate, तो पहली चीज क्या हो जाएगी लैटिट्यूड, क्योंकि आप देखोगे तो लैटिट्यूडनली अगर आप देखोगे तो इंडिया में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इंडिया को दो हिस्सों में डिवाइड करता है। Tropic of Cancer divides country into almost two halves, ठीक है, तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कंट्री को ऑलमोस्ट टू हाफ्स में डिवाइड कर रहा है, ठीक। अब part lying south to the tropic of Cancer, वहाँ पे ट्रॉपिकल climate देखने को मिल जाएगा। पार्ट लाइंग, uh, नॉर्थ, ठीक है, ठीक है, part lying north of the north of the tropic of Cancer sub tropical climate देखने को मिल जाएगा। समझ में आया? तो इस तरह से ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल climate इन्फ्लुएंस हो रहा है, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल climate आपको इंडिया में देखने को मिल रहा है उसकी लैटिट्यूडनल एक्सटेंट के कारण, कि लैटिट्यूडनल एक्सटेंट जो है तो आपको ट्रॉपिकल एरियाज, ट्रॉपिकल लैटिट्यूड्स भी मिलेंगे, सब ट्रॉपिकल भी मिलेंगे। ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल समझते हो ना, तो ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल में क्या है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच का ये ट्रॉपिकल कहलाता है, ठीक है। फिर 20 डिग्री से 40 डिग्री तक सब ट्रॉपिकल कहलाता है। तो इसमें थोड़ा सा ट्रॉपिकल मतलब ये, ये ट्रांजिशन जोन है, तो इस जोन में ये जो सब ट्रॉपिकल जोन रहता है, सब ट्रॉपिकल जोन में आपको क्या देखने को मिल जाता है कि कुछ कैरेक्टरिस्टिक ट्रॉपिकल के भी लेता है, कुछ टेम्परेट के भी ले लेते हैं, ठीक है, कुछ दे दे तो कुछ दे दे, इस टाइप से। समझ में आया? ये हो गया। अब फैक्टर्स अफेक्टिंग इंडियाज climate में एल्टीट्यूड की अगर बात करें, ठीक है, एल्टीट्यूड की अगर बात करें तो इंडिया में एल्टीट्यूडनल वेरिएशन, एल्टीट्यूड मतलब क्या है, distance from the surface, distance from the surface कि आप जमीन से ऊपर जा रहे हो तो वो एल्टीट्यूड होता है आपका, समझ में आया? अब एल्टीट्यूड के हिसाब से अगर आप देखोगे तो we know how the altitude controls the climate of an area. ये हमने सीख लिया था कि as we go up the temperature decreases, temperature decrease हो जाता है, तो इस तरह से क्या होता है, एल्टीट्यूड जो है किसी भी जगह के climate को इन्फ्लुएंस करता ही करता है। How does it affect the climate of India, India में कैसे अफेक्ट करता है एल्टीट्यूड? तो इंडिया में आप देखेंगे तो इंडिया में कुछ जगह ऐसी भी है कि मतलब जैसे कोस्टल रीजन जो है, प्लेन एरिया जो है, ठीक है, डेल्टा जहाँ बन रहे हैं, तो वहाँ आप क्या देखेंगे, वहाँ पे सी
सी सरफेस लेवल जो है ना, सी सरफेस लेवल से मात्र 10 मीटर, ठीक है, 10 मीटर हाइट है एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड 10 मीटर है मात्र इतना, ठीक है, कोई डिफरेंस नहीं है। और वहीं पे आप जैसे देखोगे तो इंडिया में आप 8000 9000 मीटर तक की एल्टीट्यूड देख लोगे, आठ नौ हजार तो बहुत ज्यादा हो गया, जैसे 8000 मान लो कि माउंटेन पीक जो है, तो एल्टीट्यूडनल वेरिएशन देखने को मिल रहा है आपको कि कहीं पे सरफेस लेवल से मात्र 10 मिनट 10 मीटर तक की हाइट है। What is altitude? Height from the surface. तो हाइट फ्रॉम द सरफेस आप देखोगे तो वो 10 मीटर की भी है और 8000 मीटर की भी है। तो इस तरह से आप जैसे देखेंगे, ठीक है, इस तरह से जैसे अगर आप देखेंगे तो we know about altitudinal variation, how altitude controls the climate of an area, और इंडिया के climate को कैसे इन्फ्लुएंस करता है। तो जैसे नॉर्थ में जो हिमालयाज खड़े हैं, ठीक है, एवरेज हाइट जैसे अगर वहां पे बात करें हिमालयाज की तो 6000 मीटर्स बताई जा रही है। तो अब वो एल्टीट्यूड कैसे इन्फ्लुएंस कर रहा है, तो एल्टीट्यूड क्या करता है, जैसे आप देखोगे हाई एल्टीट्यूड से तो रिलीफ से जोड़ के देखो कि वो क्या करते हैं, वो कोल्ड विंड्स को अंदर आने नहीं देते हैं। तो Himalayas prevent the cold winds from Central Asia from entering to the, uh, entering, uh, entering the subcontinent. Because of these mountains, the subcontinent experiences comparatively milder winters compared to the Central Asia. Central Asia में जैसे अगर आप चले जाओगे, गोबी डेजर्ट वगैरह जो है, या फिर कह लो ऊपर उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान वगैरह वाला जो रीजन है, तो वहां लोगों को बहुत ठंड लगती है, मतलब ठंड लगती क्या है इसलिए लग रही है, ठीक। लेकिन इंडिया में क्या है, इंडिया में जो एल्टीट्यूडनल वेरिएशन से आपको हाई एल्टीट्यूड्स वाले पॉइंट्स देखने को मिलेंगे, उन्हें रिलीफ फीचर की कैटेगरी में भी डाल सकते हो आप। तो they are influencing the climate, ठीक है, they are influencing the climate. So in this way the altitude of Himalayas affect the climate of India, very simple, ठीक है। तो इस तरह से क्या कर रहे हैं, एल्टीट्यूड ऑफ हिमालयाज जो है वो climate को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं इंडिया के। समझ में आया ये क्लियर? बॉडीगार्ड है वो। अब अगर आगे बढ़ते हैं तो what are the factors affecting India's climate? Latitude हो गया, एल्टीट्यूड हो गया, तीसरा क्या है? तीसरा है pressure and surface winds. Surface wind लिखा है अभी, प्रेशर और विंड सिस्टम नहीं लिखा, सरफेस विंड। और मैंने तभी बोल दिया था कि एक एक शब्द अच्छे से सुनते चलना। सरफेस विंड मतलब जो जमीन पे चल रही है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर। सरफेस विंड कैसे इन्फ्लुएंस करती है देखो, तो India's climate and associated weather condition in India are governed by the following atmospheric conditions, ठीक है। फॉलोइंग एटमॉस्फेरिक कंडीशंस जो है, तो प्रेशर एंड सरफेस विंड के बारे में पढ़ेंगे हम। अपर एयर कंडीशन नहीं है, अपर एयर सर्कुलेशन है, ठीक है, अपर एयर सर्कुलेशन के बारे में पढ़ेंगे, वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस और ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के बारे में पढ़ेंगे। तो अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन बता रहा हूं मैं आपको, अपर एयर सर्कुलेशन में जेट स्ट्रीम पे क्वेश्चन आ जाता है एक छोटा मोटा, ठीक है, तो जेट स्ट्रीम समझ लेंगे। क्वेश्चन भी बताते चल रहा हूं मैं आपको। प्रेशर एंड सरफेस विंड किस तरह से इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस करता है, राइट, ठीक है, एक्सप्लेन करो क्या, explain how pressure and surface wind पूछ रहे हैं, मतलब वही हाई प्रेशर से लो प्रेशर जो सरफेस पे चल रही है। तो how the pressure and surface wind influences the climate, influences the climate of India, ठीक है, अफेक्ट्स द इंडियाज climate, ये आपको बताना होगा, ठीक है। अपर एयर सर्कुलेशन की अगर हम बात करें तो अपर एयर सर्कुलेशन मतलब ऊपर आसमान में, अपर एयर सर्कुलेशन में किस तरह से, अपर एयर सर्कुलेशन में किस तरह, अपर एयर सर्कुलेशन में जैसे जेट स्ट्रीम के बारे में पढ़ेंगे तो how jet stream is influencing the Jet stream is influencing the climate of India तो आप जैसे देखेंगे जेट स्ट्रीम से ही जुड़ा है वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस। क्या है वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस, ये हम पढ़ेंगे। साथ ही साथ ट्रॉपिकल साइक्लोन्स भी क्या करते हैं, ट्रॉपिकल साइक्लोन्स जो ट्रॉपिकल एरिया में आते हैं, लेकिन वो क्या है, वो एक तरह से आप देखेंगे तो प्रेशर और सरफेस विंड्स का पार्ट हो जाते हैं, या फिर हम क्या कहें तो प्रेशर सिस्टम का पार्ट हो जाते हैं, तो उस कारण से वो भी क्या कर रहे हैं, इंडिया में बारिश लेके आ रहे हैं। तो वो सारी चीजें समझते हैं, ठीक है, वो सारी चीजें समझते हैं। तो India lies in the region of north easterly winds. ये नॉर्थ ईस्टर्ली क्या होता है, ठीक है, वेस्टर्ली क्या होता है, ये जरा इस पे थोड़ा सा गौर करो अब, ठीक है। तो जैसे अगर हम देखें, ये क्या हो गया, जीरो डिग्री हो गया, ठीक है, ये जीरो डिग्री हो गया, ये हम बना देते हैं approx thirty degree, fine, approx thirty degree बना देते हैं, इधर भी अप्रॉक्स थर्टी डिग्री बना देते हैं। अब वही पिक्चर का हीरो कौन, सोलर इंसुलेशन। बोलो सर आप हीरो बना के मानोगे सोलर इंसुलेशन को, तो सोलर इंसुलेशन डायरेक्ट आती है। यहां क्या रहेगा, यहां हमेशा रहेगा लो प्रेशर, ठीक है, लो प्रेशर हो गया। अब कहीं तो ये लो लो प्रेशर से क्या होगा, देखो लो प्रेशर से एयर मासेस ऊपर उठी, उठी, ऊपर उठी, क्या हो गया फिर, जैसे आप देखेंगे तो एक तरह से ऊपर उठने के बाद में वो एक तरह से डाइवर्ज हो जाती है। डाइवर्ज होने के बाद में क्या करेगी, कहीं तो सबसीड करेंगी, सबसीड कर गई, ठीक है, डाइवर्ज हो गई, सबसीड करेंगी, सबसीड कहां करेंगी, जहां सबसीड करेंगी वहां क्या होगा, हाई प्रेशर होगा, फाइन, हाई प्रेशर होगा। अब विंड्स जो है कैसी चलती है, तो ये तो क्या हो गया, ये मैंने आपको जो ऊपर पूरा कार्यक्रम बताया, ये अपर एयर सर्कुलेशन है, ये अपर एयर सर्कुलेशन है, जमीन पे नहीं हो रहा ना, अपर एयर सर्कुलेशन हो रहा है। तो क्या हो रहा है, air masses are rising, converging and diverging, ये अपर एयर सर्कुलेशन है। सरफेस विंड्स कैसी दौड़ लगाएंगे, तो सरफेस विंड्स हाई प्रेशर से लो प्रेशर दौड़ लगाएगी, ऐसी हाई प्रेशर से लो प्रेशर। अभी मैंने सीधी बना दी, लेकिन सीधी नहीं होती है, वो क्या करती है, टिल्ट कर जाती है इस तरह से, ठीक है, कोरियोलिस फोर्स काम करता है, भी बताऊंगा मैं। तो इस तरह से क्या होता है, ऐसे विंड्स मूव करती है, ठीक है, ऐसे विंड्स जो है वो क्या करती है, हाँ, ऐसे विंड्स जो है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर इस तरह से मूव करती हैं, ठीक है, और वो क्या होती है, थोड़ी सी इस तरह से आप देखेंगे तो डाइवर्स कर जाती है, डाइवर्स कर जाती है। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आप जैसे देखोगे तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में किधर गई, राइट की तरफ, और सदर्न हेमिस्फीयर से जाती है लेफ्ट की तरफ। क्यों, कैसे, कोरियोलिस फोर्स में बताता हूं अभी, चिंता ना करो, समझ में आया। तो अब हाँ, जो मैं बता रहा था आपको विंड्स के नाम बता रहा था, तो India lies in the north easterly winds, ठीक है, in the region of north easterly winds, ठीक। ये कार्यक्रम समाप्त कर दूं, आगे ना समझ में लो प्रेशर हाई प्रेशर की कहानी। तो अब अगर हम जैसे देखें इंडिया कहां है, तो हमारा प्यारा भारत जो है वो यहां पे है, ठीक है, हमारा प्यारा भारत ये रहा। अब इंडिया में कैसी विंड्स चल रही होंगी, आपको पता है हाई प्रेशर यहां था, लो प्रेशर यहां था, तो आपको ये भी पता है कि विंड्स ऐसी चल रही होंगी इंडिया में, इस तरह से, ठीक है, इस तरह से विंड्स चल रही होंगी। तो ये जो विंड्स है, ये विंड्स क्या कहलाती है, नॉर्थ, ठीक है, नॉर्थ क्या कहलाती है, ईस्टर्ली विंड्स, नॉर्थ ईस्टर्ली। देखो मैंने पूंछ पकड़ के नामकरण करने का तरीका सिखाया आपको, किसी भी विंड का नाम पता करना है तो उसकी पूंछ जिस ब्रैकेट में आ रही है, इस ब्रैकेट में आ रही है, तो ये ब्रैकेट क्या हो गया, नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया। तो नॉर्थ और ईस्ट के बीच में आ रही है ना, तो नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स है, इसकी पूंछ यहां आ रही है, तो ये नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स जो है, समझ में आया, नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स जो है, तो नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स वाले रीजन में आता है इंडिया। समझ में आ गया नॉर्थ ईस्टर्ली क्या है, क्यों, क्योंकि अब देखो जैसे यहां लो प्रेशर बन रहा है, अगर सदर्न हेमिस्फीयर में जाएंगे, ओ सॉरी लो प्रेशर, ठीक है, यहाँ जैसे लो प्रेशर बन रहा है, ये लो प्रेशर बन गया यहाँ, तो यहाँ हाई प्रेशर बनेगा। अब क्या होगा, यहाँ पे विंड्स कैसी चलेंगी, इधर हाई प्रेशर से लो प्रेशर, और सदर्न हेमिस्फीयर में जो है तो वो क्या करती है, लेफ्ट की तरफ टिल्ट करती है। तो यहाँ पे किस तरह की विंड आ रही है, यहाँ पे जैसे अगर आप देखो, विंड का नाम नहीं पता आपको, मुझे भी नहीं पता, चलो नाम पता करते हैं। तो क्या है, ये कौन सा ब्रैकेट आ रहा है ये वाला, तो ये वाला ब्रैकेट जो गया साउथ ईस्टर्ली विंड्स हो गई। तो इंडिया तो नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स वाले एरिया में आता है, ठीक है, समझ में आया नॉर्थ ईस्टर्ली क्या होता है, वेस्टर्ली क्या होता है, क्लियर, कंसेप्ट क्लियर करते चलना, बस ऑब्जेक्टिव यही है, ठीक है। तो अब देखो क्या हो रहा है, तो they blow south and get deflect to the right due to the Coriolis force and move on towards equatorial low pressure area, carries very little moisture. According to this, India should be arid land and low rainfall should be there, but it is not so. Why? अब ये मैंने पूरा पढ़ दिया क्योंकि इसमें किताबों में कुछ नहीं रखा, मैं आपको समझाता हूं। तो कहानी ऐसी चल रही है कि वही है, हीरो तो सेम ही रहेगा ना, सोलर इंसुलेशन आती रहेगी, ठीक है, सोलर इंसुलेशन आती रहेगी। अब अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, तो समझते चलना चीजों को। ये लो प्रेशर था, ठीक है, यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा था आपको, लो प्रेशर देखने को मिल रहा था, यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा था हाई प्रेशर, ठीक है, यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा था हाई प्रेशर। अब क्या हो रहा है, विंड हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलेगी, लेकिन ये सीधी सीधी नहीं चलती है, क्यों, बिगड़ी हुई है। बिगड़ी हुई कैसे है, तो ये क्या करती है, ये डिफ्लेक्ट करती है किस तरफ, डिफ्लेक्ट करती है राइट की तरफ। क्यों डिफ्लेक्ट करती है, क्योंकि इस पे काम कर रहा होता है कोरियोलिस फोर्स। कोरियोलिस फोर्स क्या होता है, सवाल आता है एग्जाम में भी और आपके मन में भी। कोरियोलिस फोर्स मतलब क्या है, एक एपेरेंट फोर्स है, मतलब कोई दिख नहीं रहा है, पहुंच मत जाना ढूंढते ढूंढते कि हम देख के आएंगे सर कहां है कोरियोलिस फोर्स, दिखता नहीं है। एपेरेंट फोर्स है, काम कर रहा होता है अर्थ के ऊपर। क्या होता है, अर्थ रोटेट कर रहा है, ठीक है, अर्थ जो है, जैसे अगर आप देखोगे तो अर्थ क्या कर रहा है, इस तरह से अर्थ रोटेट कर रहा है, ठीक है। अब मैं उलझ गया हूं माइक में और फाइन, तो अब देखोगे तो अर्थ ऐसा रोटेट कर रहा है। अब अर्थ जब रोटेट करता है ना, तो अर्थ रोटेट करना एक अलग चीज है, फाइन। अब अर्थ के ऊपर आप climate में जैसे देखोगे तो विंड्स मूव कर रही है, ऐसे विंड मूव कर रही है यहाँ पे, लेकिन अर्थ रोटेट कर रहा है। तो क्या हो रहा है, आप जैसे मान लो मैं रोटेट करूंगा तेजी से और मेरे हाथ में एक रुमाल है, इस रुमाल को मैं छोड़ूंगा तो क्या होगा कि जैसे आपने देखो ना गाड़ी वगैरह पे या फिर मैरी गो राउंड पे आप झूले पे बैठे हो, तो आप जब रोटेट करते हो और आपके पास से कुछ सामान निकलता है अगर हाथ से, तो वो क्या करता है, डिफ्लेक्ट करता है। डिफ्लेक्ट क्यों कर रहा है, क्योंकि उसके ऊपर कोरियोलिस फोर्स काम कर रहा होता है। वेरी सिंपल एग्जांपल, अपना रुमाल गिरा के देखना कल स्कूल से आते समय, ठीक है, मम्मी घर पे पीटेगी वो बात अलग है। तो अब क्या होता है, जो आप रुमाल गिराते हो चलती गाड़ी पे से, बस में से, तो वो क्योंकि बस की अपनी एक क्या है वेलोसिटी है, वो अपनी एक स्पीड से चल रही है, तो वो क्या होता है पीछे की तरफ डिफ्लेक्ट होता हुआ दिखेगा आपको, ठीक है। वही चीज यहां पे भी होती है कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड तो आ रही है, लेकिन ये विंड क्या होती है, विंड डिफ्लेक्ट होती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर एक एपेरेंट फोर्स काम कर रहा होता है, which is not visible but which is working on the velocity, ठीक है, ऑफ the earth. तो उस कारण से क्या होता है, मूविंग अर्थ, रोटेटिंग अर्थ, तो उस कारण से वो डिफ्लेक्ट करता है। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में वो राइट की तरफ डिफ्लेक्ट करता है। अब देखो राइट की तरफ डिफ्लेक्ट करने का कारण सिंपल सा उसका क्या कि विंड जिधर जा रही होती है और जिस, क्योंकि अर्थ तो ऐसा मूव कर रहा है, ईस्ट से वेस्ट जा रहा है ऐसा गोल गोल, ठीक है। तो आप जैसे अगर आप देखोगे तो क्या है, वेस्ट से ईस्ट आ रहा है अर्थ तो, ठीक है। तो यहां पे आप जैसे देखेंगे तो क्या हो रहा है कि अर्थ आगे निकल जाता है, ऐसा समझो ये वाला पॉइंट जो है दो पॉइंट है फॉर एग्जांपल, एक पॉइंट ये, एक पॉइंट ये है, अब दोनों एक साथ घूमेंगे तो ये वाला पॉइंट जो, क्योंकि इक्वेटर बड़ा है, यहाँ डायमीटर बड़ा है ना, तो ये वाला पॉइंट आगे निकलेगा, ये वाला पॉइंट पीछे रहेगा, तो ऐसा आपको डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। समझ में आया? वैसे ही क्या होगा, अब क्योंकि विंड इधर से इधर चलेगी तो अब रोटेशन तो ऐसे ही हो रहा है ये वाला, ठीक है, तो अब क्या होगा कि ये वाला पॉइंट आगे निकलेगा, ये वाला पॉइंट पीछे रह जाएगा, तो डिफ्लेक्शन आपको कैसे देखने को मिलेगा, ऐसे देखने को मिलेगा। समझ में आया? सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट की तरफ डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है। सिंपल वही है, एपेरेंट फोर्स काम कर रहा होता है जिसका नाम है कोरियोलिस। क्लियर हुआ? तो ये वाली कहानी चल रही है, ठीक है, ये वाली कहानी चल रही है। तो बता क्या रहा था मैं, हाँ, हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड चल रही है, इस तरह से डिफ्लेक्ट कर रही है, कौन सी, नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स। समझ में आया? अब देखो क्या है, अब ये क्या कहा, कहा गया है आगे उसमें कि जब इंडिया पूरा का पूरा नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स वाले रीजन में आता है, ठीक है, India lies in the region of north easterly winds, तो क्या होगा कि यहाँ पे जो नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स चलेंगी ना, ये नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स जो चल रही होंगी तो ये तो ड्राई विंड्स होंगी, क्योंकि ऊपर चाइना, तिब्बत वगैरह वहाँ से जब ये विंड्स आ रही होंगी तो अपने साथ क्या लेके आ रही होंगी, ठीक है, सूखी हवाएँ हैं, तो वो वहाँ से जब विंड्स आ रही होंगी तो अपने साथ मॉइस्चर लेके नहीं आ रही होगी। ये बात अलग है वायरस ला सकती है, ठीक है, लेकिन मॉइस्चर तो लाके नहीं, लेके नहीं आएगी। अब जब मॉइस्चर लेके नहीं आएँगी तो इंडिया में प्रेसिपिटेशन नहीं होना चाहिए, इंडिया में बारिश होना ही नहीं चाहिए, समझ रहे हो, इंडिया में बारिश होना ही नहीं चाहिए क्योंकि ये ड्राई विंड्स आ रही है, लेकिन इंडिया में बा-, बारिश तो होती है, ठीक है, तो यही यहाँ पे बोला है। तो अब ये कोरियोलिस फोर्स के कारण डिफ्लेक्ट होती है, ठीक है, move towards the equatorial low pressure area. Equatorial low pressure area से यहाँ पे क्या तात्पर्य है कि विंड्स जो आ रही है तो ये विंड्स किधर जा रही है, ये इक्वेटर की तरफ जा रही है ना, इक्वेटोरियल लो प्रेशर एरिया की तरफ जा रही है। तो ये विंड्स जब आ रही है तो ये carries very little moisture, this winds, these winds carry very little moisture and according to this India should be arid land and low, uh, rainfall should be there, ठीक है, मतलब यहाँ पे रेनफॉल होना नहीं चाहिए, कम होना चाहिए, लेकिन ये केस नहीं है। क्यों? क्योंकि इंडिया में तो भरपूर बारिश होती, इतनी बारिश होती लोग डूब जाते हैं। ये समझ में आया? अब देखो मैंने डायग्राम आपको सारे बता दिए, तो अब ये हाई है, हाई से क्या है, नॉर्थ ईस्टर्ली ट्रेड विंड्स चल रही है, ठीक है, ये साउथ ईस्टर्ली ट्रेड विंड्स चल रही है, ये कन्वर्ज होती है कहाँ पे, इक्वेटर पे। अब इंडिया जो है तो जैसे अफ्रीका, अफ्रीका के बाजू में इधर इंडिया भी है, ठीक है, तो इंडिया पूरा का पूरा यहाँ पे आप जैसे देखोगे तो क्या है, इस रीजन में आ रहा है, नॉर्थ ईस्टर्ली ट्रेड वाले रीजन में आ रहा है। तो कायदे से क्या होगा कि ये, ये विंड जो ऊपर से आ रही है ड्राई विंड्स हैं, तो इसके अंदर मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, पानी नहीं गिरना चाहिए। लेकिन पानी गिरता है, क्यों गिरता है पानी? तो पानी क्यों गिरता है चलो वो समझते हैं। कोरियोलिस फोर्स भी समझ में आया ना, तो it is force responsible for the deflection. मैं आपको डेफिनेशन देते चल रहा हूं, इसके नोट्स भी डाल दूँगा मैं टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है। साथ ही साथ आप क्या कर लेना, साथ ही साथ स्क्रीनशॉट भी ले लो अगर लगता है तो। तो it is a force responsible for deflection of winds towards the right in northern hemisphere and towards the left in southern hemisphere due to the difference in linear velocity of earth's rotation and its atmosphere. तो एटमॉस्फेयर की लीनियर वेलोसिटी अलग है और अर्थ जो रोटेट करा उसकी, देखो ये वाला पॉइंट है, ये दोनों पॉइंट एक ही लेवल पे है, लेकिन ये वाला पॉइंट आगे पहले खिसकेगा, लीनियर वेलोसिटी अर्थ के एटमॉस्फेयर की और अर्थ की दोनों की अलग-अलग होती है, ठीक है। इस कारण से क्या होता है, नदर्न हेमिस्फीयर में राइट की तरफ डिफ्लेक्शन होता है, सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट की तरफ डिफ्लेक्शन होता है, सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट की तरफ डिफ्लेक्शन होता है, ठीक है। कभी ये मैरी गो राउंड में भी देखना है, ऐसा एक वो एग्जांपल उसका भी रहता है। क्या हो रहा है कि इसकी एक लीनियर वेलोसिटी है और एक बॉल की लीनियर वेलोसिटी अलग-अलग है, तो
डिफरेंस जो रहता है लीनियर वेलोसिटी में, उसके चलते क्या आपको देखने को मिलता है, डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है, कोरियोलिस फोर्स। मिल गई डेफिनेशन? हाँ, तो बता, सवाल अभी वही है कि फिर जब ड्राई विंड्स चल रही है, ये विंड्स जो इंडिया में चलेगी तो वो तो क्या है, जमीन पे से आ रही है, चाइना वाइना से, तो पानी कहाँ से लाती है, इंडिया में बारिश कैसे हो जाती है, ठीक है। तो the climatic conditions over India is unique, ठीक है, मतलब क्या है, आप थोड़ा रिकॉल करो, कनेक्ट करो, क्या बताया था मानसून का मतलब क्या होता है, सीजनल रिवर्सल ऑफ विंड्स। तो ये विंड्स जो नॉर्थ ईस्टर्ली चल रही होती है ना, ये हमेशा नहीं चल रही होती, इसका हर सीजन टू सीजन क्या होता है, रिवर्सल होता है। तो ये ऊपर से आ रही है तब तो ड्राई रहेगी, लेकिन यही विंड्स अगर नीचे से आ जाएगी तो पानी लेके आएगी, ठीक है। चलो नीचे से लाते हैं अब। तो the climatic conditions over India is unique during, uh, uh, मतलब difference during winter and summer. Summer के टाइम पीरियड में क्या होता है, देखो नॉर्मल सीजन में जैसे अगर हम आपको बताएँ तो ये हो गया आपका अर्थ, ठीक है, और पिक्चर का हीरो, ठीक है। तो वो वहाँ पे आप जैसे देखोगे सोलर इंसुलेशन नॉर्मल केस में जैसे अगर आप देखेंगे आ रही है, तो नॉर्मल केस में क्या रहेगा कि ऐसी विंड्स, मतलब ये लो प्रेशर, यहाँ हाई प्रेशर था, ठीक है, यहाँ लो प्रेशर था, तो आप जैसे देखेंगे तो नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स इस तरह से क्या होगी, इक्वेटोरियल एरिया में कन्वर्ज होगी और ब्ला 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 वही कहानी चलती रहेंगी, ठीक है। ये नॉर्मल सिचुएशन में है, नॉर्मल सिचुएशन में है। अब लेकिन क्या होता है, समर्स जब आ जाते हैं ना, तो समर्स में क्या होता है कि पूरा का पूरा बेल्ट शिफ्ट हो जाता है। अभी आप आईटीसीजेड के बारे में पढ़ोगे आगे तब और क्लियरिटी मिल जाएगी, घबराना मत, तब और क्लियरिटी मिल जाएगी, लेकिन अभी मैं समझा रहा हूं। समर्स के टाइम में क्या होता है पता है, समर्स के टाइम में सोलर इंसुलेशन जो है ना, पिक्चर का हीरो सूरज ही रहेगा, तो सोलर इंसुलेशन डायरेक्ट कहाँ तक पहुँच जाती पता है, डायरेक्ट पिक्चर, अ, मतलब सोलर इंसुलेशन डायरेक्ट पहुँच जाती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, मतलब 23 एंड हाफ डिग्री तक पहुँच जाती है। अब जब डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन यहाँ तक होती है तो क्या होता है कि ये जो लो प्रेशर यहाँ बनता था ना, ये लो प्रेशर उठ के कहाँ जाएगा, जमीन नहीं कहीं जा रही है, जगह कहीं नहीं जा रही है, बस सोलर इंसुलेशन चेंज हुई है और उस सोलर इंसुलेशन के कारण पूरे के पूरे प्रेशर बेल्ट जो है ना, पूरे के पूरे प्रेशर बेल्ट जो है वो क्या शिफ्ट होने लगते हैं ऊपर की तरफ। तो यहाँ मतलब ये जो लो प्रेशर यहाँ बनता था इक्वेटर पे, वो लो प्रेशर एरिया अब यहाँ शिफ्ट हो जाएगा और ये हाई प्रेशर एरिया अब कहाँ चले जाएगा, हाई प्रेशर एरिया और ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। तो अब जब यहाँ लो प्रेशर एरिया बन गया ना, तो ये जो विंड्स थी कौन सी वाली, साउथ ईस्टर्ली, ये ऐसे डाइवर्ट होके लो प्रेशर की तरफ अट्रैक्ट होती है, ठीक है, लो प्रेशर की तरफ अट्रैक्ट होती है। और जब नीचे से विंड्स जाएँगी, तो मैंने अभी बताया ना, ऊपर से विंड्स आएँगी तो, तो मॉइस्चर लेडन रहेंगी, लेकिन जब नीचे से जाएँगी मतलब मॉइस्चर डिप्राइव्ड रहेगी, ऊपर से आ रही है जो नॉर्थ ईस्टर्ली थी, जो चाइना वाइना से आ रही थी, सूखी हवाएँ थी। लेकिन जब क्या होता है प्रेशर कंडीशन शिफ्ट होती है, लो प्रेशर बेल्ट जो है तो कहाँ पे आ जाता है, गंगा प्लेन्स पे आ जाता है। ये मानसून में पढ़ोगे और अच्छे से आप, तब क्या होता है, तब विंड्स जो है तो लो प्रेशर विंड्स, ये यहाँ पे लो प्रेशर सिस्टम है, इस लो प्रेशर सिस्टम के द्वारा जो विंड्स अट्रैक्ट होती है तो वो ओशियन से आएँगी, और जो ओशियन से आएँगी तो अकेली नहीं आएँगी, मैंने बताया ना विंड्स वो उस दोस्त की तरह है जो कॉलर में हाथ डाल के ले जाता है, दुकान पर अकेला नहीं जाता है, तो वो अपने साथ मॉइस्चर लेके आएगी और फिर होगी झमाझम बारिश, ठीक है। चलो तो अब इसी चीज को मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो क्या हो रहा है कि यूनिक आपको कंडीशंस देखने को मिलेगी इंडिया के ऊपर, ठीक है। समर्स में क्या होता है, समर्स में लो प्रेशर एरिया होता है इंटीरियर ऑफ एशिया में। क्यों होता है लो प्रेशर एरिया, मैंने बता दिया कि समर्स में प्रेशर बेल्ट ऊपर की तरफ शिफ्ट कर जाते हैं। सो
तभी तो गर्मी लगती है हमें, ठीक है, तभी तो गर्मी लगती है। तो अब क्या होता है, जब low pressure interior of Asia में आ गया तो हाई प्रेशर जो है, ठीक है, अब interior of Asia, interior of Asia मतलब फॉर एग्जांपल क्या है, जैसे ये इंडिया हो गया, ये इस पूरे रीजन में क्या आ जाएगा, अगर लो प्रेशर आ जाएगा, यहाँ लो प्रेशर आ गया और यहाँ अगर हाई प्रेशर आ जाता है, इक्वेटर वाले एरिया पे हाई प्रेशर आ जाता है, ठीक है, साउथ इंडियन ओशन जो है, सदर्न इंडियन ओशन जो है, इस पे हाई प्रेशर आ जाता है, तो विंड की एक कैरेक्टरिस्टिक तो आपको पता ही है कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर दौड़ लगाएगी, समझते चलना, ठीक है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर दौड़ लगाएगी, तो ये हाई प्रेशर से लो प्रेशर जब दौड़ लगाएगी ना, तो ये, ये विंड्स जो जाएँगी समुद्र पे से जा रही है, क्या लेके जाएँगी, मॉइस्चर लेके जाएँगी। तो ठीक है, therefore south west winds start moving towards the Indian mainland, high pressure to low pressure मैंने बताया ना, तो ये जो साउथ वेस्ट विंड्स थी, जो एक समय मैंने आपको बताया इक्वेटर में ये जो इधर वाली ये साउथ वेस्टर्ली ये वाली जो विंड्स थी हमारी, ठीक है, तो ये अब क्या करने लगेगी, ये वाली विंड्स मूव करने लगेगी किस तरफ, इंडियन मेनलैंड की तरफ, high pressure to low pressure move करने लगेगी। Moving over the oceans these winds carry, ठीक है, carry and causing rainfall, carry moisture, carry moisture, carry moisture, ठीक है, देखो मैं आप जो जो सुधारते चल रहा हूं आप भी सुधार लेना नोट्स में, ठीक है, carry moisture and causing rainfall. और इसी कारण से क्या होता है कि इंडिया सूखा नहीं रह जाता है। अगर देखा जाए तो नॉर्मल सिचुएशन में तो क्या होता है कि India is lying in the north easterly region, ठीक है, नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स के रीजन में आ रहा है, तो वहां वो तो विंड्स ड्राई होती है, ड्राई होती है तो बैठे रहो, बस पानी नहीं आना चाहिए। लेकिन ये जो सीजनल रिवर्सल होता है प्रेशर बेल्ट्स के शिफ्ट होने से होता है, ठीक है, जब एशियन जो सेंट्रल पार्ट है एशिया का, वहां पे जब लो प्रेशर बनता है, ठीक है, और जो high pressure southern Indian ocean पे बनता है, तो वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर अट्रैक्ट होती है विंड्स, दौड़ी दौड़ी जाती है, मॉइस्चर ले जाती है और फिर होती है बारिश। समझ में आया? तो जो हम आपको बता रहे थे, क्या बता रहे थे, रुको अभी ये समझाता हूं मैं अच्छे से, उसके पहले जो बता रहे थे वो ये बता रहे थे, किधर गया, तो फैक्टर्स अफेक्टिंग इंडियाज climate में प्रेशर एंड सरफेस विंड्स। तो सरफेस विंड समझ में आया, pressure conditions high pressure low pressure का खेल था, जैसे जैसे प्रेशर कंडीशन शिफ्ट होती है तो प्रेशर कंडीशन के अकॉर्डिंग सरफेस विंड शिफ्ट होती है, और सरफेस विंड्स जो है तो जो मॉइस्चर लेडन सरफेस विंड्स जब चलती है तो वो क्या करती है, मॉइस्चर लेडन सरफेस विंड्स बारिश करवाती है, और जो बारिश होती है वो आपको पूरी कहानी समझ में आ गई प्रेशर और सरफेस विंड से। तो कैसे प्रेशर और सरफेस विंड जो है इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं वो क्लियर हुआ या नहीं, हो गया क्लियर? ठीक है, वो क्लियर होना चाहिए। देखो ये पिक्चर से और समझ में आ जाएगा बेहतरीन तरह से। तो समर में सिचुएशन कुछ ऐसी हो जाती है और विंटर्स में ऐसी रहती है। विंटर्स में जैसे अगर आप देखोगे तो क्या हो रहा है, विंटर्स में विंड्स ये ड्राई विंड्स चल रही होती है, ठीक है, ड्राई विंड्स चल रही होती है तो बारिश वारिश नहीं होती देश में। लेकिन समर्स के टाइम पीरियड में क्या होता है, ये जो विंड्स आएँगी नीचे से, नीचे से इन द सेंस कि साउथ वेस्ट से जो मानसून विंड्स आएँगी, तो ये साउथ वेस्ट मानसून विंड्स क्या करेंगे, अपने साथ मॉइस्चर लेके आएँगी और वो बारिश करवाएँगी। क्लियर हुआ, समझ में आ गई यहां तक चीजें? अब आता है एक और फैक्टर जो है जो इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस करता है, वो होता है upper air circulation. Upper air circulation, surface winds क्या हो गया, सरफेस विंड्स जैसे अगर आप देखोगे तो ये यहाँ पे लो प्रेशर और ये हाई प्रेशर है, तो ये हाई प्रेशर से लो प्रेशर चल रही है, सरफेस विंड्स हो गई है। लेकिन ये लो प्रेशर से ऊपर मैंने आपको बताया एयर मासेस राइजेस, ठीक है,
कन्वर्ज, डाइवर्ज एंड सबसीड, ठीक है, तो ये सबसीड होती है। तो ये ऊपर की तरफ यहाँ पे जो अपर एयर सर्कुलेटरी विंड्स बनती है ना, तो जैसे मान लो यहाँ से भी विंड्स थी, तो ये हवा ऊपर जो विंड्स रह जाती है, ये अपर एयर सर्कुलेटरी विंड्स जो होती है, जो ऊपर आसमान में चल रही होती है, वो क्या कहती है, वो भी एक तरह से आप देखेंगे तो वो भी क्या करती है, climate को इन्फ्लुएंस करती है। तो उसमें आता है नाम किसका, the one and only jet stream, ठीक है। तो जेट स्ट्रीम के बारे में अगर पढ़ें तो these are narrow belt of high altitude, high altitude, ठीक है। तो narrow belt of high altitude wind मतलब क्या है कि ऊपर बहुत हवा में ऊपर हाई एल्टीट्यूड में हवा विंड्स चल रही होती है अबाउट 1200, 12,000 मीटर्स, ठीक है। तो हिमालय 12,000 मीटर उतने ऊपर चल रही होती है। वेस्टर्ली विंड्स मतलब हिमालय से भी ऊपर चल रही होती है, लेकिन एट टाइम्स वो आपको सबसीड होते भी देखने को मिलेगी, ठीक। तो अब क्या हो रहा है कि westerly winds in troposphere, troposphere वाले इसमें, और उनकी स्पीड भी रहती है बहुत ज्यादा, 110 किलोमीटर समर्स में है, 184 kilometre about, about 184 kilometre per hour in winter, ठीक है। A number of separate jet streams have been identified. तो देखो सेपरेट जेट स्ट्रीम में बहुत सारी सेपरेट जेट स्ट्रीम्स होती है, ठीक। ट्रॉपिक, सब ट्रॉपिकल ईस्टर्लीज भी होती है, वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स भी होती है, तो अलग-अलग बहुत ईस्ट से चल रही ईस्टर्ली हो गई, वेस्ट से चल रही वेस्टर्ली हो गई, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी सेपरेट जेट स्ट्रीम्स होती है। The most constant are mid latitude and the sub tropical jet stream, ठीक है। सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम जो हो गई ये, और मिड लैटिट्यूड, मिड लैटिट्यूड जो जेट स्ट्रीम्स होती है, तो ये कुछ प्रोमिनेंट है। जेट स्ट्रीम के बारे में समझ में आया इतना? अब अगर जैसे देखिए सब ट्रॉपिकल क्यों कह रहे हैं, क्योंकि वो उस रीजन में 27 से 30 डिग्री तक चल रही है, अराउंड सेवन, 27 टू 30 डिग्री इस लैटिट्यूड में वो सब ट्रॉपिकल लैटिट्यूड में जेट स्ट्रीम्स फ्लो कर रही होती है, अपर एयर सर्कुलेटरी विंड्स होती है, ठीक है। Position of the jet stream in summer and winter. अब देखो समर और विंटर दोनों टाइम में अलग-अलग तरह की पोजीशंस होती है। कैसे? तो समर में क्या होता है ना, जेट स्ट्रीम कहां चली जाती है पता है, नॉर्थ ऑफ हिमालयाज चली जाती है, और विंटर में साउथ ऑफ हिमालयाज रहती है। ये नॉर्थ और साउथ कैसे होता है वो मैं समझाता हूँ। देखो आपको नॉर्थ और साउथ की कहानी समझो पहले अच्छे से, ये समझना जरूरी भी है कि जेट स्ट्रीम जो है, ठीक, जेट स्ट्रीम जो है कौन सी वाली, तो सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम जो है, सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो यहाँ पे आप जैसे देखेंगे कि ये जो हमारी जेट स्ट्रीम्स है, सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम, ये किधर गया ब्लैक स्क्रीन, हाँ, सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम जो होती है तो समर्स में कहां चल रही होती है, समर्स में चल रही होती है नॉर्थ ऑफ हिमालयाज, ठीक है, नॉर्थ ऑफ हिमालयाज में फ्लो कर रही होती है, नॉर्थ ऑफ हिमालयाज में फ्लो कर रही होती है, और विंटर्स के टाइम में साउथ ऑफ हिमालयाज में फ्लो कर रही होती है। कारण बता सकता है कोई? अपने मन में कारण बता लो, मेरा, मेरा मन तृप्त हो जाएगा अगर आपने कारण बता लिया है। मैंने आपको अभी हिंट दिया था। क्या होता है ना, समर और विंटर में बदलता क्या है, सोलर इंसुलेशन वही रहती है, लेकिन वो सोलर इंसुलेशन डायरेक्ट जो रहती है, तो समर्स में सोलर इंसुलेशन डायरेक्ट कहां जाती है, इंटीरियर पार्ट में जाती है, यहां तक ज्यादा गर्मी रहती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तक सोलर इंसुलेशन डायरेक्ट आने लगती है, तो इस कारण से सारे के सारे प्रेशर बेल्ट ऊपर शिफ्ट करते हैं। तो ये भी क्या है, विंड सिस्टम प्रेशर बेल्ट से ही बनी है ना। तो समर्स में क्योंकि जब सारे प्रेशर बेल्ट ऊपर शिफ्ट कर रहे होते हैं तो समर्स में जेट स्ट्रीम जो है ये नॉर्थ ऑफ हिमालयाज फ्लो करने लगती है, ठीक है, नॉर्थ ऑफ हिमालयाज फ्लो करने लगती है। लेकिन वही विंटर्स की अगर बात करें तो विंटर्स में क्योंकि सारे प्रेशर बेल्ट नीचे शिफ्ट होते हैं, ठीक है, सोलर इंसुलेशन डायरेक्ट किधर जाएगी, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, कहां पे ऑस्ट्रेलिया वगैरह जो है, जो साउथ हेमिस्फीयर के कंट्रीज होते हैं, साउथ हेमिस्फीयर के जो कह सकते हैं रीजन्स होते हैं, वहां पे जब गर्मी आती है, कब? जब हमारे यहाँ सर्दी आती है विंटर्स में, ठीक है, तो उस टाइम पीरियड में जैसे अगर आप देखोगे उस टाइम पीरियड में सारे प्रेशर बेल्ट नीचे शिफ्ट होते हैं, तो जेट स्ट्रीम जो है ना, वो जेट स्ट्रीम भी क्या हो जाती है, वो जेट स्ट्रीम भी आप जैसे देखेंगे सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम, वो कहां चलने लगती है, वो साउथ ऑफ हिमालयाज चलने लगती है। समझ में आई? साउथ ऑफ हिमालयाज चलने लगती है। क्लियर हुआ? तो अब आपको भी समझना है कि पोजीशन जो है जेट स्ट्रीम की समर और विंटर के हिसाब से वेरी करती है। समर में नॉर्थ ऑफ हिमालयाज होता है, विंटर में साउथ ऑफ हिमालयाज होता है, ठीक है। This influence the climate of India, और यही इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस करता है। क्यों? क्योंकि ये जब विंड साउथ ऑफ हिमालयाज चल रही होती है ना, तब अलग खेल हो रहा होता है, जब नॉर्थ ऑफ हिमालय चल रही होती है तब अलग खेल हो रहा होता है। जैसे एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको कि नॉर्थ ऑफ हिमालय जब चल रही होती है, कब चल रही होती है? समर्स में, ठीक है। तो समर्स में जब वो नॉर्थ ऑफ हिमालय चल रही होती है तो उनका चलना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर वो विंड मान लो समर्स के टाइम में, देखो एक एग्जांपल से समझा रहा हूं, अगर वो winds sub tropical jet stream अगर समर्स में यहां चल रही होती तो हमारे पास समर के टाइम पीरियड में जो मॉइस्चर लेडन विंड्स आएंगी ना, मतलब रेनफॉल, मतलब मानसून आने वाला रहता है तब, तब ये जो विंड्स मॉइस्चर लेके आ रही होती और तब जेट स्ट्रीम भी चल रही होती, तो जेट स्ट्रीम बोलती और आ गए चलो मेरे साथ, तो जेट स्ट्रीम क्या करती, उड़ा के ले जाती इन विंड्स को। समझ में आया? इंडिया में बारिश होने नहीं देती, ये जेट स्ट्रीम इन विंड्स को उड़ा के ले जाती। कब? अगर समर के टाइम पीरियड में ये जेट स्ट्रीम जो है नॉर्थ ऑफ हिमालय चल रही होती और साउथ ऑफ हिमालय चल रही होती है, तो अच्छा है, बहुत अच्छा है कि ये नॉर्थ ऑफ हिमालय ही है कि आप नॉर्थ ऑफ हिमालय ही रहो समर्स के टाइम पीरियड में, ताकि हमारे यहाँ जो मेहमान आएंगे, क्या लेके आएंगे मेहमान, मॉइस्चर लेके आएंगे साउथ वेस्ट मानसून विंड्स, तो ये मेहमान जो आए तो सामान भी हमें ही देके जाए, ठीक। और अब देखो क्या है, तो इंडिया का climate इन्फ्लुएंस करा है कि नहीं करा बताओ, ठीक है। Upper air circulatory wind jet stream ने इंडिया का climate इन्फ्लुएंस करा है। यही केस अगर विंटर में देखोगे आप, तो विंटर में अगर ऐसा होता कि विंटर में हम क्या कह रहे हैं, विंटर में ये जो जेट स्ट्रीम होती है, विंटर की ये जेट स्ट्रीम कहां चल रही होती है, साउथ ऑफ हिमालय चल रही होती है विंटर्स में, ठीक है। तो साउथ ऑफ हिमालय चलना इसका बहुत ज्यादा जरूरी है। क्यों? क्योंकि यहां से वो क्या लेके आती है पता है, मेडिटेरेनियन सी से लेके आती है वो मॉइस्चर। तो कभी-कभी आप देख सकते हैं ना, जो विंटर्स में महावट का पानी गिरता है, ठीक है, महावट का पानी गिरता है, मतलब क्या, विंटर्स में कभी-कभी आप देखेंगे तो नवंबर दिसंबर में बारिश हो जाती है, तो वो इसलिए होता है क्योंकि जेट स्ट्रीम हिमालयाज के साउथ में चल रही होती है, हिमालयाज के साउथ में चल रही हो तो हिमालयाज के साउथ में हमारा इंडिया का नदर्न प्लेन है, और ये मॉइस्चर अगर जेट स्ट्रीम लेके आ रही है मेडिटेरेनियन सी से, तो वो मॉइस्चर यहां पे प्रेसिपिटेट करवाती है। तो अपर एयर सर्कुलेटरी विंड है, लेकिन वो क्या कर रही है, इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस कर रही है, समर्स में भी विंटर्स में भी। अब समझ में आ गया तो आप मुस्कुरा दो जरा। तो I think कि यहां पे आपको एक भी पॉइंट लिखने की जरूरत नहीं है, बस हर चीज जो है उसको मैं पेन से समझा सकता हूं। अगर आप कनेक्ट कर पा रहे हो Foundation वाले पार्ट से और लो प्रेशर हाई प्रेशर से अगर चीजें समझ रहे हो तो सब कुछ जोड़ते चल जाओगे। समझ में आ रहा है? ठीक है, चलिए अब क्या है आगे देखो, तो western cyclonic disturbances this influence the climate of India. ठीक है, तो उसमें एक एग्जांपल ये जो अपर एयर सर्कुलेटरी विंड के बारे में बताया, तो वो climate को कैसे इन्फ्लुएंस करता बता दिया, उसी का एक एग्जांपल है वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंस। अब क्या है western cyclonic disturbance, what is western cyclonic disturbance? देखो तो the weather phenomenon of winter month occur due to winds. Winds कौन सी? जेट स्ट्रीम अभी बताया मैंने, ठीक है।
Brought in due to westerly flow from the Mediterranean region. तो जिसे अभी तक कुछ नहीं समझ आया था कि सर ये जेट स्ट्रीम वाला तो गच्चा खा गए, और मुझे पता है बहुत सारे बच्चों गच्चा खा गए होंगे यहाँ पे, तो अब आपको समझ में आएगा। देखो इतना तो समझ में आया था ना कि जेट स्ट्रीम क्या है, अपर एयर सर्कुलेटरी विंड है। मतलब ये जो मैं यहाँ ड्रॉ कर रहा हूं, कौन सा कलर दिखेगा इस पे, ठीक है, तो येलो नहीं दिख रहा है, ब्लैक दिखेगा मेरे हिसाब से, आई गेस ब्लैक, हाँ ठीक है, ब्लैक, क्या हुआ ब्लैक, अब चलेगा ब्लैक, ठीक है। तो यहाँ जैसे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे बताया गया है क्लियरली क्या कि अपर एयर सर्कुलेटरी विंड्स जो है, हम्म, मैं जो ड्रॉ कर रहा हूं तो इसको कहाँ लेके चलना, ऊपर एटमॉस्फेयर में लेके चलना। अपर एयर सर्कुलेटरी विंड्स चल रही है यहाँ पे, ठीक है, ये अपर एयर सर्कुलेटरी विंड्स चल रही है। मेडिटेरेनियन सी है, ऊपर से ये जेट स्ट्रीम है, ये जेट स्ट्रीम विंटर का टाइम पीरियड है, तो विंटर के टाइम पीरियड में किधर चलेगी, साउथ ऑफ हिमालयाज। ये अगर हिमालयाज यहाँ पे आपके ये खड़े हैं तो हिमालयाज के साउथ में विंड चलेगी, ठीक है, साउथ में चलेंगी। अब क्या होता है कि ये जेट स्ट्रीम इंडिया के climate को कैसे इन्फ्लुएंस करती है, तो ये वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस के फॉर्म में इन्फ्लुएंस करती है। क्या हो रहा है ना, वेस्टर्न कंट्रीज में साइक्लोन आते हैं, वेस्टर्न कंट्रीज में मतलब ये मेडिटेरेनियन सी में यहाँ हाई प्रेशर लो प्रेशर बना रहता है, तो यहाँ चक्रवात आते हैं, चक्रवात आते हैं, बारिश होती है, बारिश हुई, मॉइस्चर है, तो अब क्या हो रहा है कि वो जो मॉइस्चर था उस मॉइस्चर को कौन उड़ा के लाया अपने साथ, उस मॉइस्चर को जो अपर एयर सर्कुलेटरी विंड्स थी, जो जेट स्ट्रीम थी, वो विंड्स अपने साथ वो मॉइस्चर लेके चलती है, वो मॉइस्चर लेके चलेंगी। ब्लैक सी से भी पानी उठा लिया, कैस्पियन सी से भी उठा लिया, अब ज्यादा लंबे समय तक थोड़ी ना होल्ड कर पाएँगी, पानी उठा तो लिया इतना सारा, और जब वो फ्लो करते हुए इंडिया के नदर्न प्लेन वाले रीजन में आती है, तो यहाँ पे नदर्न प्लेन वाले रीजन में आती है, हिमालयाज उनको क्या करते हैं, आगे मूव करने नहीं देते हैं, ठीक है, तो हिमालयाज को क्लाइंब करते करते विंडवर्ड साइड है ना, हिमालयाज को क्लाइंब करते करते क्या होता है, वो सेचुरेट हो जाते हैं मॉइस्चर लेडन क्लाउड्स, और वो विंड जो उसके अंदर जितना मॉइस्चर है वो प्रेसिपिटेट कर जाती है। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं कि वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस कर रहा है नहीं कर रहा है, आप समझ में आया? तो इस तरह से आपको क्या देखने को मिलता है, इस तरह से आप ये देखेंगे कि आपको ये देखने को मिलेगा कि क्या होता है, जो वेदर फिनोमेना है विंटर्स में, क्यों? क्योंकि विंटर में जेट स्ट्रीम हिमालयाज के साउथ में चल रही होती है, तो वो विंड जो है वो वेस्टर्ली फ्लो के द्वारा मेडिटेरेनियन रीजन से आई, आ रही होती है, मेडिटेरेनियन रीजन से आ रही होती है, तो ऐसे नहीं है मेहमान आ रहे हैं तो क्या लाए हो, तो वो पानी लेके आए, मॉइस्चर लेके आए हैं। तो how it is affecting India climate, India के climate को कैसे इफेक्ट कर रही है वो, तो इंडिया के climate को due to the western cyclonic disturbances the weather of north and north western part of country is influenced. North और नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट के एरिया जो उसका वेदर पूरा इन्फ्लुएंस हो जाता है, क्योंकि जो वेस्टर्लीज आ रही है, जो जेट स्ट्रीम आ रही है, ठीक है, वो जेट स्ट्रीम क्या लेके आ रही है अपने साथ, रेन शावर्स लेके आ रही है। तो rain showers are brought in the part of the country and in this sense, in this sense the climatic conditions are being influenced. समझ पा रहे हो वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस क्या है? तो वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस आर, ठीक है, western cyclonic disturbance is the
Change in weather conditions in the form of rainfall, ठीक है, which we are receiving due to, due to the jet stream, due to the winds. Winds मतलब जेट स्ट्रीम हो गया, jet, winds which are flowing from the western part, ठीक है, from the Mediterranean Sea and the moisture which they are carrying with them. Clear हुआ? So this is the answer for this question, western cyclonic disturbances and the tropical cyclone. अब ट्रॉपिकल साइक्लोन की अगर हम बात करें तो ट्रॉपिकल साइक्लोन क्या है? तो जैसे अगर आप देखेंगे कि ट्रॉपिकल एरिया में भी इस टाइम पीरियड में मतलब मानसून जाने वाला रहता है, अक्टूबर नवंबर का टाइम पीरियड रहता है, तो आपने सुना होगा ना बहुत सारे साइक्लोन्स आते हैं। तो वो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स जो आते हैं वो ट्रॉपिकल ट्रॉपिकल क्यों? क्योंकि ट्रॉपिकल रीजन में आ रहे हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन, ठीक है। इन्हें और डिटेल में पढ़ोगे आप अच्छे से हायर क्लासेस में, ठीक है। तो ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है ये किस तरह से इफेक्ट करते हैं इंडिया के climate को? तो occurs during the monsoon as well as October November. अब ये ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है अक्टूबर नवंबर में, जैसे फनी का नाम सुना होगा आपने अलग अलग, ठीक है। तो ये अलग अलग साइक्लोन जब आते हैं तो ये साइक्लोन क्या करते हैं? These affects the coastal region of the country. तो कोस्टल रीजन जो है यहाँ पे बारिश हो रही है, फ्लड आ रही है, ये सारी चीजें, तो इस तरह से यहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशन, क्योंकि वो साइक्लोन क्या है, वो भी सर्कुलेटरी विंड्स ही होती है। साइक्लोन जो होते हैं सर्कुलेटरी विंड्स होते हैं, लेकिन वो सर्कुलेटरी विंड्स जब क्या होता है लैंड मासेस से टकराती है तो प्रेसिपिटेशन, फ्लड, ये सारी समस्याएँ आती है। तो इस तरह से ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है वो भी climate को इन्फ्लुएंस करते हैं। अब अगर हम यहाँ पे चीजों को समराइज करें, अब देखो अब हम इंडियन मानसून पर जा रहे हैं, the most awaited topic. Indian monsoon में एंटर करने से पहले मैं चाह रहा हूं कि एक बार हम सारी चीजें समेट लें, ठीक है, समेट लेते हैं। चलो देखो क्या क्या पढ़ा आपने। आपने वेदर और climate में डिफरेंस समझा, समझा। फिर आपने देखा कि climate को कंट्रोल करने वाले मल्टीपल फैक्टर्स होते हैं, लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड, ठीक है, डिस्टेंस फ्रॉम दी सी हो गया, उसके बाद में ओशियन करंट हो गया, रिलीफ फीचर हो गया। तो आपने ये सारे फैक्टर्स देखे कि ये क्या कर रहे हैं, ये एक तरह से climate को कंट्रोल करते हैं। अब what are the factors which are affecting India's climate? तो इंडिया के climate को लैटिट्यूड, एल्टीट्यूड और pressure and wind system influence करता है। अब उसमें भी क्या है, सरफेस विंड कैसे करती है, अपर एयर सर्कुलेटरी विंड्स में जेट स्ट्रीम कैसे करती है, वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस क्या होता है, ट्रॉपिकल साइक्लोन्स कैसे करते हैं, ये सब भी पढ़ लिया आपने। अब इस इतना सब कुछ पढ़ने के बाद में जो है आपको एक चीज जो समझना होगी सबसे इंपॉर्टेंट, कि इंडिया का जो climate है वो है मानसून टाइप ऑफ climate, ठीक है। मानसून टाइप ऑफ climate क्या है, वही सीजनल रिवर्सल, वहीं से चालू करते हैं। तो ये सीजनल रिवर्सल होता कैसे है, ठीक है, ये सीजनल रिवर्सल होता कैसा है, तो मानसून मैकेनिज्म जो हम कहते हैं ना, वो मानसून मैकेनिज्म पढ़ना बहुत जरूरी है, मजेदार है, बहुत कुछ सिखा के जाएगा आपको। तो मानसून मैकेनिज्म जो है हम यहाँ पे पढ़ते हैं। देखो तो मानसून, मानसून क्या है, seasonal reversal in the wind direction during a year. जरा मुझे मेरे हथियार के कलर बदल देने दो, ठीक है। तो मानसून क्या है, मानसून तरह से एक, एक तरह से जैसे आप देखोगे तो सीजनल रिवर्सल ही है विंड का। सीजनल रिवर्सल कैसे हो जाता है सर ये, तो ये सीजनल रिवर्सल इस कारण से होता है क्योंकि, अरे यार रुक जाओ, किधर गया, हाँ ठीक, पेन पे येलो ये है। तो सीजनल रिवर्सल कैसे होता है, तो सीजनल रिवर्सल के पीछे का कारण यह है कि बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, एक दो नहीं होते, मल्टीपल फैक्टर्स जो होते हैं वो काम कर रहे होते हैं और उसके चलते आपको सीजनल रिवर्सल देखने को मिलेगा। तो seasonal reversal in the wind direction during a year, sailors first notice this phenomena and were benefited from this. ये एक्सप्लेन करता हूं मैं आपको, बड़ी मजेदार कहानी है, ठीक है, बड़ी मजेदार कहानी। देखो क्या होता है कि अफ्रीका वगैरह जो है ना, यहां से ये अफ्रीका हो गया, ये जैसे अफ्रीका हो गया, फिर ये इधर आ जाओगे तो ये यहाँ पे आपको अपना प्यारा भारत देखने को मिल जाएगा। तो अब क्या हो रहा है कि एक समय ऐसा होता था कि सेलर्स जो होते थे, ठीक है, जो ट्रेडर्स वगैरह आते थे, तो उस समय पे कोई बड़ी बड़ी बड़े बड़े पानी के जहाज तो होते नहीं थे, ठीक है, वो छोटी छोटी नाव डाल लेते थे, तो उसमें क्या वो याच जो होता है ना, तो उस पर सब पर्दा लगा देते थे, तो जो हवा के सहारे क्या वो पर्दा को हवा लगती थी तो नाव बहते चले जाती थी आगे। तो वो क्या करते थे वो लोग कि जब बारिश होने वाली रहती थी ना, जैसे बारिश होने वाली रहती थी इन द सेंस कि समर्स जब एंड होने वाले रहते हैं, तो जून जुलाई का जो टाइम पीरियड रहता है, ठीक है, जून का आसपास का जो टाइम पीरियड रहता है, तब अपनी नाव उतार देते थे पानी में, ठीक है, तब अपनी नाव उतार देते थे, इस पे बड़ा सा क्या लगा रहता था, याच टाइप से वो जो पर्दा लगा रहता है ना, वो पर्दा लगा रहता था। तो अब क्या होता था कि हवाएं ऐसी चलती थी, ठीक है, साउथ वेस्ट विंड चलती थी, तो साउथ वेस्ट विंड क्या करती थी, उनको बहा के यहाँ ले आती थी, इधर इंडिया के कोस्ट पर टकरा जाते थे, यहाँ उतर जाते थे, पूरा चार महीने क्या करते थे, अपना बाजार करते थे, सामान वामान बेच लेते थे। फिर क्या होता था, फिर जब जैसे अगर आप देखेंगे कि अब क्या होने लगता था, धीरे धीरे जब मानसून रिटी मतलब जब बारिश वारिश खत्म हो जाती थी, नवंबर दिसंबर में जब क्या होने लगता था, जब जैसे अगर आप देखेंगे जनवरी तक क्या होने लगता है कि समर्स आने लगते हैं ना, मतलब समर्स आने लगते हैं इन द सेंस क्या है कि अब आप जैसे देखेंगे तो अब क्या हो रहा है, नहीं समर्स नहीं आने लगते हैं, रुको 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 गड़बड़ होगी ना। तो अब क्या हो रहा है कि ये समर्स में तो यहां से निकले थे, ये समर्स में यहां से निकले थे, पहुंच गए, बारिश वारिश उन्होंने पूरा एंजॉय किया। अब क्या आने वाले, विंटर्स आने वाले, तो जो पूरा का पूरा प्रेशर सिस्टम यहां था समर्स के टाइम पीरियड में, वो प्रेशर सिस्टम धीरे धीरे शिफ्ट कर गया नीचे, ठीक है। तो अब यहां विंटर्स आ गए, विंटर्स में क्या होगा, मैंने आपको बताया था विंटर्स में आप ऐसी हवाएं चलेंगी, सीजनल रिवर्सल हो जाता है, नॉर्थ वेस्टर्ली विंड्स जो है, north easterly wind, sorry north easterly winds flow करने लगती है। कब? नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स फ्लो करने लगती है विंटर्स में। तो विंटर्स में अब विंड्स कैसी चलेंगी, इस तरफ से। तो अब वो जो लोग यहां आए थे अपनी नाव लेके, वो लोग अब वापस अपनी नाव उतारेंगे, ठीक है, गुड बाय बोलेंगे दोस्तों को, और फिर क्या करेंगे, हवाएं उनको वापस यहां ले आएंगी, हवाएं उनको वापस यहां ले आएंगी, रहेंगे अपने घर परिवार के साथ, बीवी बच्चों के साथ समय बिताएंगे। अगले साल अब वापस जब जैसे गर्मियां गर्मियां आने वाली रहेगी तो गर्मियों में इस तरह से विंड्स चलने लगती है ना, तो अब क्या होता है, वापस अपनी नाव उतार देते हैं। तो इस तरह से बिना पेट्रोल के क्या हो रहा है, उनका काम चल रहा था। तो ये जो रिवर्सल ऑफ विंड डायरेक्शन है, ठीक है, ये सेलर्स ने सबसे पहले ऑब्जर्व किया कि यार हमें जाते समय क्या होता है कि समर्स के टाइम पीरियड में क्योंकि हवाएं इस तरह से चल रही होती है समर्स में, क्योंकि यहां लो प्रेशर होता है। क्यों लो प्रेशर होता है वो मैं समझाऊंगा अभी, ठीक है। तो यहां के लो प्रेशर को यहां का हाई प्रेशर जो है, ठीक है, मतलब यहां के हाई प्रेशर को यहां का लो प्रेशर अट्रैक्ट करता है, तो विंड्स ऐसी चल रही होती है, साउथ वेस्टर्न विंड्स चल रही होती है, और साउथ वेस्टर्न विंड्स क्या करती है, अपने साथ उस बोट को कैरी करके ले जाती थी। अब वैसे ही जब रिवर्सल होता है तो नॉर्थ ईस्टर्न विंड्स जो है, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड्स जो है, तो वो क्या करती है, वो आ, क्या करते हैं, north east trade winds winters के टाइम पीरियड में उन नाव को वापस अफ्रीका पहुंचा देते हैं कि जाओ बाय, ठीक है। तो इस तरह से ये चेंज जो है, ये सबसे पहले किसने ऑब्जर्व किया था,
सेलर्स ने। Sailors first noticed this phenomenon and were benefited from this. और यही इसी के चलते जो अरेबियन ट्रेडर्स वगैरह आते थे तो उन लोगों ने इसे मतलब मानसून नाम दिया, मौसम वर्ड से निकल के आया जो अरेबिक वर्ड से, समझ में आया। तो ये इंडियन मानसून क्या, इंडियन मानसून इस तरह का सीजनल रिवर्सल है। ये सीजनल रिवर्सल कैसे होता है सर, उलट पुलट कैसे होता है, ठीक है। अगेन यहाँ पे आपको एक वो पॉइंट ध्यान रखना है, कौन सा वाला, कौन सा वाला पॉइंट, जो सरफेस विंड वाले पॉइंट में मैंने आपको समझाया था कि India is lying entirely in the area of north easterly wind, ठीक है। इंडिया जो है नॉर्थ ईस्टर्ली विंड के एरिया में आ रहा है, लेकिन इंडिया फिर भी ड्राई नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो सीजनल रिवर्सल ऑफ विंड होता है ना, ये सीजनल रिवर्सल ऑफ विंड ही इंडिया को पानी पहुंचाता है, इसीलिए इंडिया में आप मानसून देखते हैं, इसी, इसीलिए इंडिया में आप रेनफॉल देखते हैं। तो वो कैसे देखते हैं, क्या देखते हैं, वो सारा का सारा इंडियन मानसून से आपको समझ में आएगा। चलो तो अब यहाँ से हम शुरू करते हैं। The monsoon are experienced in tropical area रफली between 20 degree north and 20 degree south. The mechanism of monsoon depends on the following factors. ये जो आपके सामने पाँच पॉइंट लिखे हैं, ठीक है, पॉइंट टू बी नोटेड, ये जो पाँच पॉइंट लिखे हैं इन्हें अच्छे से समझ लेना, पूरा मानसून समझ में आएगा। एक एक करके सारे पॉइंट समझाऊँगा, फिर एक साथ सारे समराइज भी कर दूँगा, ठीक है। एक एक करके सारे पॉइंट समझाऊँगा, एक, एक, एक साथ फिर समराइज भी कर दूँगा, लेकिन आप समझते चलना, दैट्स द पॉइंट, ठीक है, आप समझते चलना। तो आप देखो यहाँ पे क्या है, पहला पॉइंट दिया है the differential heating and cooling of land and water, ठीक है। लैंड और लैंड एंड वाटर का डिफरेंशियल हीटिंग एंड कूलिंग जो होता है वो एक पहला फैक्टर बनता है, ठीक। लैंड एंड वाटर का डिफरेंशियल हीटिंग एंड कूलिंग क्या होता है ये मैंने आपको समझा दिया कि जमीन जल्दी गर्म होती है, जल्दी ठंडा होती है, पानी लेट गर्म होता है, लेट ठंडा होता है। इसी हिसाब से अगर आप देखोगे तो अब क्या हो रहा है कि इंडियन लैंडमास जो है, तो इंडियन लैंडमास में आपको क्या देखने को मिला, जमीन तो है ही, जमीन से लगा हुआ क्या है, यहाँ पे पानी है, बहुत पानी है, डूब जाओगे इतना पानी है। अरेबियन सी है इधर, इधर वेस्ट बंगाल है, ठीक है। तो अब क्या होता है कि डिफरेंशियल हीटिंग एंड कूलिंग के चलते ये आपको देखने को मिलेगा कि जमीन बहुत जल्दी गर्म हो गई, जमीन गर्म हो गई मतलब क्या बन गया, लो प्रेशर। जहाँ गर्म रहेगा वहाँ लो प्रेशर, पानी लेट गर्म होगा मतलब पानी में क्या है, हाई प्रेशर, ठीक है। तो अब बताओ मुझे जरा हवा किधर से किधर चलेगी। सिंपल पॉइंट है, सिंपल, बहुत सिंपल है, पैनिक मत होना, दिमाग पे मत लेना, सिर्फ बहते चलना बहाव के साथ में, ठीक है। तो हाथ भी पकड़ के रखना, बह मत जाना। तो अब जैसे अगर यहाँ देखोगे आप, तो जब मैं बोलता हूँ ना हाथ भी पकड़ के रखना तो आई मीन इट, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप जैसे देखोगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड चलेगी। सीख गए सर, जीत गए, एक पॉइंट तो बहुत आसानी से सीख गए कि मानसून जो आप देख रहे हैं, मानसून के टाइम पीरियड में क्या होता है, मानसून के टाइम पीरियड में आप कह रहे हैं कि विंड जो है रिवर्स हो जाती है। क्यों हो जाती है रिवर्स? तो रिवर्स होने का पहला कारण सिंपल सा ये है कि डिफरेंशियल हीटिंग एंड कूलिंग होती है of land and water. Land and water की जब डिफरेंशियल हीटिंग एंड कूलिंग होती है तो जमीन जल्दी गर्म होगी, पानी लेट गर्म होगा, ठीक है। जमीन जल्दी गर्म होगी तो ये लो प्रेशर एरिया बन गया, पानी लेट गर्म हुआ तो ये हाई प्रेशर एरिया है। तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड चलेगी नहीं चलेगी बोलो? विंड चलेगी तो क्या लेके जाएगी, इधर से पानी लेके जाएगी अपने साथ मॉइस्चर, तो बारिश होना तय है। क्लियर हुआ? तो बारिश होना तय है। फाइन, अब आगे बढ़ते हैं, चलो अब देखो आगे बढ़ते हैं। और
ये तो एक पॉइंट हुआ हमारा, किधर गया, differential heating and cooling of land, land and water, तो ये एक पॉइंट हुआ, ठीक, जो क्या कर रहा है, जो एक हाई प्रेशर और लो प्रेशर एरिया अलग-अलग बना दे रहा है। तो अब हमें इतना गणित लगा लिया हमने कि हाँ अब हवा जो है स-, समुद्र पे से जमीन की तरफ चलेगी, समुद्र पे से जमीन की तरफ चलेगी तो पानी लेके जाएगी, पानी लेके जाएगी तो मानसून आएगा। दी इंडियन मानसून मैकेनिज्म समझने के लिए जो ग्राउंड बना है हमारा कि हाँ अलग-अलग प्रेशर कंडीशंस बन गई, ठीक है। अब दूसरा क्या है, the shift of the position of intertropical convergence zone ITCZ। हाँ जी, एक और धुरंधर आया इस चैप्टर का, आईटीसीजेड। आईटीसीजेड क्या सिरदर्द है, ये है आईटीसीजेड, सिंपल सी चीज। अब मैं आपको आईटीसीजेड बहुत प्यार से समझाता हूं, पहले एक बार पढ़ देता हूं तो आपको थोड़ा सा एक हिंट लग जाएगा। The intertropical convergence zone is a broad trough of low pressure. Broad trough of low pressure मतलब एक पूरा का पूरा लो प्रेशर एरिया है, लो प्रेशर एरिया जोन है ये, ठीक है, आईटीसीजेड कहलाता है। This trough या फिर बेल्ट कह लो is formed due to the convergence of north east and south east trade winds. North east and south east trade winds क्या है, तो ये नॉर्थ ईस्ट, ठीक है, और ये साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स है। समझ में आया? तो ये नॉर्थ ईस्ट और साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स जो है ये आपको देखने को मिल गई यहाँ पे। क्लियर हुआ? इन दोनों विंड्स के कन्वर्जेंस से जो एक ब्रॉड ट्रफ या फिर बेल्ट कह लो, ये जो बेल्ट बनता है, इस बेल्ट को क्या कहेंगे हम, इस बेल्ट को कहेंगे आईटीसीजेड, ठीक है, inter tropical convergence zone. Inter tropical converge, converge होगा ना, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन है, ठीक है। लो प्रेशर का क्यों है, अभी सब सारी चीज समझ आएगी, जरा सब्र रखो थोड़ा सा, समझ में आया। फिर क्या है, the ITCZ belt's normal position is equatorial latitude but it moves north and south with the apparent movement of sun. अब यहां जितना भी लिखा है जिसे नहीं समझ में आया, बहुत सही किया आपने, बिल्कुल समझ में नहीं आया, ऐसा कोई किताब में पढ़ के समझ में आता है क्या, ठीक है। चलो इसको जरा जी के देखते हैं थोड़ा सा। पिक्चर के हीरो के लाओ, ठीक है, पिक्चर का हीरो कौन, ठीक है, सोलर इंसुलेशन। तो ये सोलर इंसुलेशन आ गई येलो कलर में, ठीक है। सूर्य देवता है, देव, सूर्य देवता जो है, तो सूर्य देवताओं को अब यहाँ पे अपना पूरा का पूरा सिस्टम जो है वो, वो समझाएंगे, आपको समझना होगा, ठीक। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, यहां जैसे अगर आप देखेंगे ये हो गया आपका क्या, इक्वेटर। अच्छे से समझना, आईटीसीजेड जिन्हें समझ नहीं आता है आई कैन गारंटी यू अभी समझ में आएगा, ठीक है। ये हो गया आपका इक्वेटर, कलर और ले ले है ना, तब मजा आएगा। अब देखो क्या है, मैं माइक से परेशान हूं यार, ठीक है। अब आगे अगर जैसे देखते हैं, अ, क्या लूं, व्हाइट लेता हूं मैं, नहीं येलो ही लेता हूं, येलो सही है, येलो सूर्य के लिए येलो ही है। तो अब क्या होगा, ए? चल क्यों नहीं रहा, सूर्य के लिए येलो, ये देखो अब यहाँ पे, तो ये यहाँ से सोलर इंसुलेशन डायरेक्ट कहाँ रहेगी, डायरेक्ट की बात कर रहा हूं, सोलर इंसुलेशन तो यहां भी जाती है, लेकिन यहाँ पे कैसे जाती है, स्लैंटिंग जाती है, डायरेक्ट नहीं है स्लैंटिंग है, स्लैंटिंग मतलब उतनी गर्मी दे नहीं पा रही होगी, ठीक है। तो डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन जैसे आप देखोगे कहां रहती है हमेशा, डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन थी इक्वेटर पे, क्लियर हुआ, डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन रहती है इक्वेटर पे। अब ये इक्वेटर है, और जो हाई प्रेशर मतलब ये यहाँ पे क्या रहेगा, लो प्रेशर रहेगा, और यहाँ हाई प्रेशर था जो मैंने आपको बताया था, रिलेटिव हाई प्रेशर जो बनता है, तो विंड्स हमेशा कैसे मूव करेगी, high pressure to low pressure move करेगी, high pressure to low pressure move करेंगी, ठीक है। Winds high pressure to low pressure move करेंगे, विंड्स को अपन ब्लू बना देते हैं, high pressure to low pressure move कर रही है। क्लियर हुआ? तो अब ये दोनों विंड्स कन्वर्ज हो रही है। क्या क्या नाम थे इनके, ठीक है, सीता गीता नहीं, इनके नाम क्या है, आप जिस देखोगे तो नॉर्थ ईस्टर्न विंड्स, ठीक है, और साउथ ईस्टर्न विंड्स आ रही है। तो ये नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड्स और साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स जो आ रही है, दोनों आके कन्वर्ज कर रही है, ठीक है। जहाँ ये कन्वर्ज करेंगी वो एरिया कौन सा रहेगा, लो प्रेशर रहेगा, ठीक है। ये तय है ना, क्योंकि दोनों हाई प्रेशर से आ रही है, किधर आ रही है, लो प्रेशर पे, तो दोनों ही लो प्रेशर पे कन्वर्ज करेगी। अब ये क्या हो रहा है, ट्रॉपिकल एरिया में हो रहा है, तो इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्ज करिए, कन्वर्जेंस ये जोन है, तो ये जोन हो गया आईटीसीजेड। इतना समझ में आया? तो नॉर्मली क्या होता है, normally due to the solar insolation a broad trough of low pressure is created near the equator that is known as ITCZ, ठीक है, that is known as ITCZ because winds from the high pressure areas are converging at that point, at that equatorial point, ठीक है, and therefore it is known as I, therefore it is known as ITCZ, ठीक है, फिर उलझ गया ITCZ। अ, समझ में आई यहाँ तक कहानी समझ में आई ना? आईटीसीजेड ये हो गया, ये नॉर्मल सिचुएशन बता रहा हूँ मैं आपको। लेकिन ये जो लो प्रेशर एरिया का ट्रफ है, बेल्ट है, जो भी कहना है आपको, ये एक जगह सीधा नहीं बैठता है, ठीक है। क्यों सीधा नहीं बैठता? इसके पैर में लगी है बहोरी, ठीक है, बहोरी समझते हो? तो यहाँ पे ये क्या होता है, ये बेल्ट जो है बेल्ट शिफ्ट होता रहता है, नॉर्थ और साउथ शिफ्ट होता रहता है। क्यों शिफ्ट होता रहता है? जैसे आपको पता है समर्स, समर्स में क्या होता है, समर्स में सन का मूवमेंट नॉर्थवर्ड होता है। देखो सन कहीं नहीं जाता, सन अपनी जगह, sun is like a father, ठीक है, तो वो अपनी जगह ही रहता है, लेकिन ये कहने का तरीका है northward movement of sun. Northward movement of sun क्या है कि अर्थ तो रोटेट कर रहा है, ठीक है, रिवॉल्व कर रहा है, दोनों चीजें कर रहा है। तो अर्थ जब सन को रिवॉल्व करता है तो जब समर आएँगे ना, तो क्या होता है, डायरेक्ट इंसुलेशन कहाँ पहुँच जाती है, जब समर्स आते हैं तो डायरेक्ट इंसुलेशन जो है, समर जब आते हैं तो डायरेक्ट इंसुलेशन यहाँ आ जाती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे डायरेक्ट इंसुलेशन आ गई, मतलब जहाँ डायरेक्ट इंसुलेशन रहेगी, ये बात की गांठ मान लेना कि जहाँ डायरेक्ट इंसुलेशन रहेगी वहाँ हमेशा क्या रहेगा, लो प्रेशर रहेगा। जहाँ डायरेक्ट इंसुलेशन रहेगी वहाँ लो प्रेशर रहेगा। तो ये लो प्रेशर यहाँ आ गया, मतलब विंड्स किधर कन्वर्ज होगी, यहीं कन्वर्ज होंगी, ठीक है, विंड्स यही कन्वर्ज होगी। ये मैं कौन सी सिचुएशन बता रहा हूँ आपको, ये समर्स की सिचुएशन बता रहा हूँ। समर्स में, समर्स में जब डायरेक्ट इंसुलेशन नदर्न हेमिस्फीयर में होगी तो जो पूरा का पूरा प्रेशर बेल्ट है, जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, पूरा का पूरा प्रेशर बेल्ट भी नॉर्थ की तरफ शिफ्ट कर जाएगा। नॉर्थ की तरफ शिफ्ट कर गया तो ये आईटीसीजेड जो है, जो ट्रफ लो प्रेशर का बनना चाहिए, वो भी किधर की तरफ बनेगा, नॉर्थ की तरफ बनेगा। नॉर्थ की तरफ बनेगा मतलब कहाँ कि अब अभी क्या था नॉर्मल सिचुएशन में इक्वेटर, मतलब इंडिया से नीचे था, अभी क्या है इंडिया, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ है, तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे आईटीसीजेड आ गया।
आईटीसीजेड समझ में आया, आईटीसीजेड का मूवमेंट समझ में आया। क्या होता है कि अर्थ रिवॉल्व कर रहा होता है, जैसे ये अर्थ है मान लो, ठीक है, ये अर्थ है, ठीक है, अर्थ मैं सन हूं और फाइन। तो अब क्या हो रहा है कि अर्थ रिवॉल्व कर रहा होता है, तो इधर जब होगा अर्थ ऐसा टिल्टेड है ना, तो अब डायरेक्ट इंसुलेशन किधर चलेगी, जैसे अगर आप देखोगे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे ऊपर की तरफ है, और यही अर्थ जब रिवॉल्व करके ऐसे इधर आ जाएगा, ठीक है, यही अर्थ रिवॉल्व करके इधर आ जाएगा, तो ऐसे ऐसा टिल्टेड है, तो अब क्या आ जाएगा, मतलब ऐसा टिल्टेड था ना पहले, इधर था टिल्टेड, अब इधर टिल्टेड है, तो अब डायरेक्ट इंसुलेशन किधर चल रही होगी, अब डायरेक्ट इंसुलेशन यहां से लगाऊंगा मैं तो इधर जा रही है, ठीक है, ये वाले पार्ट पे। तो अब ये डायरेक्ट इंसुलेशन जब ये वाले पार्ट पे जा रही है तो इसका मतलब क्या हो गया कि अब सोलर इंसुलेशन सदर्न हेमिस्फीयर में डायरेक्ट है, अब सोलर इंसुलेशन नदर्न हेमिस्फीयर में डायरेक्ट है। तो जब नदर्न हेमिस्फीयर में डायरेक्ट होती तब हमारे यहाँ क्या होते हैं, समर्स होते हैं, ठीक है। तो यहां पे आपको देखने को मिलेगा कि समर्स जो है, ठीक है, समर्स के टाइम पीरियड में, समर्स के टाइम पीरियड में solar insolation direct tropic of Cancer पे आ जाती है। सोलर इंसुलेशन का डायरेक्ट ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे आने का मतलब सीधा सा मतलब ये है कि पूरे के पूरे प्रेशर बेल्ट ऊपर की तरफ शिफ्ट कर गए, प्रेशर बेल्ट ऊपर की तरफ शिफ्ट करके चले गए, तो वो जो बीच में लो प्रेशर का कन्वर्जन जोन बनता है जिसे हम आईटीसीजेड कहते हैं, वो जो broad trough of low pressure बनता है, बेल्ट ऑफ लो प्रेशर बनता है, आईटीसीजेड जिसे कहा जाता है, वो भी नॉर्थवर्ड शिफ्ट कर जाएगा। आईटीसीजेड का नॉर्थवर्ड शिफ्ट करना, ठीक है, आईटीसीजेड समझ में आया, नॉर्थवर्ड शिफ्ट समझ में आया, ठीक है। अब आ जाओ जरा कहां पे वापस अपने इस पार्ट पे कि मैकेनिज्म ऑफ मानसून में हम क्या पढ़ रहे थे, एक बार ये मिटा देने तो, ठीक है। मैकेनिज्म ऑफ मानसून में हम क्या पढ़ रहे थे, मैकेनिज्म ऑफ मानसून में हम ये पढ़ रहे थे, पहला तो डिफरेंशियल हीटिंग एंड कूलिंग हो गया, दूसरा ये है the shift of the position of inter tropical convergence zone. तो ये आईटीसीजेड जो है, तो ये आईटीसीजेड सीधा बांधा नहीं बैठता है, और आईटीसीजेड क्या होता है, आईटीसीजेड जो है शिफ्ट करता है। तो विंटर्स में जो कि साउथ में रहता है इंडिया के, लेकिन समर्स में वो आईटीसीजेड, क्योंकि समर्स में direct insolation tropic of Cancer तक है, तो ये आईटीसीजेड भी क्या आ जाता है, आईटीसीजेड भी जिससे अगर आप देखोगे तो शिफ्ट होके इंडिया के ऊपर आ जाता है। अब देखो क्या है, ये वाली कहानी से जोड़ो यहाँ पे कि हमने डिफरेंशियल हीटिंग एंड कूलिंग में सीख लिया था, किधर गए, ठीक है, हमने डिफरेंशियल हीटिंग एंड कूलिंग में देख लिया था क्या कि यहाँ लो प्रेशर है और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे, यहाँ पे हाई प्रेशर है, ठीक है, यहाँ हाई प्रेशर है। तो अभी वन वन था कि चलो तुम हाई प्रेशर हम लो प्रेशर, लेकिन अब लो प्रेशर की टीम में एक और कैंडिडेट आ जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, कौन आ जाएगा, आईटीसीजेड। तो जब लो प्रेशर बेल्ट इंडिया की तरफ शिफ्ट हो गया तो यहाँ पे क्या है, लो प्रेशर स्क्वायर हो गया, ठीक है, लो प्रेशर क्या हो गया, low, low pressure is to the power two हो गया। क्यों? क्योंकि उस लो प्रेशर को एड ऑन कर दिया किसने, आईटीसीजेड ने। So with the apparent movement of sun, ठीक है, with the movement of sun, ठीक है, the pressure belt shifts northward, ठीक है, and the broad trough of low pressure which is known as ITCZ is also shifted to the Indian landmass, or we can say is, is also shifts to the north of, uh, uh, is also shifts on the northern, प्लेन, ये ज्यादा बेहतर रहेगा, is also shifts on the northern plain. तो यहाँ पे क्या हो गया, लो प्रेशर प्लस टू हो गया, मतलब लो प्रेशर की टीम में एक कैंडिडेट और बढ़ गया। समझ में आया? यहाँ लो प्रेशर हो गया, इधर हाई प्रेशर ही है। अब देखो क्या है, दोनों पॉइंट क्लियर हो गए ना। देखो पॉइंट में एक में भी डाउट मत रखना, इसलिए मैं पूरा पूरा समय दे रहा हूं। कहने को वन शॉट है लेकिन ये बड़ा अभी भी हो जाएगा, मुझे पता है, ठीक। फिर क्या है, जैसे the presence of high pressure area east of Madagascar. High pressure ने बोला यार हार रहे हैं, कोई तो लाओ हमारी टीम में। तो अब तीसरी चीज क्या होती है, the presence of high pressure area east of Madagascar. अब जो मैंने आपको बताया ना कि जैसे नॉर्मली प्रेशर बेल्ट ये रहते हैं, नॉर्मली प्रेशर बेल्ट क्या रहते हैं,
ठीक है, नॉर्मली प्रेशर बेल्ट की अगर हम बात करें तो नॉर्मली प्रेशर बेल्ट ये रहते हैं कि नॉर्मली प्रेशर बेल्ट ये रहते हैं ऐसे, ठीक है, आईटीसीजेड जो रहता है इक्वेटर पे रहता है। लेकिन अब क्या हो रहा है, अब क्योंकि समर्स के टाइम पीरियड में ये हो रहा है कि सारा का सारा सब कुछ शिफ्ट हो गया, प्रेशर बेल्ट यहाँ आ गए, ठीक है, लो प्रेशर यहाँ बन रहा है। तो अब क्या होगा, जब यहाँ लो प्रेशर बन रहा है तो यहाँ क्या होंगे, इस पॉइंट पे क्या हो जाएगा, इस पॉइंट पे जैसे अगर आप देखेंगे तो इस पॉइंट पे हाई प्रेशर बन रहा होगा, ठीक है, इस पॉइंट पे हाई प्रेशर बन रहा होगा, समझ रहे हो ना, क्योंकि लो प्रेशर यहाँ आ गया है, ये लो प्रेशर यहाँ आ गया है, तो प्रेशर बेल्ट शिफ्ट करें ना तो हाई प्रेशर कहाँ आ जाएगा, हाई प्रेशर यहाँ आ जाएगा, ठीक है, हाई प्रेशर यहाँ आ जाएगा। तो ईस्ट ऑफ मडागास्कर जो है, मडागास्कर के ईस्ट में यहाँ पे हाई प्रेशर जोन बनेगा। ये जो हाई प्रेशर जोन बना है अब, ठीक है, ये जो हाई प्रेशर जोन बना है तो वो डिफरेंशियल हीटिंग एंड कूलिंग के कारण जो पहले से हाई प्रेशर था यहाँ, ठीक है, तो उस हाई प्रेशर का क्या कर रहा है, दोस्त बन गया है। तो हाई प्रेशर एरिया यहाँ पे भी है, high pressure area east of Madagascar में भी है, तो ये पूरा का पूरा क्या बन रहा है, एक हाई प्रेशर एरिया बन रहा है, ठीक है। और लो प्रेशर एरिया के लिए हमने क्या देख लिया, डिफरेंशियल हीटिंग और कूलिंग के कारण एक लो प्रेशर एरिया पहले से था लैंड होने के कारण, दूसरा आईटीसीजेड के शिफ्ट होने के कारण भी लो प्रेशर बन गया था यहाँ पे। तो दो मतलब दो फैक्टर्स लो प्रेशर को क्या कर रहे हैं, इंटेंसिफाई कर रहे हैं, दो प्रेशर्स हाई प्रेशर को इंटेंसिफाई कर रहे हैं। अब कितने ही फैक्टर कर लें, लेकिन बड़ी पिक्चर क्या हो रही है कि प्रेशर कंडीशन बहुत इंटेंसिफाई हो रही है, प्रेशर कंडीशन इंटेंसिफाई हो रही है, और विंड्स किधर से किधर दौड़ लगाएगी, विंड्स इधर से इधर दौड़ लगाएगी, ठीक है, विंड्स इधर से इधर हाई प्रेशर से लो प्रेशर दौड़ लगाएगी। समझ में यहाँ तक चीजें। चलो अब देख, अब जैसे चौथा पॉइंट देखें हम, तो the Tibetan plateau gets intensely heated, ठीक है, Tibetan plateau gets intensely heated, ये चौथा पॉइंट समझो कि अब क्या हो रहा है कि आप ये तिब्बतन प्लेटू को जब समझोगे ना तो तिब-, ये हिमालयाज है, ठीक है, ये हिमालयाज है, हिमालयाज के ही यहाँ पे आप देखोगे तो पैरेलल में हिमालयाज के ही बराबर की हाइट में जमीन से, सरफेस से 9000 किलोमीटर, 9000 किलोमीटर नहीं, 9000 मीटर, ठीक है, जमीन से जैसे अगर आप देखेंगे तो अप्रॉक्स 7000, 8000, 9000 मीटर की हाइट पे, 9000 अप्रॉक्स लिखा है, लेकिन जैसे अगर हम देखें तो क्या है, रिलेटिवली हिमालयाज की हाइट के बराबर प्लेटू बना हुआ है, एक पठार है पूरी की पूरी, ठीक है। अब वो प्लेटू जो है तो वो प्लेटू क्या होता है, इंटेंसली हीटअप हो जाता है सोलर इंसुलेशन से, इंटेंसली हीटअप हो जाता है। क्यों? क्योंकि आप जिस देखोगे तो पूरा का पूरा प्रेशर बेल्ट ऊपर शिफ्ट हो रहा है, यहाँ पे इंटेंस लो प्रेशर है, सोलर इंसुलेशन डायरेक्ट इक्वेटर पे है और डायरेक्ट ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे है, तो उस कारण से क्या होता है, हीटअप जो है प्लेस यहाँ पे भी हो जाती है। तिब्बत का जो प्लेटू है तो Tibetan plateau gets intensely heated, मतलब एक और लो प्रेशर यहाँ पे ऐड कर दो आप, इंटेंस लो प्रेशर बन रहा है, ठीक है, इंटेंस लो प्रेशर बन रहा है, तो लो प्रेशर जो है वो अट्रैक्ट कर रहा है, किसको अट्रैक्ट कर रहा है, इधर जो हाई प्रेशर सिस्टम बन रहा था ईस्ट ऑफ मेडागास्कर पे और ओशियन पे, due to the differential heating and cooling. समझ में आया? ये सारे फैक्टर्स हो गए। इसी के साथ साथ अब क्या है, विंड्स का खेल भी समझ ही लो।
विंड्स का खेल क्या है कि the, uh, the movement of westerly jet stream to the north of Himalayas and the presence of tropical easterly jet stream over the Indian peninsula during the summer. Summer के टाइम में क्या होता है, जो हमने वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम के बारे में बताया था, अपर सर्कुलेटरी विंड्स के बारे में, ये देखो, तो वो अपर सर्कुलेटरी विंड्स कहाँ है, वो नॉर्थ ऑफ हिमालयाज है। तो वो ये है कि वो हमारे काम में विघ्न नहीं डालेगी, वो नॉर्थ ऑफ हिमालयाज फ्लो कर रही है, उसको बोल रहे हैं कि तू अपने आप में मग्न रहे भाई, ठीक है, तू अपने आप में मग्न रहे, तो वो नॉर्थ ऑफ हिमालयाज फ्लो कर रही है, ठीक है। मतलब क्या है, ऐसा बोलते हैं ना, हेलो रिपोर्टिंग, रास्ता खाली है, तो वही रास्ता खाली था, क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम जो है वो नॉर्थ ऑफ हिमालयाज फ्लो कर रही है, अपना मग्न है वो, ठीक है, Himalayas, and the presence of tropical easterly jet stream. अब यहाँ पे क्या होता है कि एक ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम भी रहती है, जो मिड लैटिट्यूड्स की हम बात कर रहे थे, तो ये ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम जो है, तो ये ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम कहाँ फ्लो कर रही है, ठीक है, over the Indian peninsula during the summer. तो ड्यूरिंग द समर मतलब ये अपर सर्कुलेशन में, देखो ये सरफेस विंड्स चलेंगी जो मैं आपको बता रहा हूं कि लो प्रेशर और हाई प्रेशर में जो केमिस्ट्री डेवलप हो रही है ना, अट्रैक्ट कर रहा है लो प्रेशर हाई प्रेशर को, आ जाओ, तो उस तरह से क्या है कि वो सरफेस पे चलेगी, लेकिन ये तो सरफेस पे हो रहा है, ऊपर हवा में क्या हो रहा है, अपर, अपर एयर सर्कुलेशन में, तो आप जैसे देखोगे tropical easterly jet stream, jet stream जो है एक जो वेस्टर्ली चल रही है वो तो नॉर्थ में है हिमालय के, लेकिन एक जो ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम है, जो ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम है, वो इंडियन पेनिनसुला के ऊपर चल रही है, जो क्या कर रही है, ऊपर से ऊपर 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 कहां चल रही है, ऊपर ऊपर, जैसे अगर आप देखोगे तो अपर एयर सर्कुलेशन में, अ, अपर एयर सर्कुलेशन में ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम ये चल रही होती है, डॉटेड दिख रहा है ना, डॉटेड डॉटेड, तो tropical jet stream Indian peninsula के ऊपर चल रही होती है, जो कि एयर मासेस को नीचे सबसीड किधर करेगी, इधर हाई प्रेशर के ऊपर है। मतलब ऐसा समझो कि ये सरफेस विंड्स अगर ऐसी चल रही होंगी, सरफेस विंड्स इस तरह से नीचे चल रही होंगी ना, येलो कलर में जो आ रही है, तो उसके ऊपर जो है आपको क्या देखने को मिल रही है, सर, जो अपर एयर सर्कुलेटरी विंड्स हैं, ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम वाली जो है, ठीक है, ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम जो है, ट्रॉपिकल ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम जो है, तो वो इंडियन पेनिनसुला के ऊपर होती है, तो अब जो सबसीड होगी तो वो हाई प्रेशर इधर ही बनाएगी, जब सबसीड होगी ना तो वो हाई प्रेशर किधर बनाएँगी, ओशियन पे, इंडियन ओशियन पे बनाएँगी, तो हाई प्रेशर यहां भी इंटेंसिफाई कर रही है वो। तो ये सारे संयोग जब बनते हैं, ठीक है, इतने सारे संयोग जब बनते हैं तब क्या होगा, तब आप जिसे देखेंगे तो एक सीधी सी चीज होगी। क्या एक सीधी सी चीज होगी कि यहां बनेगा इंटेंस लो प्रेशर, यहां बनेगा इंटेंस हाई प्रेशर। और अब क्या है, अब उनकी जो केमिस्ट्री थी कि इस लो प्रेशर ने अट्रैक्ट कर लिया हाई प्रेशर को, और विंड्स जो है वो रिवर्स हो जाएँगी। तो जो नॉर्मली विंड्स हमने देखा हमारे यहाँ कैसी चलती है, नॉर्थ ईस्टर्ली चलना चाहिए, ठीक है, लेकिन समर्स में क्या होता है, समर्स में due to the reversal of pressure system, ठीक है, पूरा के पूरे प्रेशर सिस्टम का रिवर्सल हो जाता है, तो विंड्स हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलने लगती है। चलिए ठीक है, विंड्स हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलने लगती है, और जब विंड्स हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलेंगी ये, ठीक है, रिवर्सल हो गया। साउथ वेस्ट विंड, पूंछ पकड़ो, साउथ वेस्ट विंड्स जो चलती है, ठीक है, तो साउथ वेस्ट विंड्स को क्या कहते हैं, मानसून विंड्स कहते हैं। और ये साउथ वेस्ट विंड्स अपने साथ क्या लेके जाएँगी, ढेर सारा
मॉइस्चर लेके जाएगी। ये साउथ वेस्ट विंड हमारे साथ ढेर सारा मॉइस्चर लेके जाएगी और ये पूरा का पूरा मॉइस्चर कहाँ प्रेसिपिटेट हो जाएगा, हिमालय बोल देंगे आगे नहीं जाने दूँगा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा मॉइस्चर जो है ये लैंडमास पे प्रेसिपिटेट होता है और तब आती है हमारे यहाँ बारिश, नाचो, ठीक है। तो तब आती है हमारे यहाँ बारिश और तब हम क्या करते हैं, नहाते धोते नाचते हैं, ठीक। मतलब ऐसा नहीं है, उसके अलावा भी हम क्या करते हैं, नहाते हैं। क्लियर हुआ? तो इस तरह से ये पूरा का मानसून, पूरा का पूरा मानसून सिस्टम था। एक बार मैं आपके साथ रिकॉल करना चाहूँगा, ठीक है। तो let us sum up the whole story. क्या क्या फैक्टर्स थे? पहला फैक्टर, ठीक है, differential heating and cooling, differential heating and cooling, differential heating and cooling के कारण यहाँ पे लो प्रेशर बन गया, यहाँ बन गया हाई प्रेशर, ठीक है। फिर क्या है, high pressure created in the east of Madagascar. यहाँ हाई प्रेशर क्यों बना? क्योंकि जैसे अगर आप देखेंगे कि यहाँ लो प्रेशर था तो लो प्रेशर के कारण क्या होगा, प्रेशर बेल्ट शिफ्ट होगा ना, यहाँ लो प्रेशर है तो ये कन्वर्ज होंगी विंड्स यहाँ पे, आईटीसीजेड भी यहाँ आ जाएगा, तो आईटीसीजेड यहाँ आ गया तो लो प्रेशर में, मतलब दूसरा पॉइंट लिख लो यहाँ पे क्या, आईटीसीजेड वाला, आईटीसीजेड जो है कहाँ शिफ्ट हो जाता है, आईटीसीजेड ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे शिफ्ट हो जाता है, तो लो प्रेशर यहाँ इंटेंसिफाई हो गया। अब पूरा लो प्रेशर एरिया यहाँ है तो जो रिलेटिव हाई प्रेशर रहता है प्रेशर बेल्ट का, वो ईस्ट ऑफ मडागास्कर में क्या हो जाएगा, इंटेंसिफाई हो जाएगा। तो ईस्ट ऑफ मडागास्कर, मडागास्कर के ईस्ट में जैसे अगर आप देखोगे तो हाई प्रेशर बन गया, ठीक है, ये हो गया हाई प्रेशर और इधर लो प्रेशर हो गया। फिर उसके बाद जैसे अगर देखेंगे तो एक और फैक्टर क्या काम कर रहा होता है यहाँ पे, क्या काम कर रहा होता है एक और फैक्टर, तिब्बतन प्लेटू जो है, तो तिब्बतन प्लेटू क्या कर रहा होता है, इंटेंसली हीट अप हो जाता है, तो लो प्रेशर यहाँ भी बन रहा है। तो तीन तीन फैक्टर इधर लो प्रेशर बना रहे हैं। फिर जैसे आप देखोगे तो जो एक अड़चन आ सकती थी रास्ते में, वो किसकी आ सकती थी, वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम की, तो वो नॉर्थ में चली रही है। ऊपर से एक क्या है, ट्रॉपिकल ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम हमारी मदद कर देती है, जो अपर एयर सर्कुलेटरी विंड है वो हाई प्रेशर को इंटेंसिफाई करने के लिए। और इन सारे संयोग से मिलकर क्या होता है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड चलना स्टार्ट होती है, और ये हाई प्रेशर से लो प्रेशर जो विंड चलती है तो वो क्या कर देती है, वो मॉइस्चर लेके जाती है, और वो मॉइस्चर फिर क्या होता है, प्रेसिपिटेट हो जाता है, ठीक है। और इस तरह से इंडिया में आता है मानसून। समझ में आई मानसून की कहानी? तो ये पाँचों पॉइंट जो है, ठीक है, पाँचों पॉइंट जो है आपको ध्यान रखना है, पाँचों पॉइंट आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आ, तीन हो गया, चौथा कौन सा था, आ, चौथा जो था ईस्ट ऑफ मेडागास्कर के बाद में जैसे अगर आप देखेंगे तो तिब्बत वाला, तिब्बतन प्लेटू जो है, प्लेटू हीट अप हो जाता है। और पांचवा पॉइंट जो है तो आ, जो वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम है, ठीक है, वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम जो है, समझ में आ रही है, वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम किधर चलने लगती है, वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम नॉर्थ में चलने लगती है, और जो इक्विटोर ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम है, ठीक है, वो इंडियन पेनिनसुला पे आती है, जो अपर एयर सर्कुलेटरी विंड होती है, जो कि हाई प्रेशर को और इंटेंसिफाई करती है। जब इतनी सारी चीजें एक साथ मिलती है तब जाके कहीं क्या होता है, इंडियन मानसून आता है, बारिश होती है। समझ में आया? अब ये तो क्या इंडियन मानसून हुआ, अभी इसमें एक एल नीनो वाला इफेक्ट भी जानना समझना जरूरी है, ठीक है। तो एनसो जो है इंडियन मानसून में आप जिसे देखेंगे तो Indian monsoon, Indian monsoon is influenced by ENSO, ठीक है, एलिनो एंड सदर्न ऑसिलेशन। तो ये एलिनो सदर्न ऑसिलेशन क्या है वो भी समझ लो, ठीक है। तो उसको अगर हम समझें तो
यहाँ पे देखो एंसो जो है ना, एल नीनो और सदर्न ऑसिलेशन दो शब्द से मिलकर बना है। मैं आपको मोटा माटी पहले समझा देता हूं इस स्लाइड पे जाने से पहले। एल नीनो जो होता है तो वो क्या है कि एक वार्म ओशियन करंट जो है, मतलब ओशियन करंट के बारे में मैंने आपको समझाया, ठीक है, ओशियन करंट के बारे में समझाया कि जैसे ब्लू कलर से हम क्या ले लेते हैं, ब्लू कलर से हम कोल्ड ले लेंगे और रेड कलर से हम वार्म ले लेते हैं। तो इक्वेटर, इक्वेटर पे जो पानी बहेगा, इक्वेटर पे जो पानी बहेगा, एक मिनट हाँ मैं ब्लू ले लेता हूं, इक्वेटर पे जो पानी बहेगा तो वो कैसा पानी रहेगा, गर्म रहेगा, तो यहाँ वार्म ओशन करंट होंगे। ये वार्म ओशन करंट जिसे अगर आप देखोगे तो ये नॉर्थ, ये साउथ अमेरिका है, साउथ अमेरिका से इधर जाएगा तो यहाँ पे क्या है, ऑस्ट्रेलिया है, तो ऑस्ट्रेलिया के यहाँ से क्या है, वो बहा के नहीं ले जाएगा ना, यहाँ से जैसे इधर डाइवर्ज हो जाएगा तो ये, ए, चलो रेडी चलो, हम्म, हम्म, ठीक है। तो जैसे अगर आप देखोगे तो ये क्या चल रहा है, ये रेड कलर में जो चल रहा है तो वार्म ओशन करंट ही चल रहा है, ठीक है, ये क्योंकि इक्वेटोरियल था तो वार्म ही चलेगा। अब लेकिन जब ये क्या होता है, जब ये ट्रॉपिकल, ये टेम्परेट रीजन में पहुंच जाएगा पानी नीचे समुद्र, मतलब ये अंटार्कटिका है ना नीचे यहाँ पे, तो अंटार्कटिका के पास जब पहुंच जाएगा ये पानी तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्योंकि ठंडा है सब कुछ, लोअर लैटिट्यूड्स में आ गया, तो यहाँ पे जो ओशन करंट चलेंगे वो ओशन करंट कैसे चलेंगे, कोल्ड चलेंगे, ठीक है, वो ओशन करंट कोल्ड चलेंगे, समझना। ये वार्म ओशन करंट थे, ठीक है, ये वार्म ओशन करंट थे, और ये जो है ये क्या रहेंगे, ये कोल्ड ओशन करंट रहेंगे, ठीक है। अब ब्लू चलना है, कोल्ड ओशन करंट रहेंगे, कारण ये इक्वेटर, इक्वेटर पे है और ये लोअर, ये हायर लैटिट्यूड्स पे है, ठीक है, पोल्स के पास आ गया तो ठंडा पानी रहेगा। तो इस कारण से आप जैसे आप जब ये ऊपर की तरफ पानी हमारा क्या करेगा, ऊपर की तरफ, अब बोलोगे सर यहाँ ऊपर पानी कैसे चल गया, मोटर लगी है क्या? मोटर नहीं लगी है। देखो क्या हो रहा है कि इधर ऐसा स्लोप बना, मतलब यहां का पानी यहां निकल गया तो ऐसा स्लोप बन गया, ठीक है, इधर गड्ढा है ऐसा स्लोप बन गया। अब यहां से पानी ऐसे उतर के आ जाएगा इधर, ठीक है, इधर पानी उतर के आ गया, यहां अपवेलिंग हो गई पानी की बहुत सारी, ये पानी भी इधर फ्लो करके आ गया क्योंकि नीचे कहां जाएगा, नीचे उधर देखोगे तो अंटार्कटिका है, तो यहाँ पे एक तरह से क्या है, पानी रिजर्व में है, यहाँ पे अपवेलिंग होगी, अपवेलिंग होगी, और यहाँ का जो पानी था तो वो बह के निकल गया था ना आगे, तो यहाँ रिलेटिवली डिप्रेशन रहेगा। तो अभी कैसा, कैसी उतार होगी, मतलब जैसे आप समझोगे तो इस तरह की उतार होगी, उतार समझते हो, स्लोप, स्लोप ऐसा होगा कि इस तरफ क्या है डिप्रेशन और इस तरफ पानी अपवेल्ड है, यहां पानी ज्यादा भरा हुआ है, यहां पानी इधर की तरफ स्लोप है। तो अब क्या होगा, अब क्योंकि ये साइकिल कंप्लीट भी होगा क्योंकि इधर स्लोप था, तो यहां से ये जो कोल्ड करंट है, ठीक है, यहां से ये जो कोल्ड करंट है, ये कोल्ड करंट किधर चलने लगेगा, ऐसे चलने लगेगा, मूव करने लगेगा किधर, इक्वेटर की तरफ। तो ये पैटर्न रहता है, ये पैटर्न रहता है नॉर्मल। आप जैसे देखोगे तो ओशन करंट का ये पैटर्न रहता है कि वार्म ओशन करंट जो रहते हैं इक्वेटर से चलते हैं, लेकिन जब वो, अ, कोल्ड रीजन में चले जाते हैं तो वहां पे कोल्ड ओशन करंट हो जाते हैं। और इस तरह से आप देखेंगे तो वेस्टर्न मार्जिन जो स्टार्टिंग में पढ़ा हमने कि वेस्टर्न मार्जिन जो रहती है, वेस्टर्न मार्जिन पर अधिकतर आपको क्या देखने को मिलेगा, वेस्टर्न मार्जिन पे आपको अधिकतर वार्म ओशन करंट ही देखने को मिलेंगे। ओ सॉरी, वेस्टर्न मार्जिन पे आपको डेजर्ट इसलिए देखने को मिलेंगे क्योंकि कोल्ड ओशन करंट चल रहे होते हैं, ठीक है, कोल्ड ओशन करंट चल रहे होते हैं। तो ये कोल्ड ओशन करंट चल रहा है, ठीक, ये नॉर्मल सिचुएशन है, ये बहुत नॉर्मल सिचुएशन है। एलिनो क्या है, जो मैंने आपको बताया ना, स्लाइड व्लाइड पे जाए बिना मैं आपको अगर समझाऊं तो एलिनो क्या है? El Nino is the development of, ठीक है, El Nino is the development of, ये नॉर्मल सिचुएशन थी मैंने समझाई जो, El Nino is the development of warm ocean current, El Nino is the development of warm ocean current, ठीक है, वार्म ओशियन करंट यहां डेवलप हो जाता है जब, ठीक है, near the coast of Peru, Peru एक कंट्री है यहाँ पे, पेरू चिली, ठीक। तो El Nino is the development of warm ocean current near the coast of Peru, replacing the cold Peruvian current. जो पहले कोल्ड पेरुवियन करंट चलता था ना, उसे रिप्लेस करके जब कौन आ जाता है, उसे रिप्लेस करके जब ये वार्म ओशियन करंट आ जाता है यहां पे, इस फिनोमिना को क्या कहा जाता है? एल नीनो कहा जाता है। अब आपके मन में जो सवाल कूद रहे हैं कि सर ये रिप्लेस कैसा हो गया, वो समझा दूंगा मैं आपको, वो मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है, वही तो एक्सप्लेनेशन वाला पार्ट है। बाकी इतना समझ में आ गया आपको कि है क्या। जैसे मैंने आपसे कहा, क्या कहा कि ये इंसान कौन है, तो ये इंसान दुनिया का सबसे बेहतरीन मैथमेटिशियन है, ये इंसान दुनिया का सबसे बेहतरीन इंसान है, ऐसे मैंने बताया आपको, ठीक है। तो अब क्या है, ये मैंने आप इंट्रोडक्शन दे दिया, अब वो कैसे है वो एक्सप्लेन करूंगा। तो एलिनो आपको समझ में आ गया ना, एलिनो क्या है? El Nino is the simple replacement of cold, जो नॉर्मल कंडीशन में जो कोल्ड पेरुवियन करंट यहां चलता है, तो the replacement of cold Peruvian current, replacement of cold Peruvian current by the warm ocean current, ठीक है, warm ocean current near the coast of Peru is known as El Nino, ठीक है, एल नीनो इतना था, ठीक, इतना था एल नीनो। अब देखते हैं आगे, अब आगे की कहानी देखो, ठीक है, एलिनो हो गया। एलिनो के बाद में क्या है, एलिनो के बाद में सदर्न ऑसिलेशन जो है, तो ये भी समझाई देता हूं मैं आपको। सदर्न ऑसिलेशन में क्या कहानी है, सदर्न ऑसिलेशन की अगर कहानी को समझोगे आप तो सदर्न ऑसिलेशन में क्या है कि यहां प्रेशर कंडीशन रहती है हाई प्रेशर की, यहां प्रेशर कंडीशन रहती है लो प्रेशर की, ठीक है, ऐसे भी रहता है, मतलब ये जो प्रेशर कंडीशंस है तो इस तरह से कुछ रहती है, लेकिन ये प्रेशर कंडीशन जब क्या होती है, प्रेशर कंडीशन जब कन्वर्ट होने लगती है, चेंज होने लगती है, ठीक है, मतलब है तो पूरा ही लो रहता है, लेकिन यहां पे जो प्रेशर कंडीशंस और यहां पे जो प्रेशर कंडीशंस है उनमें जो चेंज आता है तो वो सदर्न ऑसिलेशन आता है, वो सदर्न ऑसिलेशन कहलाता है। वो क्यों आता है वो भी मैं समझाऊंगा। सदर्न ऑसिलेशन समझ में आ गया ना, तो change in the pressure condition in the southern oceans, ठीक है, that is referred as southern oscillation. और एलिनो और सदर्न ऑसिलेशन दोनों आपस में जुड़ा, ये भी समझा दूंगा। बाकी एलिनो क्या है, सदर्न ऑसिलेशन क्या है, वो समझ आ गया। अब कैसे है चलो वो समझते हैं, क्लियर हुआ। तो both the phenomenon are interrelated and affect the monsoon, और ये दोनों ही चीजें मानसून को भी इफेक्ट करते हैं। कैसे मानसून को इफेक्ट करते हैं ये भी बताऊंगा। तो बहुत कुछ बताना है, ये छोटा सा टॉपिक है लेकिन बड़ा इंटरेस्टिंग है, ठीक है, छोटा सा टॉपिक है मगर बड़ा इंटरेस्टिंग है, तो चलिए इसे समझते हैं हम। देखो तो अब जैसे बात करें एलिनो, एलिनो क्या है? El Nino is the periodic development of warm ocean current along the coast of Peru, ठीक है, the El Nino replaces the cold Peruvian current, ठीक है, El Nino replaces the cold Peruvian current. जो मैंने आपको बताया ना कि यहाँ पे कोल्ड पेरुवियन करंट चल रहा होता है, देखो ये, ये ब्लू कलर में, ठीक है, ब्लू कलर में कोल्ड पेरुवियन करंट चल रहा होता है नॉर्मली, लेकिन जब ये कोल्ड पेरुवियन करंट को रिप्लेस कौन कर देता है, ये रेड कलर का वार्म ओशियन करंट, ठीक है, तो वो एलिनो कहलाता है near the coast of Peru. Simple जो मैंने आपको बताया अभी, ठीक है, वो, वो एलिनो कहलाता है। Due to El Nino the sea surface temperature increases and the trade winds in this region become weak
ठीक है, ट्रेड विंड वीक होती है तो ये जो मैंने बोला ना कि अफेक्ट दी मानसून, तो मानसून कैसे अफेक्ट होता है वो भी बता दे रहा हूं। ट्रेड विंड वीक होगी, जब ट्रेड विंड वीक होगी तो क्या होगा, हाई प्रेशर नहीं बन पाएगा, हाई प्रेशर नहीं बन पाएगा तो क्या होगा कि लो प्रेशर जो चाहिए, जो लो प्रेशर विंड अट्रैक्ट करती है इंडियन पेनिनसुला पे, ठीक है, वो लो प्रेशर विंड किसको अट्रैक्ट करेगी, हाई प्रेशर बना ही नहीं है, तो क्या होगा, तो मानसून विंड्स नहीं जाएगी, जब मानसून विंड्स नहीं आएगी तो हमारा बारिश नहीं होगी। नहीं समझ आया? अब समझ में आएगा। देखो मैं आपको एक चीज समझाता हूं, ठीक है, मानसून को कैसे इफेक्ट करता है वो पॉइंट बता रहा हूं मैं, बहुत अच्छे से, बहुत ध्यान से, बहुत प्यार से समझना। ब्लैक पेन दे दो मुझे, ठीक है। अब देखो यहां पे क्या हो रहा है, नॉर्मल सिचुएशन में ये पेरू का जो है ये कोल्ड करंट रहता है यहाँ, ठीक है, ब्लैक पेन इधर है, ठीक है। तो नॉर्मल सिचुएशन में यहाँ पे क्या है, ये कोल्ड करंट है। नॉर्मल सिचुएशन में क्या होता है, ये कोल्ड होता है, ठीक। लेकिन जब एलिनो आता है ना, कहानी समझना, जब एलिनो आता तो रिप्लेस हो जाता है कोल्ड करंट किससे, ये कोल्ड करंट रिप्लेस हो जाता है वार्म करंट से, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाता है, वार्म करंट हो जाता है, समझो, वार्म करंट हो जाता है। तो ये जो यहाँ पे पॉइंट लिखा है ना, क्या लिखा है, due to El Nino the sea surface temperature increases, ठीक है, and the trade wind in this region become weak, ठीक है। तो सी सरफेस कैसे टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है, तो अब ये वार्म करंट है तो ये पूरे के पूरे रीजन को क्या कर देगा, इस पूरे के पूरे रीजन का पानी जो कि रिलेटिवली ठंडा रहता है नॉर्मल केस में, लेकिन एलिनो जब वार्म करंट डेवलप होगा तो यहाँ पे पानी क्या हो जाएगा, वार्म हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे पानी क्या हो जाएगा, वार्म हो जाएगा, वार्म हो गया, सी टेम्परेचर बढ़ गया, यहाँ का पानी वार्म मतलब क्या है, आगे का पानी भी वार्म हो जाएगा, यहाँ भी पानी क्या हो जाएगा, वार्म हो जाएगा, ठीक है, वार्म वाटर, वार्म वाटर, ठीक है। तो अब वार्म वाटर जब हो जाएगा तो उससे क्या हो रहा है कि देखो वार्म वाटर है मतलब क्या है, लो प्रेशर के लिए वहां पे वार्म वाटर है मतलब इवोपरेशन होने लगेगा ना, इवोपरेशन होने लगेगा मतलब इसका मतलब क्या है कि वहां पे हाई प्रेशर नहीं बन रहा है, वहां पे क्या बन रहा है, लो प्रेशर बन रहा है, ठीक है। तो जब वार्म वाटर रहेगा तो यहां क्या बनने लगेगी, लो प्रेशर कंडीशन बनने लगेगी, लो प्रेशर कंडीशन बनने लगेगी। लेकिन इंडियन मानसून के लिए ये ईस्ट ऑफ मेडागास्कर जो है, ठीक है, इंडियन मानसून के लिए ईस्ट ऑफ मेडागास्कर में क्या होना चाहिए, ईस्ट ऑफ मेडागास्कर में हाई प्रेशर होना चाहिए, हाई प्रेशर होगा तभी तो इंडियन मानसून का जो लो प्रेशर है, ठीक है, इस लो प्रेशर, ये लो प्रेशर इस हाई प्रेशर को अट्रैक्ट कर पाएगा, समझ पा रहे हो? तो एलिनो से इंडिया के ऊपर कैसे इफेक्ट आ रहा, कनेक्ट कर रहे हो कि इंडिया में मतलब जब यहां पे वार्म ओशन करंट आएगा तो वो वार्म ओशन करंट क्या कर देगा, पूरे के पूरे सी आ, मतलब सी वाटर का सी वाटर टेम्परेचर जो है वो बढ़ा देगा। सी वाटर टेम्परेचर बढ़ेगा तो सी वाटर टेम्परेचर बढ़ेगा तो हाई प्रेशर कंडीशन जो कम, मतलब जो ठंडे पानी में हाई प्रेशर कंडीशन बनती है वो नहीं बन पाएगी। क्यों? क्योंकि पानी गर्म हो गया है। अब पानी गर्म हो गया है तो हाई प्रेशर नहीं बनेगा, हाई प्रेशर नहीं बनेगा तो वो हाई प्रेशर लो प्रेशर की तरफ अट्रैक्ट नहीं होगा, लो प्रेशर की तरफ अट्रैक्ट नहीं होगा तो जो ट्रेड विंड्स हैं, जो साउथ वेस्ट विंड्स हैं, जो मानसून लेके जाती है इंडिया में,
वो विंड्स क्या हो जाएँगी, कमजोर हो जाएँगी। वो विंड्स कमजोर हो जाएगी तो इस तरह से इंडिया में मानसून क्या हो जाएगा, कमजोर हो जाएगा। तो ये जो पीरियोडिक डेवलपमेंट होता है ना वार्म ओशन करंट का, जैसे हम बोलते हैं ना, देखो हमारे बुजुर्ग जो कहते थे तो उन्हें नहीं पता है एलिनो क्या है, उन्हें नहीं पता सदर्न ऑसिलेशन क्या है, उन्हें नहीं पता है ओशन करंट क्या होता है, लेकिन अनुमान जो अनुभव है उनका वो क्या कहता है कि यार जिस साल ज्यादा गर्मी पड़ती है ना उस साल क्या होगा, जिस साल ज्यादा गर्मी पड़ेगी तो उस साल क्या होता है, ज्यादा बारिश होती है, और जिस साल गर्मी कम पड़ती है उस साल बारिश कम होती है, ऐसा बोल देते हैं वो तो। लेकिन अब जो उन्होंने बोला कि जिस साल ज्यादा गर्मी पड़ेगी तो ज्यादा गर्मी पड़ेगी मतलब क्या है कि ज्यादा गर्मी मतलब यहाँ पे इक्वेटर पे क्या बनेगा, लो प्रेशर बनेगा, लो प्रेशर बनेगा तो ये वार्म ओशन करंट यहाँ पे कोल्ड करंट को रिप्लेस नहीं कर पाएगा, क्योंकि जब ज्यादा गर्मी पड़ेगी तो यहाँ पे विंड स्ट्रांग रहेगी तो ऐसा ही मूवमेंट होगा, रिवर्सल नहीं होगा, वार्म ओशन करंट जो है वो कोल्ड पेरुवियन करंट को रिप्लेस नहीं कर पाएगा। अब जब वार्म ज्यादा गर्मी पड़ेगी तभी, अब मान लो किसी साल गर्मी कम हुई तो क्या होता है, गर्मी कम होती है तो इक्वेटर का पानी यहीं के यहीं क्या होता है, यहीं के यहीं वार्म ओशन करंट अपवेल होने लगता है, और वो क्या करता है, कोल्ड पेरुवियन करंट को रिप्लेस कर, करके वार्म ओशन करंट आ जाता है, यहाँ पे वार्म ओशन करंट आ जाता है। ठीक है, कब, जब गर्मी नहीं पड़ती है। क्यों? क्योंकि ज्यादा गर्मी पड़ेगी तो विंड्स स्ट्रांग रहेंगी तो वो क्या करेंगी, वो तो आगे की तरफ बहा के ले ही जाएगी पानी को। लेकिन अगर गर्मी नहीं पड़ रही है तो क्या होगा कि पानी वहीं के वहीं गर्म होकर इस कोल्ड पेरुवियन करंट को रिप्लेस कर देता है, और फिर सब्सिक्वेंटली ये पूरा फिनोमेना होता है। ठीक, समझ पा रहे हो मेरी बात को, क्या कहना चाह रहा हूं मैं? तो इस तरह से क्या है, इस तरह से जो ये एलिनो है ना, एलिनो इस तरह से क्या करता है, एलिनो, एलिनो सिर्फ क्या है, जो करंट है वो ओशन करंट है उसका रिप्लेसमेंट है, लेकिन उसका एसोसिएशन मानसून के साथ कैसा है वो समझ में आया। वैसे सदर्न ऑसिलेशन की अगर बात करें तो नॉर्मल सिचुएशन में क्या होता है, हाई प्रेशर होता है tropical eastern, tropical eastern south Pacific में, ट्रॉपिकल ईस्टर्न साउथ पैसिफिक में। देखो न्यूट्रल सिचुएशन में क्या होता है कि ट्रॉपिकल ईस्टर्न साउथ पैसिफिक की अगर हम बात करें, ठीक है, तो ट्रॉपिकल ईस्टर्न साउथ पैसिफिक ये वाला पार्ट है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, हाई प्रेशर होता है, ठीक है, नहीं ये यहाँ पे मतलब हाई प्रेशर होता है ये वाला ट्रॉपिकल ईस्टर्न, ठीक है, ईस्टर्न साउथ पैसिफिक में हाई प्रेशर होता है। और फिर क्या होता है, ट्रॉपिकल ईस्टर्न इंडियन ओशियन में क्या होता है, लो प्रेशर होता है। ईस्टर्न इंडियन ओशियन में क्या होता है, ट्रॉपिकल ईस्टर्न इंडियन ओशियन में लो प्रेशर होता है। किधर, ये, ये यहाँ लो प्रेशर होता है, नॉर्मल सिचुएशन बता रहे हैं। अब यहाँ हाई प्रेशर, यहाँ लो प्रेशर होता है, तो इधर से इधर विंड चलती है, यहाँ क्या होता है, यहाँ इधर से इधर विंड चलती है, यहाँ पे क्या होता है, क्लाउड फॉर्मेशन, यहाँ प्रेसिपिटेशन होता रहता है, बारिश होती रहती है, और यहाँ कोल्ड करंट ही रहता है, यहाँ वार्म करंट हो जाता है। इस तरह से कहानी, क्योंकि पानी ट्रेड विंड्स ऐसी चलती है तो वह पूरा का पूरा गर्म पानी यहाँ ले जाती है, तो यहीं से इवापोरेशन, यहीं प्रेसिपिटेशन हो जाता है। सिंपल है, ठीक है, ऐसा हो जाता है। अब लेकिन अगर आप जिस देखोगे तो इसी के चलते क्या होता है, strong easterlies flows the ocean current governed by them, further phenomena is followed in a cyclic manner, but when this pressure condition got reversed it is known as southern oscillation. अब ये जो मैंने पढ़ाया है सिर्फ इतना यहां तक नहीं रखना है सीमित, मैं आपको यहां समझाऊंगा अभी अच्छे से, देखो ठीक है, सदर्न ऑसिलेशन अच्छे से समझना, क्योंकि एलिनो तो समझ आ गया मुझे पता है आपको, सदर्न ऑसिलेशन में अभी भी कंफ्यूजन है ना। चलो सदर्न ऑसिलेशन को क्लियर करते हैं। देखो क्या हो रहा है कि नॉर्मल सिचुएशन में इस पार्ट पे, ठीक है, क्या कह रहे हैं कि ईस्टर्न साउथ पैसिफिक जो है इस पार्ट पे, जैसे अगर आप देखोगे ये पैसिफिक ओशियन है पूरा, तो पैसिफिक ओशियन में जैसे अगर आप देखोगे तो साउथ पैसिफिक के ईस्टर्न पार्ट में, ये ईस्टर्न पार्ट है ना, यहाँ रहता है हाई प्रेशर, ठीक है। हाई प्रेशर क्यों रहता है? क्योंकि ठंडा कोल्ड ओशन करंट है, ठीक है, नॉर्मल सिचुएशन बता रहा हूं, तो कोल्ड ओशन करंट ठंडा रहता है यहाँ पे। अब क्या हो रहा है, इधर आप जिस देखोगे ठंडा है, और अब जो ईस्टर्लीज ऐसे फ्लो कर रही होती है ना, ये ईस्टर्लीज ऐसे फ्लो कर रही होती है, तो ये ईस्टर्लीज क्या करती है, ये जो विंड्स रहती है, ये विंड्स क्या करती है, पानी को बहा के ले जाती है, ओशन, ओशन वाटर को, करंट को, ओशन करंट को, ओशन करंट को बहा के यहाँ इकट्ठा कर देती है। ये कहाँ पे इकट्ठा कर रही है, तो ईस्टर्न, ईस्टर्न इंडियन ओशन में यहाँ इकट्ठा कर देती है, यहाँ बनता है लो प्रेशर, यहाँ लो प्रेशर बनता है, गर्म पानी पूरा यहाँ इकट्ठा हो गया। तो अब क्या होगा, गर्म पानी यहाँ इकट्ठा हो गया, तो गर्म पानी इकट्ठा होने के कारण इवोपरेशन, क्लाउड फॉर्मेशन, प्रेसिपिटेशन, और इसी कारण से जैसे अगर आप देखोगे तो ये वाला जो रीजन है, ऑस्ट्रेलिया के ऊपर वाला जो रीजन है ना पूरा, तो इंडोनेशिया हो गया, पपुआ गुआना, वो जो आइलैंड है, वो आइलैंड में क्या आता है, वहां उन आइलैंड में बहुत बायोडाइवर्सिटी, बहुत बारिश भी होती है। क्यों? क्योंकि ये पूरा का पूरा जो पानी बह के जाता है, ईस्टर्ली जो पूरा का पूरा पानी बहा के ले जाती है अपने साथ, वो गर्म पानी ले जाती है, वार्म ओशन करंट, और वो वार्म ओशन करंट के कारण बारिश होती है, वहां प्रेसिपिटेशन हो जाती है, ठीक है, वहां एक एक स्टेप को पकड़ के चलना, वहां प्रेसिपिटेशन हो जाती है, ठीक है। ये कहानी यहां तक समझ में आई, नॉर्मल सिचुएशन है, ये साइक्लिक मैनर में चीजें चलती रहती है और ये नॉर्मल सिचुएशन है। लेकिन, लेकिन क्या होता है, लेकिन जब ये नॉर्मल सिचुएशन चेंज हो जाती है, ठीक है, मतलब यहां हाई प्रेशर रहना चाहिए, यहां हाई प्रेशर रहना चाहिए, लेकिन नॉर्मल सिचुएशन जब चेंज हो जाती है और यहां पे क्या होता है, एलिनो के टाइम पीरियड में लो प्रेशर बन जाता है। क्यों लो प्रेशर बन जाता है? क्योंकि यहां पे आप देखोगे तो कोल्ड करंट जो है, cold current is replaced by the warm current, ठीक है, cold current is replaced by the warm current. तो यहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा कि यहां पर सिचुएशन बदल गई, अब यहां लो प्रेशर बन गया, हाई प्रेशर की जगह लो प्रेशर हो गया, क्योंकि यहां वार्म करंट है, वार्म करंट मतलब पानी गर्म है, गर्म पानी मतलब इवोपरेट करेगा, इवोपरेट करेगा मतलब क्या होता है, लो प्रेशर बन जाना। जब यहां लो प्रेशर बन जाता है, ठीक है, तो अब क्या हो गया, सिचुएशन पूरी रिवर्स हो गई। जब यहां लो प्रेशर बन जाएगा, ठीक है, तो अब क्या होगा, ट्रेड विंड्स उतनी मजबूत नहीं हो पाएगी, प्रेसिपिटेशन होगा और बारिश यहीं होने लगेगी। कहां होने लगेगी, बारिश होने लगेगी इस कोस्टल एरिया पे ही, कैलिफोर्निया के डेजर्ट में ही, अटाकामा के डेजर्ट में ही। और ये कब होगा, जब एलिनो डेवलप होगा, जब वार्म ओशन करंट डेवलप हो जाता है, ठीक है। अब यही पॉइंट यहां पे समझाया गया है। But when this pressure condition got reversed, it is known as southern oscillation. तो जब ये प्रेशर कंडीशन रिवर्स हो जाती है तो इस प्रेशर कंडीशन को, इस रिवर्स प्रेशर कंडीशन को सदर्न ऑसिलेशन कहा जाता है। And the reversal of pressure condition in Pacific Ocean, ठीक है, वीक हाई प्रेशर होता है, मतलब वीक हाई प्रेशर है, लो प्रेशर हो जाता है कहां पे, साउथ ईस्टर्न पैसिफिक ओशन में। साउथ ईस्टर्न पैसिफिक ओशन मतलब क्या है, वीक हाई प्रेशर होना यानी कि लो प्रेशर होना, यहां पे लो प्रेशर हो जाता है। यहां जो लो प्रेशर होगा तो high pressure at the western Pacific Ocean, ठीक है, तो यहां पे क्या हो जाएगा, हाई प्रेशर हो जाएगा, दिख रहा है ना ब्लू कलर में यहाँ पे, तो ब्लू कलर में मतलब क्या है, यहाँ पे हाई प्रेशर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि लो प्रेशर इस तरफ बन गया है। तो अब क्या होने लगेगा, अब जैसे आप देखोगे तो इधर से इधर हवाएं चलेगी तो बीच में कहीं पैसिफिक ओशन में बारिश हो रही है, ठीक है, और फिर कहां है, कैलिफोर्निया वगैरह हो गया, पेरुवियन कोस्ट हो गया, यहां बारिश हो रही है। क्यों? क्योंकि लो प्रेशर इधर है तो इधर इवापोरेशन प्रेसिपिटेशन होने लगेगा, ठीक है। तो इन देश के लोगों के लिए तो बड़ा अच्छा है कि यहाँ पानी गिर रहा है, खूब नहा लो, ठीक है,
तो इन देश के लोगों के लिए अच्छा है, लेकिन होगा क्या कि वार्म ओशन करंट जब यहाँ डेवलप होगा तो जो सबसिक्वेंट फिनोमिना मैंने आपको समझाए थे कि यहाँ वार्म ओशन करंट मतलब क्या है, यहाँ का पानी वार्म, यहाँ का पानी वार्म, यहाँ का पानी वार्म, जब पूरा साउथ बेल्ट जो है या पूरा अंटार्कटिका वाला बेल्ट में पानी वार्म हो जाएगा तो यहाँ हाई प्रेशर नहीं बन पाएगा, यहाँ क्या बन जाएगा, यहाँ एक तरह का लो प्रेशर बन जाएगा, यहाँ भी लो प्रेशर, यहाँ भी लो प्रेशर, तो अब अट्रैक्ट कौन किसको करेगा, ठीक है, यहाँ अट्रैक्ट कौन किसको करेगा, ये समस्या आ जाएगी। समझ आया? तो ये समस्या आ सकती है। तो high pressure at western Pacific Ocean, change in the direction of surface wind, जो बताया ना चेंज इन द डायरेक्शन, पहले ऐसी चलती थी जो विंड्स, तो वो विंड्स अब कैसी चलने लगेगी, इस तरह से इधर मूव करने लगेगी। Change in the direction of surface winds, surface winds के डायरेक्शन में जब चेंज आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, climate, प्रेसिपिटेशन, हर चीज बदल जाएगी, हर चीज बदल जाएगी। और ये क्या होगा, कनेक्ट विद एलिनो, तो एलिनो से आप कनेक्ट कर ही पा रहे हो, जब चेंज हो जाएगा डायरेक्शन में विंड के, प्रेसिपिटेशन के, climate के, तो यहाँ पे, यहाँ पे भी वार्म ओशन करंट आ जाएगा। वार्म ओशन करंट के चलते क्या होगा कि सब कुछ जो है वो पूरा का पूरा क्लाइमेटिक सिचुएशन में थ्री सिक्सटी डिग्री चेंज आ जाएगा। तो एलिनो और प्रेशर कंडीशंस में चेंज आना, सदर्न ऑसिलेशन, दोनों मिलके क्या बनते हैं, एंसो बनते हैं। और एंसो का वर्ल्ड वाइड क्लाइमेटिक कंडीशन पे क्या इंपैक्ट होता है कि वर्ल्ड वाइड जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं, जो ट्रेड विंड्स हैं, स्पेसिफिकली जो मानसून विंड्स हैं, उन्हें कमजोर कर देते हैं, ये मानसून विंड्स को कमजोर कर देते हैं। तो this was the story about ENSO, El Nino, southern oscillation, सारी चीजें हैं, ठीक है। तो अब देखो क्या है, अब यहाँ पे एक बार और ब्रेक लेते हैं, ठीक है, सांस लेते हैं। हमने climate चैप्टर का एक मेजर पार्ट कंप्लीट कर लिया है पूरा, ठीक है। तो हमने जो बोलते हैं ना, जो फंडामेंटल्स थे, समझ में आ रहा है, फंडामेंटल जो जो थे, मानसून, मैकेनिज्म ऑफ मानसून समझाने को बोलेंगे पाँचों पॉइंट लिख देना। एलिनो पूछा जा सकता है, लिख दोगे, सदर्न ऑसिलेशन पूछा जाएगा, लिख सकते हो, ठीक है। एलिनो सदर्न ऑसिलेशन का इंडियन मानसून पे क्या इंपैक्ट होता है वो भी समझा दिया मैंने आपको, क्लियर हुआ। तो इस तरह से जो ब्रॉड पार्ट था चैप्टर का वो कंप्लीट हो गया है। अब सब कुछ फैक्चुअल है, अब सब कुछ फैक्चुअल है तो हम सारे सीजन्स के बारे में पढ़ेंगे, मानसून का आना और जाना, ठीक है, the onset of the monsoon and the withdrawal of the monsoon, ये सब कुछ पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो अब चैप्टर में आगे अब फैक्चुअल पार्ट बचा है, तो एज सच क्या है कि ये जो फैक्चुअल पार्ट बचा है इसे आप खुद भी पढ़ के कर सकते हो, लेकिन फिर भी एक बार हम क्या करेंगे, कुछ कुछ मैं चीजें आपको बताते चलूँगा, क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं वो बता दूँगा, ठीक है, तो वो हम दे सकते हैं, ठीक है, वो हम सारी चीजें अब यहाँ पे, अब मतलब इजी गोइंग है, अब इजी गोइंग अभी तक भी इजी गोइंग था, लेकिन अब जो पार्ट है हमारा तो वो फैक्चुअल है, उसे समझते चलना। देखो क्या है, the onset of the monsoon and, and withdrawal. Onset मतलब मानसून का आना, कैसा आता है मानसून, ठीक है, तो मानसून ऐसे आता है, देखो the monsoon winds are pulsating in nature. Pulsating मतलब रिदमिक है नेचर में, वो कैसे रिदमिक है नेचर में, जैसे अगर आप देखेंगे ना तो वो क्या रहता है, spread over 100 to 120 days, June to mid September तक सिस्टमेटिकली कंट्री के अंदर आती है, पूरे कंट्री में बारिश होती है सिस्टमेटिकली, फिर उसकी विदाई होती है, वापस जाती है। तो एक तरह का आपको पल्सुएटिंग नेचर देखने को मिलेगा मानसून का, ठीक है, जिसमें क्या होता है, जिसमें आप जैसे देखेंगे तो सिस्टमेटिक उसका आना और जाना दोनों चीजें होती है, समझ में आया, आना और जा, जाना दोनों चीजें होती है। तो अब आप इंडियन मानसून को जब समझते हैं तो इंडियन मानसून में आपको बर्स्ट ऑफ मानसून देखने को मिलेगा, ठीक है, and this burst of monsoon is
Separating the monsoon from the कह सकते हैं रेन शावर्स जो रहते हैं। कभी कभी क्या होता है ना, बोलते हैं बारिश आने से पहले जो हल्की हल्की फुल्की बौछार आती है, तो हल्की फुल्की बौछार और हल्की फुल्की बौछार में और बारिश आ जाने में यही फर्क होता है कि जब बारिश आती है तो उसे बर्स्ट ऑफ मानसून कहते हैं। तो normal rainfall increases suddenly and continuous continuous constantly for several days. तो जैसे हल्की फुल्की बुहार में तो ऐसा होता है ना कि एक दिन बारिश गिरे पंद्रह दिन तक पानी नहीं है, बस वो मिट्टी को जमा के चले गई थी एक बार। तो लेकिन जब क्या होता है बर्स्ट ऑफ मानसून में आपको क्या देखने को मिलता है कि नॉर्मल रेनफॉल जो रहती है, नॉर्मल रेनफॉल वो इंक्रीज होती है सडनली, ठीक है, एंड कंटिन्यूसली कॉन्स्टेंटली, ठीक है, कंटिन्यूसली और कॉन्स्टेंटली वो गिरता रहता है पानी। जैसे देखते हैं ना जब झड़ लगती है जिसको कहते हैं, तो सात आठ दिन तक पानी गिर रहा है तो गिर ही रहा है, उस तरह का क्या है आपको यहाँ पे बर्स्ट ऑफ मानसून में वो वो चीज देखने को मिलेगी, ठीक है, बर्स्ट ऑफ मानसून में वो चीज देखने को मिलती है। समझ में आया? तो let us see how monsoon arrives in India. कैसे आता है? ढोल नगाड़े बाजों के साथ, जी हाँ, कुछ उसी तरह से। तो by the first week of June the monsoon arrives at the southern tip of the Indian peninsula, ठीक है। तो इंडियन पेनिनसुला की अगर बात करें तो southern tip of Indian peninsula Kerala जो है, तो केरला में क्या है, कब तक आ जाता है? By the first week of June, ठीक है, स्वागत है। तो रेड कारपेट एंट्री होती बढ़िया। यहाँ पे आप जैसे देखोगे तो मैंगो शावर्स के फॉर्म में पहले समर्स के टाइम पीरियड में ही बारिश हल्की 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 फुल्की बूंदें जो है आने लगती है, ठीक है। और उससे भी पहले जैसे अगर आप देखोगे तो हमारे जो आइलैंड पार्ट है ना, आइलैंड पार्ट में लक्षद्वीप हो गया, अंडमान निकोबार आइलैंड हो गया, तो यहाँ पे और पहले बारिश आ जाती है, यहाँ सबसे पहले आती है और सबसे लास्ट में जाती है बारिश, ठीक। तो by the first week of June the monsoon arrives at the southern tip of Indian peninsula, ठीक है। और मानसून जो है तो सदर्न टिप पे आके फिर क्या है, सदर्न टिप पे आके अपने आप को दो हिस्सों में डिवाइड कर लेता है। जैसे यहाँ के बोलता है चल मैं इधर जाता हूं, तू इधर जा, ठीक है। इस तरह से दोनों अपने अपने अलग रास्ते बना लेते हैं। तो मानसून जो है अपने को दो ब्रांचेस में क्या कर लेता है, डिवाइड कर लेता है। अरेबियन सी ब्रांच, ठीक है, अरेबियन सी ब्रांच और उसी के साथ साथ में the Bay of Bengal branch. तो मानसून अपने आप को दो ब्रांचेस में डिवाइड कर लेता है, समझ में आया, ठीक है। I am trying कि आपको ये जो फैक्चुअल पार्ट है ये एसएच बुक में से मिल जाए, लेकिन फिर भी अगर कुछ एक्सप्लेनेशन वाला पार्ट है तो मैं देते चलूँगा, ठीक है। अरेबियन सी ब्रांच की अगर हम बात करें तो अरेबियन सी ब्रांच और बे ऑफ बंगाल ब्रांच समझ में आ रहा है ना, ये अरेबियन सी ब्रांच इधर आएगी और बे ऑफ बंगाल ब्रांच इधर आएगी, समझ में आ गया। अब देखो क्या है, तो Arabian Sea branch reaches Mumbai by tenth of June, ठीक है। टेंथ ऑफ जून तक क्या है, दस जुलाई, दस जून तक अरेबियन सी ब्रांच जो है कहां पहुँच जाता है, मुंबई, ठीक है। तो या मुंबई से ऐसे बारिश स्टार्ट होती है हमारी, मान के चलो मुंबई, मतलब ऐसा नहीं है कि मुंबई जाके ही मुंबई से गेट है वहाँ से कोई हवा आ, कह सकते हैं मानसून लेडन विंड्स जो है वो मुंबई से एंटर करेगी। वो एक कहने का तरीका है कि मुंबई एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है वहाँ, मतलब वेस्टर्न कोस्ट पे आप 10 तारीख के आसपास जैसे देखोगे तो मानसून विंड्स जो है टकराना चालू हो जाती है वेस्टर्न कोस्ट पे, ठीक है। फिर क्या होता है, moves to Saurashtra, Kutch and central part. और इस तरह से क्या है, यहाँ से एंट्री लेने के बाद में ये विंड्स जो है, ये अरेबियन सी ब्रांच जो है तो सौराष्ट्र, ठीक है, ये सेंट्रल पार्ट जो है मालवा वगैरह, यहाँ पे अंदर एंट्री मार जाती है कि आ गए हम, ठीक है, हम आ गए, इस टाइप से। क्लियर हुआ। अब फिर क्या होता है, अब अगर दूसरे ब्रांच की बात करें बे ऑफ बंगाल ब्रांच, तो arrives in Assam by first week of June, ठीक है, फर्स्ट वीक ऑफ जून जो है तो ये भी इधर बे ऑफ बंगाल में तेजी से दौड़ लगाते हुए क्या है,
असम में पहुंचती है फर्स्ट वीक ऑफ जून तक, ठीक है। ये भी बोलती है हम आ गए, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, फर्स्ट वीक ऑफ जून में आपको यहाँ पे आसाम में पहुंचते हुए देखने को मिल जाएगी कौन सी, Bay of Bengal branch. Fine, Bay of Bengal branch पहुंच गई। अब due to Himalayas deflect west on Ganga plains, अब ये ब्रांच जो है, तो ये ब्रांच अगर देखो मैं बोलता हूं हिमालय जो है ना हमारा रिलीफ फीचर कैसे climate को कंट्रोल करता है, उधर से तो रोक रहा है किसको, उधर से तो रोक रहा है जो कोल्ड सेंट्रल एशियन विंड्स आ रही है उसे रोक के रखा है, ठीक है, बॉडीगार्ड बना हुआ है। लेकिन साथ ही साथ क्या हो रहा है, जो हमारे काम की चीज है ये मानसून विंड्स जो है, अगर हिमालयाज नहीं होते तो मानसून विंड्स निकल जाती, ऐसा बोलती हम आ गए और हम जा रहे हैं, ठीक है, चाइना चले जाती। लेकिन हिमालयाज है तो हिमालयाज खड़े हैं, उस कारण से डिफ्लेक्ट कर देते हैं। तो जैसे ना है कि
क्या होता है, पुलिस वाले खड़े हैं, हम गाड़ी लेके जा रहे हैं, गाड़ी लेके जा रहे हैं, उधर देख लिया तो घूम जाओ। तो इस तरह से क्या होता है, वही यहाँ पे भी होता है कि विंड्स जो रहती है तो विंड्स जा रही होती है, ठीक है, बे ऑफ बंगाल से जो मानसून लेडन विंड्स होती है, साउथ वेस्ट विंड्स होती है, ठीक है, तो वो क्या करती है, वो आसाम में first of first week of June तक पहुंच जाती है, लेकिन फिर वो डिफ्लेक्ट कर जाती है due to Himalayas in the central part, ठीक है। सेंट्रल पार्ट मतलब क्या है, सेंट्रल पार्ट वो भी इधर उत्तर प्रदेश, बिहार, इन रीजन्स में बारिश करते हुए फिर आगे बढ़ेगी, इन रीजन्स में बारिश करते हुए आगे बढ़ेगी। समझ में आया? तो merges over north western part by the first week of July, western Uttar Pradesh, Punjab, Haryana and experiences monsoon in eastern Rajasthan. अब क्या है, तो ये जो दो बिछड़े मेले में घूमे हुए यार थे ना, वो वापस मिल जाते हैं। ये इस तरह से ऐसे जाती है, ये वाली विंड जो सेंट्रल एशिया वगैरह से होते, मतलब सेंट्रल इंडिया से होते हुए जाती है, तो यहाँ पे मर्ज करके फिर ये, ये दोनों ब्रांचेस जो हैं मानसून की, ये बाकी जो पार्ट है, पंजाब हो गया, राजस्थान हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, इस पूरे पार्ट में बारिश इस तरह से हो जाती है। आप बोलोगे सर ये इधर कहाँ होगी बारिश, ठीक है, तो यहाँ पे भी बारिश होती है, यहाँ पे यही वाली जो विंड्स है ना, इस तरह से क्या है धीरे धीरे पहुंचती है। वेस्टर्न घाट पे पहले हो जाता है लीवर्ड साइड जो यहाँ पे कम बारिश होती है, फिर क्या है बे ऑफ बंगाल ब्रांच जो है तो इस तरह से डिफ्लेक्ट होकर पूरा पूरे इंडिया पे घनघोर बादल क्या है छा जाते हैं इस तरह से। क्लियर हुआ? तो ये क्या है, ये ऑनसेट समझाया मैंने आपको, मर्ज हो गई, ठीक है, किधर गई, हाँ, तो merges over north western part by the first week of July, western Uttar Pradesh, Punjab, Haryana experiences monsoon in eastern Rajasthan, ठीक है, सब जगह पानी आ गया। तो जो सूखी धरती थी, गर्मी में तप रही थी, वो अब क्या पानी मिल गया उसको। On the other hand the withdrawal of monsoon is more gradual process. ये तो ऑनसेट समझाया, अब विड्रॉल की बात करें ना, जाता कैसे है, तो begins from the north western state of India by early September. तो अर्ली सितंबर आते आते क्या है कि जो नॉर्थ वेस्टर्न स्टेट से राजस्थान हो गया, पंजाब हो गया, तो इधर से धीरे धीरे विड्रॉ करने लगता है, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है, फिफ्टींथ ऑफ सितंबर से, ठीक है मैं जाती हूं, तो इस तरह से क्या मानसून, मानसून विंड जो है वो विड्रॉ करना स्टार्ट करती है, विड्रॉ करना स्टार्ट करती है बाय मिड अक्टूबर, ठीक है, by mid October it withdraws completely from the north, from the northern half of the peninsula, ठीक है। तो by mid October it withdraws completely from the northern half of peninsula. By December the monsoon withdraws from the whole country. और दिसंबर आते आते क्या होता है कि पूरी कंट्री से विड्रॉ कर जाती है। Withdrawal of monsoon over island, तो जो मैंने आपको बताया आइलैंड जो है, तो जैसे लक्षद्वीप आइलैंड है, अंडमान निकोबार आइलैंड है, तो यहां पे सबसे पहले मानसून आता है और जाता भी सबसे लास्ट में, क्योंकि अब ये विड्रॉ करके जब मानसून विंड्स जाएंगी भी ना, तो पूरी कंट्री से रिट्रीट कर जाएंगी, लेकिन आखिरी में क्या आएंगे, आखिरी में आइलैंड ग्रुप्स आएंगे। तो विड्रॉ भी सबसे आखिरी में करती है ये, समझ में आया, विड्रॉ भी सबसे आखिरी में करती है। क्लियर। फिर अब सीजन्स की बात करें तो ऑनसेट हो गया, विड्रॉल हो गया। अब सीजन्स की बात करें तो India is having a monsoon type of climate, it is characterised by distinct seasonal pattern. तो अलग-अलग सीजन आपको देखने को मिलेंगे। climate क्या हो गया, climate आपका मानसून हो गया, लेकिन उसमें अलग-अलग वेदर कंडीशंस है depending on the monthly atmospheric conditions. अगर आप समझोगे तो क्या है, it is, uh, there are distinct seasonal patterns. जैसे, जैसे आप क्या देखोगे डिस्टिंक्ट सीजनल, सीजनल पैटर्न्स में weather conditions greatly change from one season to other. क्या क्या सीजनल पैटर्न है, तो इधर गए, हाँ, कोल्ड वेदर सीजन होता है, हॉट वेदर सीजन होता है, एडवांसिंग मानसून जिसे रेनिंग सीजन कहते हैं, रिट्रीटिंग मानसून जिसे हम एक ट्रांजिशन सीजन कहते हैं, मतलब जिसमें क्या है कि आप, अ, बारिश से एक नए सीजन की तरफ जा रहे हो, मतलब विंटर्स की तरफ जा रहे हो, ठीक है। तो ये, ये ट्रांजिशन है, मतलब यहां से यहां वापस वाला सीजन जो आता है ना, ये वाला, समझ में आया। तो on the basis of this four main seasons can be identified, ठीक। अब क्या हो रहा है, ये जो सीजन्स है ना, तो सीजन्स भी क्या कहा जा रहा है, most of the time they are observed in the interior parts, the coastal areas do not experience much variation. आप कोस्टल रीजन में जाओगे ना तो कोस्टल रीजन में एक जैसे ही है ना, ठंड है ना गर्मी है, ठीक है। बारिश होती तो हाँ दिख जाता है कि पानी गिर रहा है, बाकी almost throughout the year आपको यूनिफॉर्मिटी देखने को मिलेगी। लेकिन इंटीरियर पार्ट जो है, दिल्ली, दिल्ली इंटीरियर पार्ट है ना, गर्मी भी भीषण, सर्दी भी भीषण, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, ये जो सीजन की हम बात कर रहे हैं, ये सीजन जो है कहां ऑब्जर्व होते हैं ज्यादा, इंटीरियर पार्ट में, ठीक है। इंटीरियर पार्ट में सीजन जो है ज्यादा ऑब्जर्व होते हैं। जैसे अब एक पहला सीजन जो आपका cold weather season, again I am repeating it कि फैक्चुअल है, आप खुद पढ़ के कर सकते हो, जहां जरूरत पड़ेगी वहां समझाते चल रहा हूं मैं आपको। तो जैसे क्या है कोल्ड वेदर सीजन, और क्वेश्चन बनते भी हैं, write a short note on the cold weather season winters, winter पे शॉर्ट नोट लिखो, वन मार्क्स में पूछ लिए जाते हैं। महावट क्या होता है, जैसे तो विंटर में जो वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस के कारण रेनफॉल होती है, पढ़ा है अभी, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, छोटे छोटे फैक्ट्स है, वो ध्यान रखना। और मैं आपको सीजन समझाते चलता हूं। विंटर जो है, तो विंटर कब से स्टार्ट होता है, मिड ऑफ नवंबर से, स्टे स्टिल फरवरी, दिसंबर जनवरी सबसे ज्यादा ठंडे महीने होते हैं। इस बार अभी फरवरी चल रहा है, लेकिन फरवरी में भी बहुत ठंडा है, ठीक है, ठंडा ही ठंडा है। अब तो सब ऊट पटांग हो गए, सीजन भी कभी भी कुछ भी हो सकता है, क्लियर। अब टेम्परेचर की बात करें तो temperature decreases from south to north, ठीक है। टेम्परेचर जो है, टेम्परेचर कैसे डिक्रीज होता है, देखो टेम्परेचर डिक्रीज होता है साउथ से नॉर्थ की तरफ, ऐसे डिक्रीज होता है, ठीक है, ऐसे डिक्रीज होता है टेम्परेचर। क्यों? क्योंकि आप देखोगे साउथ जो है तो क्या है, इक्वेटर के पास है, तो यहां तो क्या है हर समय गर्मी, लेकिन आप जैसे जैसे नॉर्थ में जाओगे तो आप क्या बढ़ाते जा रहे हो, लैटिट्यूड बढ़ाते जा रहे हो। और क्लाइमेटिक कंट्रोल्स में क्या पढ़ा सीखा आपने, लैटिट्यूड इन्फ्लुएंसेस द climate. तो हायर लैटिट्यूड में climate में आपको वैसे ही टेम्परेचर में ड्रॉप देखने को मिलेगा। तो विंटर सीजन जो है तो विंटर साउथ में कम आता है, लेकिन नॉर्थ में बहुत जोर से आता है, ठीक है, नॉर्थ में बहुत जोर से आता है। कश्मीर में चले जाओगे तो और भयंकर भीषण वाला विंटर, ठीक, भयंकर भीषण वाला विंटर होता है। Is that clear, समझ में आ रही है चीजें? तो इस तरह से क्या है कि ये जो पॉइंट बताया गया है कि temperature decreases from south to north, ये समझ में आया? North east winds prevail over the country. अब विंटर सीजन में क्या होता है, नॉर्थ ईस्ट विंड्स जो है, जो मैंने आपको भी बताया कि India lies in the north east trade wind region, तो इस तरह से क्योंकि आईटीसीजेड वगैरह सब नीचे हैं, पूरे नीचे गए हुए हैं गर्मी बनाने, गर्मी की छुट्टी बनाने, हमारे यहाँ क्योंकि विंटर्स चल रहे हैं, ठीक है, सदर्न हेमिस्फीयर में समर्स चल रहे होंगे, तो हमारी कंट्री के ऊपर क्या प्रिवेल कर रही होती, कौन सी विंड, नॉर्थ ईस्ट विंड जो है वो प्रिवेल कर रही होती है। ये जो नॉर्थ ईस्ट विंड रहती है तो नॉर्थ ईस्ट विंड क्या रहती है, ड्राई रहती है नेचर में, तो ये ड्राई सीजन रहता है। इसीलिए क्या कहते हैं, हमारे हाथ पर तिरने लगते हैं ना, क्या मॉइस्चराइजर लगा लगा के घूमते, क्यों? क्योंकि ड्राई विंड चल रही होती है ठंड के समय में, ठीक है, मॉइस्चर नहीं रहता उसमें। क्लियर हुआ? मतलब geography is a very wonderful subject यार, आप उसे ऑब्जर्व तो करो जरा। ड्राई विंड मतलब उस समय पे ड्राइनेस क्यों होती है, क्योंकि विंड्स ही कैसी चल रही होती है, north east, north east winds में कोई मॉइस्चर नहीं होता है, ठीक है, विंटर सीजन है। Same amount of, some amount of rainfall occurs on the Tamil Nadu coast. हाँ, ये भी एक सवाल है अच्छा कि ऐसे तो कहीं बारिश होती नहीं है विंटर्स में, मेन विंटर्स में जैसे अगर आप देखोगे तो होती है, वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंस अभी पढ़ेंगे, लेकिन जो रिट्रीटिंग मानसून होता है ना, जो लौट के जा रहा होता है इधर से बे ऑफ बंगाल वाला ब्रांच जो लौट के जाएगा, तो वो क्या करता है, यहाँ बे ऑफ बंगाल से कुछ मॉइस्चर उठा लेता है। तो कभी-कभी मानसून मतलब रिट्रीटिंग मानसून जो होता है विंटर्स में आपको तमिलनाडु कोस्ट पे बारिश होते हुए जरूर देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि ये जो विंड्स रिट्रीट करके जा रही थी तो इन्होंने मॉइस्चर उठा लिया था चोरी से, बे ऑफ बंगाल से, वो मॉइस्चर चोरी से लेके जा रही थी, तमिलनाडु बोलता है कहां कहां ले जा रहे हो, ठीक है गिराओ। तो यहाँ पे क्या होता है, जब तमिलनाडु के ऊपर से ये विंड्स निकलती हैं रिट्रीटिंग मानसून की विंटर में जो नॉर्थ ईस्ट विंड्स निकल रही होती है, तो नॉर्थ ईस्ट विंड्स ने जो बे ऑफ बंगाल से मॉइस्चर उठाया होता है वो आप क्या करती है, प्रेसिपिटेट कर देती है तमिलनाडु पे। तो एट टाइम्स आपको क्या देखने को मिलता है, some amount of rainfall occurs on the Tamil Nadu coast. समझ में आया? ठीक है। अब due to low pressure winds blow from surface, ठीक है, due to low pressure winds blow from surface interior land, ठीक है। तो इसी कारण क्या होता है, जब सरफेस पे हवाएं चल रही होती है तो ज्यादा कोई मॉइस्चर नहीं होता है, ऊपर क्लियर स्काई होता है, तो क्या देखने को मिलता है, normally clear sky, low temperature and low humidity and feeble variable winds are the characteristic of this weather, ठीक है। अब क्या होता है, impact of western cyclonic disturbances. Recall करो, मैंने बताया था वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस क्या है। यहाँ मेडिटेरेनियन सी है तो upper air circulatory wind jet stream जो रहती है, ठीक है, जो वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम रहती है वो ऊपर से क्या करके लाती है, अपने साथ मॉइस्चर लेके आती है, और टाइम पीरियड क्या रहता है, विंटर्स का ही रहता है। क्यों? क्योंकि विंटर्स में वो साउथ ऑफ हिमालयाज में फ्लो कर रही होती है, तो साउथ ऑफ हिमालयाज में फ्लो कर रही होती है तो क्या करती है, अपने साथ मॉइस्चर लेके आती है और उस मॉइस्चर को प्रेसिपिटेट करवा के चले जाती है, ठीक है, उस मॉइस्चर को प्रेसिपिटेट करवा के चली जाती है। तो what is the impact of western cyclonic disturbances? Western cyclonic disturbances का इंपैक्ट यही होता है कि विंटर रेनफॉल, जिसे महावट की बारिश भी कहा जाता है, वो आपको देखने को मिलेगी, which is useful for rabi crops. क्योंकि क्या होता है, खारिफ क्रॉप जो होती है तो उसको तो
पानी मिल जाता है। खरीफ क्रॉप मतलब जो रेनी सीजन वाली क्रॉप होती है, लेकिन विंटर सीजन वाली क्रॉप जो रहती है उसको पानी कौन देगा बेचारी को, तो उसको पानी देता है वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस। तो इस कारण से क्या होता है, impact of western cyclonic disturbances का ये है कि विंटर में रेनफॉल हो जाती है, which is helpful for the farmers in their rabi crops. ठीक है, what is the impact on peninsula region? Peninsula region ऐसा है अपने को क्या फर्क पड़ता है, ठीक है, पेनिनसुला, पेनिनसुला रीजन मतलब ये वाला पार्ट जो, तो peninsula region is, uh, is be like क्या फर्क पड़ता है अपने को, कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्यों? क्योंकि जो भी ये चेंज आना है, तो मैंने आपको बताया कि विंटर्स जो है तो साउथ में उतने ज्यादा ऑब्जर्व नहीं किए जाते हैं, नॉर्थ में ज्यादा ऑब्जर्व किए जाते हैं। तो सदर्न पार्ट तो फिर भी रिलेटिवली क्या है, एज इट इज रहता है, एज इट इज रहता है। तो विंटर्स जो है पेनिनसुला पार्ट पे उतना ज्यादा ऑब्जर्व नहीं किया जाता है। ठीक है, कोल्ड वेदर सीजन, ये वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस के बारे में बताया मैंने आपको कि किस तरह से वो इंडिया में मॉइस्चर लेके आ जाती है। समझ में आया? तो ये हो गया हमारा विंटर्स। अब आते हैं समर्स पे। समर्स में क्या है देखो, तो it begins from March to May. Summers तो सबको ध्यान रहते हैं, हाँ सर छुट्टी तो आएगी, ठीक है। तो मार्च टू मई, मार्च में क्यों आते हैं? क्योंकि मैंने बताया था प्रेशर बेल्ट शिफ्ट होता है। प्रेशर बेल्ट मार्च और मई, मार्च का जो टाइम पीरियड रहता है, तो इस टाइम पीरियड में क्या होता है, आईटी सीजन जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे जाता है due to the northward movement of sun. Sun ये लिखने का तरीका है northward movement, sun is like a father, तो वो कहीं नहीं जाते हैं, ठीक है, वो वहीं रहते हैं। लेकिन अर्थ के कर्वेचर के कारण, अर्थ के रिवॉल्यूशन के कारण क्या होता है, अब सन की डायरेक्ट इंसुलेशन कहां आ रही होती है, नदर्न हेमिस्फीयर में। डायरेक्ट इंसुलेशन नदर्न हेमिस्फीयर में मतलब क्या है, मतलब कि समर्स आ गए हैं, northward shift of pressure belt. Pressure belt जब नॉर्थवर्ड शिफ्ट करेंगे तो उससे क्या है, आपको हॉट वेदर सीजन वाले कैरेक्टरिस्टिक्स देखने को मिलेंगे नदर्न हेमिस्फीयर में। ठीक है, तो इंक्रीज इन द टेम्परेचर क्या है, increase in temperature over the time, exception peninsula region. वही पेनिनसुला रीजन भी लाइक अपने को क्या फर्क पड़ता है, क्यों? क्योंकि पेनिनसुला रीजन में आप जैसे देखोगे तो क्या है, मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस ऑफ सी जो है वो चलती रहती है, तो पेनिनसुला रीजन इज लाइक अपने को क्या फर्क पड़ता है। ठीक है, चलो तो ये हो गया। तो increase in the temperature over time, ठीक है, एक्सेप्शन पेनिनसुला रीजन क्यों है समझा दिया। Formation of low pressure over the Indian land mass, ये तो आप समझ ही गए होंगे। क्या हमने मानसून जब पढ़ा तो आपको क्लियर हो ही गया था कि जब प्रेशर बेल्ट शिफ्ट हो जाता है, आईटीसी से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर 23 एंड हाफ डिग्री पे आ जाता है, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे इंटेंस लो प्रेशर बन जाएगा, यहाँ पे इंटेंस लो प्रेशर बन जाएगा। ठीक है, तो इंडियन लैंडमास के ऊपर आपको लो प्रेशर एरिया देखने को मिलेगा। और यहाँ पे तब चल रही होती है एक बहुत भीषण भयंकर गर्म हवा जिसका नाम है लू। ठीक है, तब चल रही होती है लू। तो these are strong gusty hot dry winds blowing during the day over the north and north western India. ठीक है, तो नॉर्थ और नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया पे ये जो गर्म हवाएं, उन गर्म हवाओं में एक चल रही होती है लू। ठीक है, direct exposure to these winds may be even prove to fatal. ठीक है, ये बच्चे को देखो, क्या है, छोटे छोटे कपड़ों में घूम रहा है, इसको लू लग जाएगी ना तो बहुत तेजी से बीमार होता है। डायरेक्ट एक्सपोजर मतलब क्या है, इसीलिए कहते हैं ना कि बाहर निकल रहे हो क्या गर्मियों में तो पूरे ढक के जाओ अपने आप को अच्छी तरह से, कपड़ा वपड़ा बांध के जाओ चेहरों पे। क्यों? क्योंकि डायरेक्ट एक्सपोजर, ये जो हॉट गस्टी विंड्स जो फ्लो कर रही होती है जिसे लू कहते हैं, वो हवा एक बार लू लग जाती है तो लूले पड़ जाते हैं हम बिस्तर में, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, direct exposure to these winds may even prove to be fatal. So these are some of the characteristics of hot weather season. Question यही बनता है, what are the characteristics of hot weather season, ये आपने लिख लिया। समझ में आ रही है मेरी बात? क्वेश्चन क्या बनेगा, ठीक है। Dust storms are very common in North India during this time. At times these storm brings temporary relief. और क्या होता है, कभी कभी डस्ट स्टॉर्म चलती है, हवाएं बहुत तेज आंधी तूफान टाइप से आता है, देखा होगा घर में पूरा कचरा कचरा हो जाता है। और लेकिन कभी कभी इसी कचरा कचरा के चक्कर में क्या है कि छोटी मोटी बूंदाबांदी भी हो जाती है, ठीक है, छोटी मोटी बूंदाबांदी भी हो जाती है। और उसी के चलते क्या होता है, टेम्परेचर में एक थोड़ा सा डिप देखने को मिलता है, रिलीफ मिल जाता है, ठीक है। जैसे कभी कभी नहीं होता है कि गलती से किसी ने गर्मी के दिन में ठंडा पानी डाल दिया तो ऐसा लगता है भाई मैं यहीं बैठ जाता हूँ और डाल दे, ठीक है, और ठंड में डाल दिया तो ऐसा लगता है कि तू यहाँ दिख मत जाना अब। तो वही वाली चीज है कि कभी कभी क्या होता है, ये डस्ट स्टॉर्म्स के चलते छोटी, थोड़ी बहुत बूंदाबांदी हो जाती है, तो उससे it lowers the temperature and brings light rain in and cool breeze, ठीक है। तो ये एक अच्छा रिलीफ हो जाता है। अब क्या होता है, जैसे जैसे ये हॉट वेदर सीजन खत्म हो रहा होता है ना, वैसे वैसे अपना विकराल रूप ले रहा होता है, मतलब विंड जो है हाई प्रेशर से लो प्रेशर बहुत तेजी से चलने लगती है, ठीक है। तो उसी के चलते क्या होता है, during the end of the season thunderstorm,
Violent winds, torrential downpours. Torrential downpours मतलब क्या, हवा कर, बहुत तेज हवा हवा चली और उस कारण से क्या है, आ, बारिश हो जाती है। जब क्या इंटेंस क्या कहते हैं प्रेशर कंडीशंस हो जाती है तो वो बारिश में कन्वर्ट हो जाती है। Often accompanied by hail are observed, कहीं कहीं बारिश वो ओले भी गिर जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, इस तरह से आप देखेंगे तो during the end of the season अपनी विदाई किस तरह से लेता है ये सीजन, क्योंकि इसके बाद में रेनी सीजन आना है, तो बहुत थंडर स्टॉर्म वगैरह, बिजलियों का कड़कना, तेज हवाएं चलना, ये सारा सब कुछ हो रहा होता है। और इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, काल बैशाखी कहा जाता है वेस्ट बंगाल में, ठीक है। और ये जो छोटी मोटी जैसे यहाँ पे लिखा ना लाइट और लाइट रेनफॉल वगैरह हो गया, एट टाइम्स क्या कंप्लीट विथ हेल स्टॉर्म वगैरह, ये सब कुछ हो गया, तो बारिश भी हो जाती है, ठीक है। तो इसे क्या कहा जाता है, प्री मानसून शावर भी कहा जाता है, ठीक है, प्री मानसून शावर भी कहा जाता है या फिर मैंगो शावर भी कहा जाता है। क्यों मैंगो रख के नहाते क्या लोग? नहीं, मैंगो शावर इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जो प्री मानसून शावर होती है ना, मानसून के आने से पहले बैड वेदर कंडीशंस में जो बारिश होती है, तो ये बारिश क्या करती है, आम को पका देती है, ठीक है। प्रकृति कितनी प्यारी है ना, मतलब छोट ये जो बूंदें गिरती है पानी की, तो इससे आम जो है ना, मैंगो जो है वो पक जाते हैं, इसलिए मैंगो शावर्स कहा जाता है। तो आम बढ़िया नहा धो के निकलने के लिए तैयार हो जाए कि बस अब पक गए, हम तोड़ तोड़ के ले जाएंगे और मार्केट में बेचेंगे, ठीक है। तो मैंगो शावर्स भी कहा जाता है। काल बैसाखी ध्यान रखना, मैंगो शावर ध्यान रखना, कैरेक्टरिस्टिक ध्यान रखना हॉट वेदर सीजन के। अब हॉट वेदर सीजन मतलब विंटर्स गए, समर्स आए, समर्स के बाद में अब क्या आएगा, समर्स के बाद में आता है रेनी सीजन, ठीक है। रेनी सीजन या फिर इसे क्या कहा जाएगा, एडवांस, एडवांसिंग मानसून, ठीक है, एडवांसिंग मानसून भी समझो। तो it begins by early June, ठीक है, bringing rainfall for the whole country, पूरे देश के लिए रेनफॉल लेके आ जाता है। कौन आया? बारिश आई है, ठीक है, उस तरह से। तो अर्ली जून जो है विद दी, ठीक है, विद दी रिट्रीट, या फिर कह सकते हैं रिट्रीट तो नहीं कहेंगे, ठीक है, with the end of hot weather season, summer season के एंड के साथ साथ में क्या होता है, आपको यहाँ पे देखने को मिलता है कि क्या आ रहा होता है, रेनी सीजन आ रहा होता है। कैरेक्टरिस्टिक क्या है, ठीक है, एडवांसिंग मानसून की कैरेक्टरिस्टिक ये है कि south west winds flowing with an average velocity of 30 kilometre per hour. तो रिवर्सल तो हो ही गया विंड डायरेक्शन में, विंटर्स में चल रही होती नॉर्थ ईस्ट से विंड, लेकिन अब क्या है, अब समर्स आ गए थे और समर्स ने पूरा कार्यक्रम बिगाड़ दिया था। यहाँ लो प्रेशर बन गया है, यहाँ हाई प्रेशर बन गया है, ध्यान आ रहा है इंडियन मानसून, तो यही एडवांसिंग मानसून है। तो अब विंड्स कैसी चलने लगती है, साउथ वेस्ट, पूंछ पकड़ो और नाम पता करो, साउथ वेस्ट मानसून विंड्स चलने लगती है, ठीक है, इस तरह की साउथ वेस्ट मानसून विंड्स चल रही होती है। साउथ वेस्ट मानसून विंड्स जो रहती है तो ये क्या करती है, प्रेसिपिटेशन करवाती है। ये साउथ वेस्ट मानसून विंड्स बारिश करवाती है, किधर गए, हाँ, ये बारिश करवाती है। तो south west winds flowing with an average velocity of 30 kilometre per hour brings a total change in the weather, ठीक है, वेदर में पूरा टोटल चेंज आ जाता है, वेदर में टोटल चेंज आता है, रेनफॉल आने लगती है, and the amount of rainfall received may vary from region to region. अब देखो बारिश तो आ गई, तो इस तरह से क्या आ गया, बधाई हो, ठीक है, बारिश आ गई है, लेकिन ये बारिश हर जगह एक जैसी नहीं आती। क्यों? क्योंकि आप देखोगे तो देश में कहीं आपको 400 सेंटीमीटर में रेनफॉल भी देखने को मिलेगी, कहीं 4 सेंटीमीटर में भी देखने को मिलेगी, लेकिन हाँ ये है कि पूरी कंट्री का जो है वो बदल जाता है मौसम। Monsoon have a break in rainfall, और बारिश भी ऐसी नहीं आई तो धम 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 पानी गिरते ही रहेगा। आप क्या देखते हैं, ड्राई और वेट स्पेल देखने को मिलते हैं आपको। ड्राई और वेट स्पेल जो रहते हैं मानसून में, और वही मानसून के ब्रेक्स कहलाते हैं, इसे मानसून ट्रफ कहा जाता है, ठीक है। मतलब ऐसा होता है ना, बारिश आती सात दिन पानी गिरता है, फिर सात दिन पानी गिरने के बाद कुछ दिन खुल जाता है, पानी सूख जाती है जमीन, हम सोचते हैं चलो खेलने जाएँगे ग्राउंड में, पता लगता है पानी फिर आ गया, फिर कीचड़ कीचड़ हो गया, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है, ड्राई और वेट स्पेल जो होते हैं उसे क्या कहा जाता है, ब्रेक्स इन मानसून कहा जाता है। What is the impact of uncertainties of monsoon, और ये, ये जो स्पेल होते हैं ड्राई और वेट स्पेल, ये ब्रेक जो होता है तो कभी-कभी बड़ा भी हो जाता है, और इसके चलते जो अनसर्टेनिटीज कभी बनती है ना मानसून में कि कब आ रहा है कब नहीं आ रहा है, एलिनो जैसे कभी-कभी काम बिगाड़ देता है। जिस साल एलिनो रहेगा, कनेक्ट करना, जिस साल एलिनो रहेगा तो उस साल क्या है कि यहाँ जैसे अगर आप देखोगे तो क्या हो गया, warm ocean current, warm ocean current, warm ocean current, warm ocean current, तो यहाँ लो प्रेशर ही रहेगा, यहाँ भी लो प्रेशर ही रहेगा, तो ये लो प्रेशर को अट्रैक्ट करने के लिए कोई मिलेगा नहीं, ठीक है। तो अब क्या होगा कि अब मानसून है ही नहीं मजबूत, बैठे हैं किसान हाथ पे हाथ रख के अनसर्टेनिटीज में कि बारिश आएगी, ठीक है, बारिश आएगी हम खेती करेंगे। तो जो अनसर्टेनिटीज है किस चीज की, what is the impact of uncertainties of monsoon, कि it may ruin the whole economic cycle, क्योंकि India is, India is an agrarian country, ठीक है, और एग्रेरियन कंट्री तो मानसून का बहुत बेसब्री से इंतजार किया जाता है, लेकिन जब मानसून में अनसर्टेनिटीज होती है ना तो वो पूरे के पूरे सिस्टम को बिगाड़ के रख देती है, ठीक। चलो अब जैसे देखें तो अगला सीजन क्या है, रिट्रीटिंग या फिर पोस्ट मानसून, जिसे हम क्या है ट्रांजिशन सीजन भी कहते हैं। ट्रांजिशन सीजन मतलब क्या है कि मानसून खत्म होगा, मानसून खत्म होने के बाद में क्या आ जाएगा, मानसून खत्म होने के बाद में वापस विंटर, वही साइकिल चालू हो गया। तो ट्रांजिशन सीजन को समझो। तो begins from October November with the apparent movement of sun towards the south. अब क्या है, सन अभी अब साउथ की तरफ जाना चालू कर दिया है, सन ने नॉर्थ की तरफ आके वो पूरा रिवर्सल करके चले गया, रिवर्सल करके चले गया। अब वापस क्या है, साउथ की तरफ जा रहा है सन, सन साउथ की तरफ नहीं जा रहा है, मतलब सोलर इंसुलेशन अब डायरेक्ट सदर्न हेमिस्फीयर में होने लगेगी। सोलर इंसुलेशन जब डायरेक्ट सदर्न हेमिस्फीयर में होने लगेगी तो उसके चलते आप क्या देखेंगे, उसके चलते आप ये देखेंगे ग्रेजुअल रिप्लेसमेंट होगा लो प्रेशर का। जो इंडिया के ऊपर लो प्रेशर बना था वो लो प्रेशर ग्रेजुअली रिप्लेस होकर हाई प्रेशर में कन्वर्ट होने लगेगा। विंटर्स आ रहे हैं, ठीक है, मतलब उसका मतलब क्या है, विंटर्स आ रहे हैं। And the monsoon, and the monsoon winds will also withdraw from the country. और उस तरह से क्या है कि मानसून विंड्स जो है तो वो वो रिट्रीट करके जाने लगेगी, बाय बाय, ठीक है, मैं जा रही उस तरह से मानसून विंड्स जाने लगेगी, उन्होंने रिप्लेस करके अब क्या नॉर्थ ईस्टर्न विंड्स जो है, ठीक है, नॉर्थ ईस्टर्न ड्राई विंड्स वापस आने लगेगी। इसे हम क्या कहते हैं, पीरियड ऑफ ट्रांजिशन कहते हैं कि कोई गया और कोई आया, साउथ मतलब जो मानसून विंड्स थी वो गई और उनकी जगह वापस से ड्राई नॉर्थ ईस्टर्न विंड्स आने लगेंगी, ठीक है। तो hot rainy season to dry winter conditions, hot rainy season से ड्राई विंटर कंडीशंस में अब आपको चेंज देखने को मिलेगा। फिनोमिनन ऑफ अक्टूबर हीट, और यहीं पे अक्टूबर हीट आती है। अक्टूबर हीट जो पढ़ने वाली चीज नहीं है, फील करने वाली चीज है। मतलब आपने अक्टूबर के महीने में ऑब्जर्व किया कि नहीं किया पता नहीं, अब करना, अब जब आएगा अक्टूबर, बारिश हो गई होती है, जमीन गीली होती है, जमीन गीली होती है, लेकिन अब धूप भी तेज चिलकने लगती है, तो धूप तेज चिलकने लगती है तो ऐसा नहीं लगता कि आप 10 कदम चल रहे हैं तो आपकी पूरी शर्ट जो है पीछे से गीली होगी पसीने में, ऐसा लगता है कि क्या हो रहा है, ठीक है। तो वो क्या है, क्योंकि जमीन गीली है और सनलाइट जब पड़ रही होती है तो सनलाइट पड़ रही होती है तो उसके चलते क्या होता है, उसके चलते ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा होने लगती है, तो वो अक्टूबर हीट वाला फिनोमेना होता है। तो due to the condition of high temperature, temperature बढ़ रहा है धीरे धीरे, ठीक है, और क्या हो रहा है, ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी भी बढ़ रही है क्योंकि पानी ही पानी है सब जगह। Oppressive weather is felt during October, और इसे क्या कहा जाता है, अक्टूबर हीट कहा जाता है, अक्टूबर हीट कहा जाता है। This shift in the pressure condition is associated with the occurrence of cyclone. अब ये जो शिफ्ट हो रहा है ना, तो शिफ्ट क्या हो रहा है, जैसे अगर आप देखेंगे शिफ्ट में आप क्या देखने, यहां समझना साइक्लोन क्यों हो रहे हैं, शिफ्ट ऐसा हो रहा है, किधर गए, ठीक है, शिफ्ट ऐसा हो रहा है कि इंडिया जो है, तो इंडिया जो है तो इंडिया में अभी तक लो प्रेशर था, लेकिन अब इंडिया में हाई प्रेशर बनेगा, और ये पानी जो था, ये पानी क्या था, पानी गर्म है। पानी गर्म क्यों है, पानी, जैसे मैंने आपको बताया जमीन जल्दी ठंडी जल्दी गर्म होती है, तो अब जैसे जैसे क्या हो रहा है, साउथवर्ड शिफ्ट हो रहा है, कौन, सन, ठीक है, सन या फिर सोलर इंसुलेशन करो, सोलर इंसुलेशन साउथवर्ड शिफ्ट हो जाएगा तो जमीन तो ठंडी हो गई अब, ठीक है, जमीन पे हाई प्रेशर बन गया, लो प्रेशर रिप्लेस हो गया, लेकिन पानी जो है तो बड़ा शांत है, वो गर्म भी लेट हुआ था तो ठंडा भी लेट होगा वो, तो वो जब गर्म हो गया था तो वो गर्म ही है, अभी लो प्रेशर है यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ हाई प्रेशर है, इधर जमीन है, इधर हाई प्रेशर, इधर जमीन है, इधर हाई प्रेशर है, ठीक है, तीनों तरफ हाई प्रेशर है, जमीन है तो, और इधर बीच में लो प्रेशर हो गया, तो अब इधर से भी ऐसी विंड चलेगी, इधर से भी ऐसी विंड चलेगी, इधर से भी ऐसी विंड चलेगी, तो अब क्या हो रहा है, a centralised low pressure
is surrounded by the high pressure, ठीक है। तो centralised low pressure surrounded by the high pressure will lead to the convergence of wind from all the sides, ठीक है। सभी तरफ से क्या है, विंड्स आ रही है, और सभी तरफ से जब विंड्स आ रही होती है तो एक सर्कुलेटरी मोशन लेके क्या बना देती है, साइक्लोन बना देती है। देखो दो मिनट में आपने साइक्लोन सीख लिया, साइक्लोन कैसे बनता है, समझ में आ रहा? जब आप बेसिक्स पे पकड़ बना लेते हो अपनी तो आपको हर चीज समझ में आने लगती है, ठीक है। मैं इस चैप्टर को मैं बता रहा हूं आपको ईमानदारी से, मैं बारह घंटे तक पढ़ा सकता हूं, ठीक है, लेकिन ठीक है रिस्पेक्ट करो, वन शॉट लिखा है ऊपर कहीं, ठीक है, इधर लिखा है, तो उस हिसाब से मैं आपको थोड़ा सा चीजों को क्रिस्प में समझाते चल रहा हूं। लेकिन ये आपको किधर गया, हाँ, लेकिन ये आपको समझ में आया ना कि लो प्रेशर कैसे बनेगा, ये लो प्रेशर इसी तरह से बनता है, समझ में आया? लो वो साइक्लोन कैसे बनता है, क्योंकि रिट्रीट तो कर गया मानसून, लेकिन आप क्लाइमेटिक कंडीशन देखोगे तो लैंड जो है, तो जो डिफरेंशियल हीटिंग एंड कूलिंग होता है तो उसके चलते लैंड अभी भी क्या हो गई, ठंडी हो गई है, हाई प्रेशर बन गया, लेकिन पानी गर्म था तो सेंट्रलाइज्ड लो प्रेशर, ठीक है, surrounded by the, surrounded by the high pressure, ठीक है, तो सारी विंड्स कन्वर्ज होगी और उसके चलते क्या देखने को मिलेगा आपको, उसके चलते आपको साइक्लोन बनते देखने को मिलेंगे। समझ में आई मेरी बात? साइक्लोन बनते देखने को मिलेंगे। तो along with them comes the destruction, और आपको पता है जब साइक्लोन आते हैं तो पानी तो आता ही आता है, लेकिन उसके साथ डिस्ट्रक्शन आता है, ठीक है, तो बहुत ज्यादा रेनफॉल, फ्लड्स, ये सारी समस्याएं आपको देखने को मिलती है। तो हमने चारों सीजन भी पढ़ लिए, ठीक है, विंटर्स, समर्स और जो जो भी थे, रेनी सीजन और जो ट्रांजिशन वाला पीरियड था, रिट्रीटिंग मानसून वाला। तो आप क्वेश्चन कहीं से भी बनेगा, बनना चाहिए। मैं आपको ये फैक्चुअल पार्ट है, इस पर सारी चीजें समझाते भी चल रहा हूं। अब यहां पे जो है एक टॉपिक है आपका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल। तो अब ये पानी तो आ गया, हमें पता है, हमने climate में मानसून को सेंटर स्टेज पे रखा था, ठीक है। तो बोलते हैं ना हीरो का जो दोस्त था वो कौन था, मानसून था। हीरो तो हमने देख लिया, पिक्चर का हीरो तो सोलर इंसुलेशन ही रहेगी, क्योंकि आप देखो अगर आप किसी बच्चे को अभी तक ये पूरा लेक्चर हमारा खत्म होने पे आया लगभग लगभग, किसी को अगर ऐसा लग रहा होगा कि जबरन ही सोलर इंसुलेशन को हीरो बनाया, तो बाबू एक चीज समझना, जो भी हुआ सब प्रेशर कंडीशंस के हिसाब से हुआ, विंड्स भी चल रही है तो प्रेशर कंडीशंस के हिसाब से चल रही है, ठीक है। और ये सारा सब कुछ जो प्रेशर बन रहा है लो प्रेशर हाई प्रेशर, इसका कोर क्या है, कोर है सोलर इंसुलेशन। तो हुआ ना हीरो सोलर इंसुलेशन इस पिक्चर का, ठीक है। लेकिन उसके अलावा मानसून को भी हम पढ़ रहे हैं, तो मानसून को अगर हम पढ़ते हैं, रेनफॉल को अगर हम पढ़ते हैं, तो रेनफॉल का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है देखो, the rainfall over India is unevenly distributed. Rainfall जो है अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है। Western coast and the north eastern part receives about 400 centimetre rainfall, ठीक है। तो जैसे अगर आप देखेंगे हमारी कंट्री का जो वेस्टर्न कोस्ट वाला पार्ट है, हाँ जी सुनो, ये चैप्टर आज कंप्लीट हो जाएगा हमारा, वन शॉट मैंने आपको दे दिया, ठीक है, वन शॉट दे दिया। हम इसका एक दो दिन में हम क्या कर लेंगे, आपको अपडेट कर दूंगा मैं, लाइव डाउट सॉल्विंग सेशन रख लेंगे हम, कहां स्पेशल क्लास होती है हमारी, ठीक है, फ्री होती है एब्सोल्युटली, तो उस स्पेशल क्लास को ज्वाइन कर सकते हो आप Unacademy ऐप पे डाउनलोड करके, ठीक है, तो वहां डाउट सॉल्व कर लेंगे हम, ठीक है। और उसके पहले जो है, उसके पहले मैं आपको वो भी करवा दूंगा, क्या, मैप प्लॉटिंग भी करवा दूंगा साथ ही साथ, लगे हाथ, तो मैप प्लॉटिंग भी हो जाएगी इस चैप्टर की। तो कुल मिला के क्या पूर्ण आहुति देना जैसा हो जाएगा climate चैप्टर, ठीक। चलो, तो जो यहां पे बताया जा रहा है डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, western coast and north eastern part receive over about 400 centimetre rainfall. तो यहां पे आप देखेंगे तो 400 सेंटीमीटर रेनफॉल तक बारिश हो जाती है। Whereas the Parts of western Rajasthan and adjoining areas receive less than 60 centimetre rainfall, ठीक है। लेकिन उसके उसी में अगर आप देखोगे तो पार्ट्स ऑफ राजस्थान और एडजॉइनिंग एरियाज है तो वहाँ 60 सेंटीमीटर से भी कम रेनफॉल होती है, और कहीं कहीं आप देखोगे तो 400 सेंटीमीटर, ये यहाँ पे जैसे मेघालय वगैरह हो गया, वेस्टर्न घाट हो गया, यहाँ 400 सेंटीमीटर तक रेनफॉल हो जाती है। तो इस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन में आपको क्या देखने को मिल रहा है, अनइवननेस देखने को मिल रही है। कारण, कारण मल्टीपल है, ठीक है। रिलीफ फीचर हो सकता है, मानसून का कह सकते हैं, मानसून जो ब्रांचेस होती है वो कहाँ तक पहुँच पा रही है, कहाँ तक प्रेसिपिटेट करवा पा रही है, वो एक फैक्टर हो जाता है, ठीक है। तो the rainfall is equally low in the interior part of Deccan plateau. तो डेक्कन प्लेटू की अगर हम बात करते हैं तो डेक्कन प्लेटू का इंटीरियर पार्ट जो है, जो लीवर्ड साइड है ना, ये वाला लीवर्ड, यहाँ पे इंटीरियर पार्ट में भी रेनफॉल लो है, क्लियर हुआ। Similarly the part of Ladakh receives less rainfall. अब लद्दाख के पार्ट की अगर हम बात करें तो लद्दाख किधर है, तो जैसे अगर आप जाओगे ऊपर लद्दाख, ठीक है, कश्मीर में और लद्दाख, तो यहाँ पे क्या है, क्योंकि हिमालय जो है काराकोरम रेंज वगैरह है, तो लद्दाख ये वाले रीजन में पहुँचने नहीं देते ना मॉइस्चर को, तो लद्दाख वगैरह में भी क्या है, बारिश कम है, जैसे लद्दाख तिब्बत वगैरह यहाँ जो रीजन है तो यहाँ पे भी बारिश कम है, ठीक, यहाँ पे भी बारिश कम है। Similarly the parts of Ladakh also receives less rainfall, ठीक है। Rest part of the country receives moderate rainfall, snowfall is restricted to the Himalayan region. तो बाकी कंट्री में क्या है, प्रेसिपिटेशन के नाम पे मॉडरेट रेनफॉल हो जाती है, ठीक है, कहीं पे हाई है जैसे नॉर्थ ईस्ट में बता दिया वेस्टर्न घाट में, बाकी मॉडरेट रेनफॉल है 100 सेंटीमीटर के आसपास, 100-150 सेंटीमीटर बहुत होती है, ठीक। फिर उसके बाद अगर जिस देखोगे तो बर्फबारी भी हो जाती है कहां कहां, हिमालयन रीजन्स में। तो रेनफॉल स्नोफॉल जो है, तो प्रेसिपिटेशन की अगर बात करें तो ऊपर से गिरना, अब वो हेल स्टॉर्म भी हो सकती है, स्नोफॉल भी हो सकती है और रेनफॉल भी हो सकती है। तो आप देखेंगे तो हिमालयन रीजन में क्या है, स्नोफॉल होता है, ठीक है। Along with this, along with the uneven distribution, the annual rainfall is also highly variable. हाँ, तो ऐसे तो डिस्ट्रीब्यूशन में आपको क्या देखने को मिल रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन में अनइवननेस देखने को मिल रही है कि कहीं बारिश बहुत ज्यादा है, कहीं बारिश बहुत कम है। लेकिन उसके अलावा आप जिसे देखोगे तो हाईली वेरिएबल एनुअल रेनफॉल भी है कि किसी साल पानी खूब गिर गया, किसी साल पानी नहीं गिरा। क्यों? एलिनो समझ में आया था ना, जैसे एलिनो वाला साल जब रहेगा, अच्छा एलिनो क्यों आता है, तो अगेन वहाँ पे आ, मतलब पूरी उसका वो जो है तो वो डिपेंड करता है सोलर इंसुलेशन पे। किसी साल क्या होता है कि बहुत ज्यादा गर्मी पड़ रही होती तो वो पूरे करंट्स वगैरह जो है वो सिस्टमेटिक चल रहे होते हैं, गर्मी कम हो जाती तो सब करंट्स रिप्लेस करने लगते हैं एक दूसरे को, ठीक है। तो अगेन यहाँ पे हीरो वही बना हमारा सोलर इंसुलेशन। लेकिन जो मैं आपको बता रहा हूँ, क्या बता रहा हूँ कि एनुअल रेनफॉल जो है ना वो भी हाईली वेरिएबल है कि किसी साल बारिश बहुत होती है, किसी साल बारिश कम हो जाती है, ठीक है। तो हाउ, तो मैंने वही बता दिया, एलिनो वगैरह दूसरे क्लाइमेटिक फैक्टर जो है वो रिस्पॉन्सिबल है। समझ में आ गया। अब अगर हम चैप्टर को कंक्लूड करें, ठीक है, चैप्टर आप खत्म करते हैं, लास्ट टॉपिक है कि हमने मानसून के बारे में बेसिकली पढ़ा इस climate चैप्टर में, मानसून को हमने सेंटर स्टेज पे रखा, ठीक है।
तो यहाँ पे हम देखते हैं कि मानसून एक यूनिफाइंग बॉन्ड की तरह है, ठीक है। अंडरस्टैंड द हेडिंग, क्या है कि मानसून एक कंट्री को यूनिफाइंग बॉन्ड की तरह संभाल के रखा हुआ है, कंट्री को बांधे रखा है। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि कोई केरला में रह रहा हो, हो सकता है कोई उत्तर प्रदेश में रह रहा हो, हो सकता है कोई कश्मीर में रह रहा हो, हो सकता है कोई मिजोरम में रह रहा हो, लेकिन सभी लोग एक टक देखते हैं किस चीज को, सभी जगह किसान है ना, और सभी किसान एक टक देखते हैं कि कब पानी आएगा, ठीक है। तो जो हमारे फिजिकल फीचर्स है, ठीक है, तो ये हमारे फिजिकल फीचर्स ही हमें मानसूनल टाइप ऑफ climate के लिए और वो करते हैं, एक तरह से अट्रैक्ट करते हैं। कैसे, वो भी समझाता हूं मैं आपको। मान लीजिए कि अगर ऐसा इंडिया होता कि हिमालयाज यहां होते, आधा इंडिया का इधर पार्ट होता, ठीक है, और आधा इंडिया इधर होता, बीच में हिमालयाज होते, तो क्या होता है, इतने इंडिया में अलग ही क्लाइमेटिक कैरेक्टरिस्टिक होती, इतने इंडिया में मानसूनल टाइप ऑफ climate होता ही नहीं। लेकिन हमारा जो इंडिया है, हमारा जो प्यारा भारत है, वो इस तरह से बंधा हुआ, उसके फिजिकल फीचर्स उसे आपस में जोड़ के रखे, उनके फिजिकल फीचर्स से उसकी क्लाइमेटिक कंडीशन ऐसी है। देखो क्या है कॉन्टिनेंट, क्या है हमारा, जैसे हम कहते हैं हमारा कॉन्टिनेंट एशिया है, लेकिन इंडियन सब कॉन्टिनेंट कहते हैं, ठीक है। इंडियन सब कॉन्टिनेंट क्यों कहते हैं? क्योंकि इंडिया ने अपने आप में एक अपनी कैरेक्टरिस्टिक होल्ड करके रखी है, समझ पा रहे हो? इंडिया, इंडिया के जो फिजिकल फीचर्स हैं, इंडिया के जो फिजिकल फीचर्स हैं, they helps in monsoonal type of climate, ठीक है, leads to rhythmic cycle of season. तो रिदमिक साइकिल ऑफ सीजन इसी कारण से बन पा रहा है क्योंकि इंडिया के फिजिकल फीचर्स ने क्या करके रखा, वैसी सिचुएशन बना के रखी है, ठीक है। मानसून जो है, तो मानसून का entire phenomenon is such as landscape, animal, plant life revolves around the monsoon. तो हमारी लाइफस्टाइल हो गए, एनिमल्स हो गए, प्लांट लाइफ हो गए, सब कुछ मानसून के इर्द गिर्द रिवॉल्व करता है, ठीक है। जैसे आप ऑब्जर्व करो ना, हमारे त्यौहार जो है, ठीक है, हमारे त्यौहार क्या है कि अब देखते हैं मानसून आया तो मानसून में क्या पानी वानी सब गांव, एक रूरल लैंडस्केप्स में अगर आपको बताऊं तो बारिश में पूरा क्या हो जाता है, हरा हरा हो जाता है सब जगह, पेड़ पौधे जगह जगह रोड के आजू बाजू क्या छोटे छोटे पेड़ जैसे झांकने लगते हैं सब कुछ। लेकिन फिर क्या होता है, फिर जैसे आप देखोगे तो अब क्या मानसून चले गया तो अब एक बार सफाई के नाम पे क्या है कि दिवाली आ रही है तो सब कुछ फिर से हम रिन्यू कर लेते हैं, क्योंकि हमें पता है कि अब वापस से उस तरह से क्या है बहुत ज्यादा वेजिटेशन वगैरह ये नहीं होना है, चीजें जितनी बारिश के कारण लोगों के आंगन खराब हो जाते हैं, ठीक है, कोर्टयार्ड वगैरह, तो वो सब सुधार लेते हैं। तो हमारे फेस्टिवल्स, हमारे रिचुअल्स, ठीक है, हमारी लाइफस्टाइल, हर चीज रिवॉल्व करती है अराउंड मानसून। समझ में आया? Whole agricultural calendar depends on monsoon, ठीक है। खरीफ क्रॉप, फिर खरीफ क्रॉप कट जाती है मानसून के जाने के बाद रबी, तो उस तरह से पूरा एग्रीकल्चरल कैलेंडर मानसून के आजू बाजू रिवॉल्व करता है। Life of people including their festival revolves around the monsoon, ठीक है। Whole country eagerly waits for the arrival of monsoon, it provides water to river ponds which unites the whole nation, ठीक है। नदियों में पानी आता है, वो जो नदी है तो वो कहां से निकल रही है, उत्तराखंड से निकल रही है, वेस्ट बंगाल तक जा रही है गंगा अगर, तो वो जोड़ के रखे हुई है सबको, ठीक है। और उस नदी को जोड़ के रखने लायक कौन बनाता है, मानसून बनाता है। तो इस सेंस में monsoon acts as a unifying bond. समझ में आया मानसून कैसे एक यूनिफाइंग बॉन्ड की तरह काम करता है।
आई होप आपको ये सारी चीजें क्लियर हुई है, ये चैप्टर समझ में आया है। Finally we completed the chapter. मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो को देखने के बाद कॉन्फिडेंट फील कर रहे होंगे। क्वेश्चंस मैं आपको बता देता हूं एक एक बार थोड़े से। तो जैसे monsoon as a unifying bond पे एक क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। आप जैसे देखेंगे तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मानसून, रेनफॉल जो है उस पर क्वेश्चन, क्वेश्चन हर पार्ट पे बन सकता है, इसीलिए मैंने आपको ये पिंक बॉक्स में एक एक टाइटल दिया है, ठीक है। इंडियन मानसून का मैकेनिज्म, ठीक है, climate कंट्रोल्स के फैक्टर्स, ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट पार्ट्स इन्हें समझना होगा। How the altitude of India is influencing its climate, how the latitude of India is influencing its climate. तो आप लिखोगे कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर दो ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल दो तरह के क्लाइमेटिक कंडीशंस इंडिया को देता है। इंडिया का लैटिट्यूड जो है वो इन्फ्लुएंस कर रहा है इंडिया के climate को, समझ पा रहे हो? तो इस तरह से हम जो है, हम क्या कह सकते हैं, हम इस चैप्टर को पूर्ण आहुति दे सकते हैं। अब आपका काम यह है कि आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में did you like it और नॉट, समझ में आई चीजें सारी, नहीं आई, सब कुछ जैसा लगा वैसा बताना मुझे। देखो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं बता रहा हूं, क्या हो गया, ITCZ western, uh, cyclonic disturbances, ITCZ हो गया, वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस हो गया, कोरियोलिस फोर्स हो गया, एलिनो हो गया। ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो पॉइंटर्स में दो नंबर में तीन नंबर में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं शॉर्ट में। तो आपको डिफाइन भी करके मैंने बताया, समझाया भी है। तो जितना जरूरी है उतना सब कुछ हमने इस वन शॉट वीडियो में पढ़ लिया है। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको सारी चीजें समझ में आ गई है। Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कर लेना, ठीक है। और using the code D I G R A J Digraj आप क्या करना, इन सारे फीचर्स को एक्सप्लोर कर सकते हो। अब इसकी स्पेशल क्लास, मतलब डाउट सॉल्विंग इस चैप्टर की स्पेशल क्लास मैं आपको अपडेट कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो उससे आप Unacademy ऐप जैसे डाउनलोड करोगे तो वहां कम्युनिटी सेक्शन होता है, वहां पे आप कनेक्ट कर सकते हो। तो मैं वहां पे अपडेट करता रहता हूं कि कब कौन सा सेशन आने वाला है, ठीक है। द होल ऑब्जेक्टिव इज कि वी रिमेन कनेक्टेड, ठीक है। तो stay connected, keep learning. Next video में मिलेंगे एक और मजेदार चैप्टर के साथ इसी तरह से, ठीक है। इस चैप्टर का मैप वर्क करते हैं लाइव सेशन में, वो भी अपडेट कर दूंगा मैं आपको, क्लियर है। तो अभी के लिए साइन ऑफ करते हैं। Together we can, we will. Thank you, thank you very much.